आज का पहला क्योशन बादसा का मेला बढ़ता है परतबुर में दो समय ब्यावर में या बाड मेर में तो बादसा का मेला ब्यावर सेर में बढ़ता है ब्यावर सेर की स्तापना करणल डिक्सन के द्वारा ब्यावर सेर की स्तापना की गई थी ग्यावर शहर जो कि तिल पट्टी के लिए पर्षिद है और आपकी जान के लिए बता दू कि अक्बर के नौ रॉतनों में से एक टोडर मल कौन टोडर मल को अक्बर के द्वारा एक दिन का बाजसा बनाए था तो टोडर मल की याद में बाजसा का मेला बड़ता है जो कि दुलेंडी के दूसरे दिन ये बाजसा की सवारी निकाली जाती है तो इसका राइडन शुरोगा तीन नंबर अगला क्योशन राजस्तान का परशिक पुसकर मेला किस माह में लगता है सितंबर नौंबर फरवरी या मार्च पुसकर मेला जो राजस्तान का सबसे परशिक मेला है जिसे राजस्तान का अंगला मेला का जाता है जिसे मेरवाडा मेरवाडा का कुम्ब का जाता है पुसकर मेले का आयोजन कार्थिक माह में होता है कब होता है कार्थिक मां में होता है और मुक्य रुप से कार्थिक पुर्णिमा को पुस्कर का मेला विशाल बढ़ता है और ये मुक्य रुप से अंग्रेजी महीनों में अक्टूमर वे नौमर के महीनों में आता है इसका राइडेंस रोगा नौमर गंदर अगला क्योंसन पुष्कर मेला किस तिति को संपन होता है विशाख पूरुनिमा कार्थिक पूरुनिमा फालकुन पूरुनिमा चैत्र पूरुनिमा इसका राइटर शुरुगा कार्थिक पूरुनिमा के दिन पुष्कर का मेला स्वाप्त हो जाता है यानि इसी दिन विशाल मेला बढ़ता है कि कौन सा पुष्कर का मेला और आपकी जान के लिए वदादू कि राजस्तान के अंदर कार्थिक पुर्णिमा के दिन कहां कहां पर मेले का आईजन होता है तो राजस्तान के दर कोलायत बिकनेर में कपिल मुनी का मेला पड़ता है कार्थिक पुनिमा के दिन एक कार्थिक पुनिमा के दिन चंदर भागा चार्टरा पटन जालवार के दर वो भी मेला कार्थिक पुनिमा के दिन आउजित होता है और साध्य साथ पुस्कर मेला भी कार्टिक पुनिमा को लगता है वेशाग की पुनिमा के दिन गोतमेश्वन का मेला वेशाग पुनिमा के दिन अर्णोध परताव गड़ के अंदर पड़ता है और वेशाग पुनिमा के दिन ही बानदगंगा का मेला बानदगंगा नदी के तटढ़ पर जेपपुर कंद्र वीशाब की पूणिमा का दिन परता है अगला घुशन अधीवारशों का कुम खाना जाने वाला बेनेस्वर मेला किस जिले में लगता है तो माई वेजाखम नदियों का तिरवनी संगम है बेनेश्वर मेला जो डुंगरपुर का नवाटापुरा गाउं के अंदर ये बेनेश्वर धाम का मेला लगता है जहां पर भारत में एक मातर ऐसा हिस्तान है जहां खंडित स्विवलिंग की पूजा होती है और बेनेश्वर धा का मेला माग की पूरुनिमा के दिन लगता है माग की पूरुनिमा के दिन बेनेश्वर धाम का मेला लगता है जिसे आदिवाश्यों का कुम का जाता है जिसे वागड का पुश्कर का जाता है जिसे वागड का कुम का जाता है या फिर हम कह सकते हैं कि वागड पर्देश का स मार्ग की पुर्यमा के दिन वर्ता है जांपर, सौम, माईवे, जाकप तीनों नदियों का संगम इस्तित है अगला किर्षन कि अधिवाशु का कुम किस मेले को का जाता है बान गंगा का मेला उष्कर का मेला सरसुरा का मेला बेने सुर मेला तो बेने सुर दा नवाटापुरा का डूंगरपुर के अंदर जिसे आधिवाशु का कुम का जाता है जिसे भीलो का कुम का जाता है इसका राइटेंस रोगा चार नंदर बांडगंगा का मेला बांड गंगा नदी के तटवर जप्र के लगता है वेशाग की पुनिमा के दिन पुषकर का मेला जो की कार्थिक पुनिमा के दिन विशाल बढ़ता है काबर पुषकर अजवेर अगला क्षिशन बेनेस्वर मेला का आयोजन किस दिन किया जाता है माग पुनिमा, वेशाग पुनिमा, कार्थिक पुनिमा, बादरपद पुनिमा इसका राइडियन सरोगा एक नमबर माग की पुनिमा के दिन बेने स्वर धाम, नवाटापुरा गाम, डुंगरपुर कंदर, विशाअल मेला बता है जहांपर पार्थ में एक मातरेशा मंदिर है जहांपर खंडित सिविलिंग की पुजा होती है इसका राइडिंस रोगा एक नंबर और वेशाग की पुनिमा के दिन दो जगे मेले को आईजन होता है एक गोतमेश्वर मेला जो की अरनोध परताव गण कंदर वेशाग की पुनिमा के दिन बढ़ता है और एक बानगंगा का मेला वेशाग की पुनिमा के दिन बढ़ता है कार्थिक पुनिमा के दिन काजिस्तान में तीन जगे विशाल मेला बढ़ती है एक कभिल उनी का मेला कोलाइक भीकानेर के अंदर बरता है एक पुषकर का मेला जो कि पुषकर अजमेर के अंदर कार्थिक पुनिमा के दिन बरता है और एक चंद्र भागा का पसु मेला चारणा बाटन जालावार के अंदर वो भी कार्टिक पुनिमा के दिन बढ़ता है अगला क्विशन बाबू महराज का मेला किसे जिल्य में बढ़ता है तो बाबू महराज का मेला धोलपूर जिल्य में लगता है और ये बादरपद की शुक्ला दिर्टिया के दिन जेविषार मेला बदागा है और गहां पर धौलपूर जिल्ले कर दाए इसका राइटेंस रोगा दो नमर का अगला क्यूसन गोतमेशुर धाम किस जिल्ले में स्थित थै पर्दाप गड में चितोडगड में, बांसवाड़ा में यां, उधरपूर में, इसका राइटेंस रोगा, एक नमबर, गोतमेसुर बाबा का जो धाम है, वह अरनोध, अरनोध, परताफगड में, अरनोध, परताफगड केंदर है, और जहांपर परतिवरष, वेशाक की पूर्णिमा, वेशाक क का मेला कब लगता है, चैत्र कृष्ण पक्स में, चैत्र सुक्ल पक्स में, तो इसका राइटेंस रोगा, दो नमबर, चैत्र सुक्ल पक्स की, आटम को ये मेला बढ़ता है, इसका राइटेंस रोगा, दो नमबर को, और केला देवी का मेला, करोली जिले में, काली सील नद के तर्ट पर केला देवी का मेला बढ़ता है जहां पर केला देवी के भक्तों के द्वारा लांगूरिया गीत गाय जाता है और लांगूरिया नर्टिय किया जाता है अगला क्यूशन नाराणी माता अलवर का मेला किस तिति को आयोजित होता है चत्र सुक्ल तेरस को चत्र सुक्ल चतुर्ति को अस्विन सुक्ल चव्रस को वेशाख सुक्ल ग्यारस को इसका राइडेंस रोगा वेशाख सुक्ल ग्यारस को यह वेशाख सुक्ल एकादसी को नाराणी का मेले लगता हैं और कहां लगता हैं अलवर में इसका राइड एंस रोगा चार नमबर और ये मुख्य रूप से नाईयो की गुल देवी है कबिल मुनी का मेला लगता है पुश्कर में कुलायद में गोगा मेडी में मुकाम में इसका राइड एंस रोगा दो नमबर कुलायद बिकनेर के अंदर जहां सांक्य दर्शन के प्रेहन था मैर्श्री कबिल मुनी की तबो भूमी कुलायद बिकनेर के अंदर कबिल मुनी का मेला लगता है और ये कार्थिक पुर्णिमा के दिन कार्थिक पुर्णिमा के दिन ये विशाल मेला बढ़ता है तो इसका राइटेंस रोगा दो नमर और पुष्कर रजमेर के अंदर वो भी कार्थिक पुन्विमा के दिन विशाल मेला बढ़ता है गोगा मेडी हनुमानगड जांपर परतिवरश गोगा नम्मी के दिन जो की बादर कशन नम्मी को गोगा नम्मी के दिन गोगा मेडी नौवर हनुमानकर के अंदर विशाल मेला बढ़ता है मुकाम जो विश्णोई संपलाए का मुक्य अत्रतिस्तल है जांग गुरु जांबो जी ने समाधी ली थी और यह मुकाम नौका कंदर वर्ष में दो बार मेला बढ़ता है एक फालगुन के मौशिय के दिन और एक आस्विन के मौशिय के दिन यहां पर वर्ष में दो बार मेला बढ़ता है कहां पर मुकाम नौका बिकानेर कंदर अगला किसन कोलाइट का वार्षिक मेला राजस्तान के किस सेर में आयुजित किया जाता है बीकानेर में इसका राइडेंस रोगा एक नंबर बीकानेर जो की कार्थिक पुर्णिमा की दिन मेला लगता है अगला किसन निमले कितमे से कौन सा मेला कार्दिक पुर्णिमा पर कोलायद बिकानेर में लगता है करणी माता का मेला जी नहीं करणी माता का मेला देश नोग बिकानेर में लगता है तो इसका राइडेंस रोगा चार नुबर कपीर मुनी का मेला और बाबा राम देव का मेला रूने चाह, पोकरन जेसल मेर कंदर, बादर सुगल, देवतियां से लेकर बादर सुगल 11 तक विशाल मेला बढ़ता है अगला क्विशन, रन्थमबोर का परशित मेला आयजित होता है इसका राइडेंस रोगा दो नमर और आपकी जानका लिए बता दूंकि तिरनेतर गनेजी का मंदिर जो रंधंबोर दुरुक के अंदर इस्तित है जो देश का सबसे प्राचिन गनेजी का मंदिर है और यहां पर गनेजी की मुख की पूजा की जाती है यहां पर गनेजी की मूर्ति में ने तो गर्दन है ने हाथ है ने स्रीर है केवल और केवल गणे जी के मुख ही पूचा की जाती इसका राइडेंस रोगा दो नमबर अगला क्यूशन बगवान सीव को समरपित सिवाड मेले का आउजिन राजस्तान के किस जिले में होता है दोलपूर में करोली में स्वाइमादपूर में परताबगड में इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर और यहां पर नव रात्री के दिन विशाल मेला बरता है अगला क्यूशन राजस्तान में बाहरवा जोतिर लिंग कहां अवस्तित है तो इसके राइडेंस रोगा शिवाड स्वाइमादपूर के अंदर इस्तितर हैं अगला क्यूशन बेल गाड़ी मेले के नाम से कौन सा मेला परशित है केला देवी मेला तो ये तो लखी मेले के नाम से जाना जाता है जो की चैतर सुकला अश्टमी के दिन भरता है करणी माता का मेला देशनोक विकानेर के अंदर जी नहीं सितला माता का मेला केला देवी होगा करणी माता का मेला तो इसका अगला क्यूशन निविन में से किस सेत्र में सीता बाड़ी का मेला आयुजित होता है आयुजित किया जाता है हाड़ोती मारवाड बागड या मेवाड इसका राइटेंस रोगा एक नमबर सीता बाड़ी का मेला बारा जिल्ले के अंदर बारता है इसका राइटेंस रोगा ए एक नबर और आपकी जानका लिए बतादू की सिता पाड़ी का मेला जेष्ट की दिन लगता है जेष्ट अमाश्य को दिन सिता पाड़ी का मेला लगता है और ये केलवाडा कस्पे के पास में 12 शेर के अंदर ये सीता बाड़ी का मेला लगता है जो कि चत्र अमश्यक दिन विशार मेला परता है जो कि हाडोती परदेश का सबसे बड़ा मेला है और सेरिया जनजाती का इसे कुम्ब का चाता है सीता बाड़ी का मेला अगला किशन सीता पाड़ी का मेला सेर्य जन्जाती का कुम का लगता है अरनोत परताब करण के अंदर गोत मेश्वर का मेला लगता है जो की वेशाव की पुर्णिमा के देन चोत का परवड़ा PAUL माधिपूर में जी नहीं केलवाडा 12 के अंदर जी हां सीता पाड़ी का मेला जेश्ट हमावश्य के दिन केलवाडा कस्पा 12 के अंदर लगता है जिसे सेरिया जनजाती का कुम का जाता है जो कि हारोती परतेस का सबसे बड़ा पश्व मेला है इसका राइडन सुरुगा ती नमबर अगला क्यूसन बारा जीले में सीता पाड़ी में किस जनजाती का कुम मेला लगता है तो इसका राइडन सुरुगा सेरिया जनजाती और भीलो का मां कुम का लगता है बेडे सुर्धाम नमाठापुरा डूंगर बुरकंदर अगला क्यूसन राजस्तान के रूनेचा के मेले की वे विसेश्था जो सुकी समाज की लियाव सकते हैं तो वे उसकी विसेश्था है सांपरता इक सद्वावना की रूप में जाने जाते हैं इसका राइडन सुरुगा दो नमबर अगला क्यूसन जिला जिसमें परशित बरतरी मेला आयोचित होता है जैपुर में बरतपुर में अलवर में दो समें तो इसका राइडन सुरुगा तीन नमबर अलवर कंदर बरतरी का मेला लगता है और बरतरी का मेला कब लगता है और ये मेला मुख्य रूप से बादर सुक्ल सातम के दिन ये मुख्य रूप से मेला बरता है और ये मुख्य रूप से कन भटे सन्याश्यू का परमुख तिर्थ इस्तलमाना जाता है कौन सा बरतरी का मेला अलवर के अंदर लगता है और कब लगता है बादरपत्द की सुक्ल सप्मे के दिन ये मुक्रुप से विशाल मेला बरता है अगला कुछन बान गंगा का मेला लगता है तो बान गंगा का मेला जैपुर में लगता है जो की वेशाक की पूर्णिमा के दिन लगता है कब लगता है वेशाथ की पूर्णियमा के दिन लगता है अगर कुछ है कि अंगलेची महीनों के एसाफ से तो आपका अंसिरोगा अप्रेल वा मैं के महीनों के अंदर बांड गंगा का मेला बरता है जो की बांड गंगा नदी के ततपर विराड सेर जैपुर के अंदर ये अजमेर से तो इसका राइड-माता अल्वर से है पर इसका राइड-माता है तो इसका राइड-माता है है अल्वर प्रीका मेला अलवर में लगता है एक हमने पड़ा बर थरीका मेला अलवर शहर में लगता है, एक जिलाणी माता का मेला बहरोन अलवर में लगता है, तो ये अलवर के इंदर लगने वाले मेले हैं, अगला क्योशन, किस सासक के सासन काल में, कोटा में दस एरा मेला लगना प्रारम हुआ, उमेज सिंग, राम सिंग, दूरजन साल, मादो सिंग, इसका और दसेरे का मेला विजे दस्टमी के दिन लगता है और विजे दस्टमी कब आती है आस्विन आस्विन सुकला दस्टमी के दिन ये मुक्य रूप से मेला लगता है जो की सिट्टुम्बर पर अक्टुम्बर के महिने में लगता है तो इसका राइड है शुरूगा चार नबर अगला किसन परशित गोटिया अंबा का मेला राजस्तान में कैसे जिल्ले में सम्मध है बाड़ मेर में, सिरोई में, स्वाइमादपुर में, बासवाड़ में गोतिया अंबाप का मेला जो कि आदिवाश्य को दूसरा कुमब का आ चाता हैं और गोतिया अंबा का मेला जो कि चेत्र अमाश्य को लगता है चैत्र अमाउश्य को लगता है और आपकी जानकर लिए बता दूं कि चैत्र अमाउश्य के दो जगे राजस्तान में मेला लगता है एक पाबुजी का मेला कोलुमंड जोदपूर के अंदर चैत्र अमाउश्य के दिन बढ़ता है और एक गोटिया अंबा का मेला बांशवारा के अंदर चेत्र अमाउश्य के दिन बढ़ता है और सीता बारी का मेला जो की केलवारा कस्पा बारा के अंदर बढ़ता है जो की जेश्ट अमाउश्य को बढ़ता है जेश्ट अमाउश्य को बढ़ता है और जांबो जी का जो मेला लगता है मुकाम नोखा बीकानेर के अंदर जो की फालकुन की अमोश्य है वे आस्विन की अमोश्य के दिन बरता है अगला किसन गाह मुकाम में जंबिस्वर मेला वर्ष में कितनी बार लगता है एक बार दो बार चार बार या तीन बार तो वर्ष में चम्मिस्वर भगवान का मेला दो बा लगता है एक फालगुन की अमाश्य है और एक आस्विन के अमाश्य के दिन इसका राय टिंस रुखाओ दो नमर आपकी जानके लिए बतादू कि वर्ष में दो बा लगने वालो मेलोग के ऐνदर एक करणी माता का मेला जो वर्ष में दो बार लगता है देशनोग बीकानेर के अंदर एक चेत्र के नवरात्रा और एक आश्विन के नवरात्रा चेत्र के नवरात्रा और आश्विन के नवरात्रा उसी तरह जीन माता का मेला जीन माता का मेला जो वर्ष में दो बार लगता है रेवाशा शिक्कर में एक चेत्र का नवरात्रा और एक आस्विन का नवरात्रा उसी तरह साकंबरी माता का मेला जो की साकंबरी शांबर जैपुर के अंदर एक चेत्र के नवरात्रा और एक आस्विन के नवरात्रा को जो वर्ष में दो बार लगते हैं अगला Question कौनब सुक्षा मेला। वर्ष में एक बार। विह शग की पुणिमा के दिन लगता है। विराचनगर। मामीर्जी की का बोगा Peak के पड़ी। का करणी माता का बोगा। इसका राइडंस रोगा करणी माता का बोगा। एक चेतर के नहुरात्रा, एक आश्विन के नहुरात्रा, इसका राइदन सुरोगा चार नमबर, अगला क्यूशन, जीन मादा का मेला राजस्तान के किस spends? जिले में वर्श में दो बार आउजित किया जाता है, तो इसके राइदन सुरोगा रेवा शा, शिकर कंद्र, जीन मा आधा का मेला निमल में से किस जिले में आजित किया जाता है तो इसका राइडेंस रोगा नागोर जिले के लिए और ये वर्ष में भी दो बार लगता है एक चेत्र के नहुरात्रा और एक आश्विन के नहुरात्रा अघ्ला किन्लिकशन निम्लिक्ट में से कौन सा मिला व्ष्ट में दो बार आजित होता है पुष्कर मिला जो कि कार्तिक पुरुणिमा के दिन लगता है सितला माता का मिला जो कि चत्र, कशन, सात्म वे आठम को लगता है चाक्सु जेपुर कंद्र, बेरेंसुर धाम का मेला, जो की माग की पुनी माग देन लगता है, और जीन माता का मेला, रेवाशा शिक्कर में लगता है, जो की चैत्र के नहुरात्रा और आस्विन के नहुरात्रा, इसका राइगेंस रोगा, जो वर्ष में दो बार बढ़ता ह जीनवाता का मेला अगला क्रिशन स्वाई भोज का मेला भीलवाडा आसिन में पर्तिवरश किस समय लगता है तो इसका राइडन शुरूगा एक नमबर बादर शुक्ला अश्ट में के दिन स्वाई भोज का मेला लगता है जो की देव नाराण जी की पिता का नाम क्या ना स्वाई भोज और स्वाई भोज का मेला आसिन भीलवाडा के दर पादर शुक्ला अश्ट में के दिन लगता है जो कि देव नारण जी के पिता थी अगला क्यूशन आप सभी प्यारे दोस्तों का हार्दिक स्वावट के वैविन अंदर मैं आज सा और उमीद कर रहा हूँ कि आप सभी स्वस्त होंगे मस्त होंगे निरंतर अपनी त्यारी के अंदर वैस्त होंगे आज का पहला क्यूशन कल्यान जी का मेला का आउचित होता है जैपुर में, आमेर में, फालना में या डिकी में इसका आइडेंस रोगा कल्यान जी का मेला टॉंप जिल्ले में पड़ता है कल्यान जी का मेला डिकी मालपुरा टॉंप में पड़ता है इसका राइडन्स रोगा चाल नूमर अगला क्योशन मूड रूट से मांड मौत्सो के रूप में जाना जाता है मारवाड मौत्सो कोलाइट मौत्सो चंदरभागा का मेला कभीर यात्रा इसका राइडन्स रोगा मारवाड मौत्सो मारवाड मौत्सो जो मुक्य रूप से सित्वंबर पर अक्टुंबर के मैने में आयजित होता है और उस मौत से हो कोई मांड मौत से होका चाता है और इसका मुक्य रूप से आयजन, उमेद, भवन के अंदर होता है या फिर मंडोर, या फिर मेरा अंगट किले के अंदर होता है किसका मांट मौत से होगा तो इसका राइटेंस होगा एक नमबर अगला क्यूशन बाड मेर के कानन मेले का मुख्य आकर्षन क्या है गीदर नर्तिय बवाई नर्तिय गूड़ा नर्तिय गेर नर्तिय तो इसका राइटेंस होगा चार नमबर गेर लगती है अगला क्यूशन निमलिकित में से राजस्तान का कौन सा जिला कानन मेला से समधी थे तो कानन मेला बाड मेरे रिकन लगता है अगला क्यूशन केसरिया जी का मेला बढ़ता है परबस्तर में, किराडू में चारणरा पाटन में या दुलेव में इसका राइडेंस रोगा चार नमबर दुलेव उदेपुर केंदर केसरिया जी का मेला बढ़ता है आपकी जानकर लिए बता दो की जैन द्रम के पर्थम तिरतंकर आदिनाथ या रिषभ देव को समर्बित मंदिर है कौन सा केसरिया नाजी का मंदिर और यहां पर संसार में सरवादिक ऐसा मंदिर है जहां पर केसर चड़ाई जाती है और यहां पर सरवादिक केसर चड़ाने के कारण इसे केसरिया नाजी का मंदिर का जाता है इसका राइडेंस रोगा चार नबर अगला क्रिशन जैन तिरतिस्तल कैसरिया जी का राजस्तान के किस जिल्ले में हैं डुंगलपूर में बांसवाड़ा में परतावगट में या उदेपूर में इसका राइडेंस रोगा कैसरिया जी का मंदिर का हैं दुलेव, उदेव पुरकंदर जो कि जैन ध्रम के पर्थम, तिल्धंकर, आदी नाध या रिशवदेव को समरवपिता हैं अगला केस्टन पोस्ट माम में आयोजित होने वाला मेला जीन माता का मेला जीन माता का मेला रेवाशा शिकरकंदर जो की आस्विन के नवरात्रा और चेतर के नवरात्रा के दिन आयोज़त होता है जदी माता का मेला गोट मांगलोद नागोर कंदर चेतर के नवरात्रा और आस्विन के नवरात्रा के दिन आयोज़त होता है इसका राइडने शुरोगा नाखोडा, बाडमेर के अंदर, पोष मास्क के अंदर, यह मेला आउजित होता है, जिसे राजस्तान का मेवा नगर का जाता है, जो की जेन द्रम से संभण देते हैं, और यह पोष की कश्न दस्मी, के दिन यह मेला आउजित होता है, काहां पर ना कालिया कालिया मेला आयुजित होता है तो इसका राइडेंस रोगा यह अजमेर में आयुजित होता है अगला क्यूशन मरू मौत्सव काम मनाय जाता है बीकानेर में, जोधपुर में, जैसल मेर में या उद्यपुर में इसका राइडेंस लोगा मरू मौत्सव, जैसल मेर के अंदर फरवरी मां के अंदर मनाय जाता है फरवरी मां के अंदर मरू मोत्सव वर्ष के निमलिकित में से किस महीने में आज़ूत किया जाता है अक्टूमबर दिसुमबर फरवरी या जनवरी तो इसका राइटेंस रोगा फरवरी मां के अंदर जैसर मेर के अंदर मरू मोत्सव मना जाता है अगला क्यूसन निमलिक में से घलत यूगम को पहचानी पहरा जिसे आदिवाश्यू का कुम या वागड का कुम का जाता है दूसरा उपसेन है कि बादसा का मेला ब्यावरम बरता है बिल्कुल सेह तिसरा उप्षिन है मरू महत्सो बाड महत्सो बाड महत्सो और कब मना जाता है यह मुक्रूप से मार्च और आदा फरवरी और आदा मार्च के अंदर मना जाता है और गोत्मेस्वर का मेला सिर्व में बढ़ता है बिलकुल सही है गोत्मेस्वर का मेला एक अरणोध परताग कंदर और एक गोत्मेस्वर का मेला सिर्व के अंदर लगता है और यह वेशाक की पूर्णिमा के दिन लगता है वेशाक की पूर्णिमा के दिन लगता है तो इसका और जो कि मौण्ट आप बरता है। और यह जून के महिने बरता है, जून के महिने बरता है। चैन्दर भागा मेला जो की जालरा बटन जालवार के अंदर कार्थिक पूर्णिमा की दिन भरता है ये भी बिल्कुल सही है हाती मोथसो जो की जैपूर के अंदर मार्च के महिनें भरता है कब भरता है मार्च के महिनें उंट मोथसो जैसर मेर के अंदर नहीं भरता है उंट म मौझ शो का में जाता है । इसका राइड़ शुरुआ वी कन हे गदर। जोْदुपूर के अगणे मैं मोच्छो जो कि जनवरी के महिने में के दर, जसन मेर के दर, मरू मोच्छो जो कि फरवरी के महिने के दर, बाड मेर के दर, जो कि ठार मोच्छो अगला क्योशन, हाती मोच्छो आईजन होता है, तो हाती मोच्छो का जैपूर में आईजन होता है, कहा होता है, जैपूर के दर, कब होता हैं, मार्च के महीने में, कब होता हैं, मार्च के महीने, अलवर के अंदर मतज्ची मोच्छव, अलवर में कौन सा, मतज्ची मोच्छव, और कब मनाया जाता है, मतज्ची मोच्छव, तो मतज्ची मोच्छव, सित्मबर, प्याप्टमबर के महीने के अलवर के अंदर मतश्चिय उत्सो मने जाता है सुमिलित नहीं है बरज मौत्सो अलवर में गलत है बरज मौत्सो जो की भरतपुर मायज़त होता है कहां पर होता है भरतपुर मोता है कब होता है फरवरी मां के अंदर है और फरवरी मां के अंदर भी मरू मौसो जैसर मेर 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 होता है ग्रिट मौसो माउट अबू कंदर जून के महीनिम होता है ये कतल सही है उसी तरह हाती मौसो जैपुर में मार्च के महीनिम है और मरू मौसो जैसर मेर कंदर फर्वरी मा कंदर अगला क्यूशन निमलिक्ट में से किस इस्तान पर मतच से उत्सो आजित होता है तो मतच से उत्सो अलवर के अंदर मना जाता है कब मना जाता है सिट्टुमबर वे अक्टुमबर के महिने मना जाता है और कहां पर अलवर में उनसा मोत्सो मतच सी मोत्सो और ये एक अलवर केंदर अलवर मोच्छव मना जाता है अलवर में अलवर मोच्छव मना जाता है और ये मुख्य रूप से प्रेटन विभाग रास्तान सरकार द्वारा ये मना जाता है फरवरी मा केंदर अलवर मोच्छव और मतश्य मोच्छव सितुम्बर अक्टुमर में अलर के अंदर और बरज़ मौतulative बरॉडपूर के अंदर फर्ववरी म के अंदर है अगला question कら अलवर मौत So आईजिन किस मां मां होता है तो अलवर मौत So परेटन vibhag शरेकार क्या द्वट है यह फर्वरी मां के अंदर इसका आउजिन होता है अगला question इसका राजस्तान में वार्षिक सीट काली उच्छो मनया जाता है इसका राजस्तान प्रेटें विभाग द्वारा निमन मेलो और उच्छो का आईजन किया जाता है करेंडर वर्स के अनुसार उनका तीति करम है उनकी पहले कौन सा उसके बाद में कौन सा है तो पहले जनौरी मां के अंदर वीकर नेर के अंदर उन्ट मोटसो मना जाता है तो पहले आएगा सी उसके बाद में मरू मोटसो मना जाता है कब मनाए जाता है, यहमो की रूप से फरवर के महीने में और उसके बाद मानेगा हाती उत््स, जॉकि सियोछ को devenir का मना जाता समो, जो की जॉन के महीने में महूट अबू, सिर्यख के अंडर मना जाता है, इसका राइटन स्रुआ चार नमबर का, अगला किर्शन सुमिलीत करो उट उच्छव जोकी बीका नेर कंदर हाती उच्छव जैपपुर कंदर मरू उच्छव जैसल मेर कंदर थार उच्छव बाढ़ मेर कंदर इसका राइडेंच चिरुआ एक नंबर का अगला किर्शन असंगत युकम है पहला मौमा सर उच्छव जोदपुर कंदर चंदर भागा मेला जालड़ा पाण जालवाड में कजड़ी तीज उच्छव गूंदी में सीथ मौच्छव मौटोव में इसका राइडेंच चुरुआ असंगत कौन सा है एक नंबर का क्योंकि मौमा सर उच्छव विकानिर मे आयो जोटा है कहां पर होता है आनकि विकानिर कंदर लोग संगीत पर कलाश संस्कृती का दो दिविश्य कहता है उसे बोलते हैं मौमा सर उच्छव जिसका सुरुआत दो जार इग्यार कंदर हुई थी, इसका राइटन सुरुआ एक नमबर, और चंदर भागा कंदर, पशुमेला, कार्थिक, पुर्णेमा के दिन आये ज़ित होता है, और कजली तीज, जिसे सातूडी तीज, बुडी तीज के नाम से जाना जाता है, जो कि स्रावन, कर्शन, तर्थिया के दिन आती है, जो कि बुंदी कंदर, कजली तीज का उत्सो मनाए जाता है, और सीत मौत्सो माउट अभू कंदर मनाए जाता है, फुटा देवल, मेला कहां आयजित होता है, उद्यपूर, शिरोई, राजसमद या, डुंगरपूर, इसका राइडन सुरुआ, तीन नमर का, ये राजसमद जिले कंदर आयजित होता है, अगला किशन, तेजा जी का मेला कहां आयजित होता है, मेरता सीटी, परबसर, इसका राइडन सुरुआ, परबसर, नागोर कंदर, तेजा जी का मेला आयजित होता है, और ये तेजा दसमी के दिन आयजित होता है, और तेजा दसमी, बातर, सुकल, दसमी के दिन, तेजा दसमी के दिन, रा अगला किसन तेजा दस्मी को वीर तेजा जी का मेला लगता है तेजा दस्मी आती है तो तेजा दस्मी कब आती है बातर सुकल दस्मी को तेजा दस्मी आती है और का मेला आउचित होता है परबस्तर नागर में होता है इसमें कौन से पसू की सरवादी करह विक्रे होती है तो नागोरी बेल की होती है, नागोरी बेल की सरवादी करें विक्री होती है, और ये राजस्तान का आए की दिश्टी से सब सब बड़ा पशु मेला है, कहां पर परवस्तर नागोर के अंदर आउजिद होता है, इसका राइट हैं शुरुआ, तीन नमबर का, अगला किशन, राजस्तान में कितने? राजजिद इस तरway पसु मेले आउजिद किये जाते हैं, 8, 12, 10 या 15, इसका राइट हैं सरूगा, तीन नमबर, 10 पसु मेले आयजिद होते हैं राजस्तान में, आपकी जान का लिए बदा दोगी, राजस्तान के दर, जालावार के अंदर दो पशुमेले लगते हैं एक गोमती सागर पशुमेला जालरा बटन जालावार में लगता है और एक जालावार के अंदर चंदर भागा पशुमेला जालरा बटन जालावार के अंदर राजस्तान के दर दो जालावार जिले के अंदर पशु मेले आयजित होते हैं इसके लबा एक करूली के अंदर लगता हैं जिसका नाम है मा सिवरात्री पशु मेला जो की करूली जिले में आयजित होता है इसके लावा एक भरतबूर के अंदर जस्वंत पसु मेला आईजित होता है कहाँ पर भरतबूर के अंदर इसके लावा नागोर जीले के अंदर पसु मेला आईजित होता है इसके लबा एक बल्देव बल्देव पसुमेला जो की मेर्टा सीटी मेर्टा सीटी नागोर के अंदर आई जित होता है और इसके लबा बाबा रामदेव पसुमेला जो की माना सर नागोर के अंदर लगता है तो नागोर में तीन एक बाबा रामदेव पसुमेला माना सर नागोर में एक सिरी बल्देव पसुमेला मेर्टा सीटी नागोर में और एक तेजाजी पसुमेला परवसर दीरवना कुचामन जिल्ले के अंदर ये तीन नागोर के अंदर पस तिलवाडा बाड मेर कंदर श्री मलिनाची पशु मेला तिलवाडा बाड मेर कंदर आई जित होता है तो ये दस पशु मेले इसका लबा एक और है कार्तिक पशु मेला जो की पुष्ट कर अजमेर में लगता है ये भी एक पशु मेला है जो की पुश्ट कर अजमेर में लगता है तो ये 10 मेले आपकी जान कर लिए बतादो दूबारा एक गोमती सागर पशु मेला जाल्रा बटन जालवाण एक चंद्र भागा पशु मेला जाल्रा बटन जालवाण इसके लगवा तो ये दस मेले आप याद रखना अगला क्योशन सुमलित कीजिव पहला तेजा जी का पसुमला परबस्तर में आयरिजित होते है और ये कब होता है मासिवरातरी के दिन आता है चनद्रबागा पसुमेला जाद्रापटन जालवार के अंदर और यह कब आय जित होता है ? एक जाद्रापटन जालवार के अंदर गोमती सागर पसुमेला का आयचेंधी होता है एक मली नाजी पसु मेला जो कि वर्दमान के अंदर बालोतरा जिली के अंदर तिलवाडा बालोतरा जिली के अंदर गताता है इसका राइडेंज रुआ एक नमबर का और मली नाजी का पसु मेला चैत्र कश्न एकादसी से लेकर चैत्र सुक्ल एकादसी के मद्य है ये राजस इसल में मालाणी नसल का क्राये विक्रे होता है अगला किशन कि निमिलिक्त मेंसे कौन सा पसुमेला और इस्तान सही सुम लेथ नहीं है नहीं है मलीनात पसुमेला तिलवाडा बालोतरा बिलकुल और ये कम आयो जैत होता है चैतर क्रश्ण 11 दी से लेकर चैतर सुक्ल 11 कमद्र आयो जैत होता है वीर तेजाजी पस तुमेला परवस्तर कुचामन बिल्कुल सहिए जस्वंत पसुमेला करोली ये गलत है जस्वंत पसुमेला बरतपुर में लगता है का लगता हैं बरतपुर के उड़ और इसके लवाग कुंसे लगता हैं तो माच सिवरात्री पश्चू मेला करोल लगता है गोम्ती सागर पश्चू मेला जाल बाटन जाला औरोड में इसका राइज शूरुआ omat अगला किसन किस जिले में राजे सरकार सबसे अधिक पशु मेला आजिन करती हैं तो वें बीका नेर में आजिन करती हैं बिकानेर केंदर तीन पसु मेले परदेंग एक बलदेव पशु मेला मेर्दा सिटी नागोर केंदर एक बाबा रामदेव पशु मेला माना सर नागोर केंदर और एक तेजा जी पसु मेला परबस सर डीडवाना कुछा मन केंदर परदेंग इसका राइटेंग सुरुआ चार नमबर मिर्ची बाजा राजस्ताने निमली की मेलो में से किसका एक परमुख आकर्षन है इसका राइडेंस रोगा नागो अरमेला इसका राइडेंस रोगा चार नमबर अगला कुशन मेर्टा का बल्देव पशुमेला लगता है मेर्ता का बल्देव पशुमेला चेत्र एकम से लेकर पुर्णे मा तक आईजिन होता है इसका राइट है शुरूगा दो नमबर का अगला किशन पशुमेले वे उनके जिलों को सही सुमलित कीजिए पहला बल्देव पशुमेला क्यों की मेर्ता सीटी के अंदर पढ़ता है चेत्र पशुमेला जालदा बाटन जालवाड में लगता है रामदेव पशुमेला क्यों की नागोर में लगता है माना सर ये नाम याद रगना माना सर पूचा जा सकता है माना सर नागोर के अंदर लगता है वीर तेजा जी पर्शु मेला परबत सर नागोर में पड़ता है इसका राइट है शुरुआ एक नमबर का अगला किसन चंद्रबागा परशित मेला अक्टूमबर और नौमबर में कहां लगता है तो ये अक्टूमबर और नौमबर के अंदर कार्थिक पूर्णिमा के दिन जालदा पड़न जालवार के अंदर चंद्रबागा परशु मेले का आयजिन होता है और जालदा पड़न जालवार के अंदर गोमती सागर परशु मेले का आयजिन भी होता है अगला किसन चंद्रभागा मेला पर्तिवरष कार्तिक मां के दिन आयोजित होता है अगला किशन हाड़ोतिका सुरूंगा मेला का जाता है तो हाड़ोतिका सुरूंगा मेला किसे का जाता है इसका राइटेंस रोगा चंद्र भागा का मेले को हाडूति का सुरूंग का मेला का चाता है अगला किसन मलीनाथ पसु मेला आज जीत होता है जारदा पाटन में स्वाई माधपुर में परबस्थर में या तिलवाडा में तो स्कराइटि स्रुें का तिल्वाडा-बाडमेर के अंदर मलिभिनात जी का इन लगता हैं और ये चत्र कॉष्णे 1 से लेकर चत्र ⁗-"शुकल्ए 1 सिख्मत्य बरता हैं और न मत येला ये बटा है तिल्वाड़ाडमेर में और तिल्वाड़ा आदान परदान होता है पीछे मैंने गलत बोल दिया था थारबार नसल और काकेश नसल का बेलों की अधिक क्रे विक्रे होता है अगला क्यूसन मलीनाद पस्टू मेला तिलवाडा आईजित किया जाता है चैतर कृष्ण एकादसी तो इसका राइडेंस रोगा एक नबर मलीना यह बढ़ता है तो इसका राइडेंस रोगा एक नबर का अगला क्यूसन मा सिवरात्री पस्टू मेला किस इस्तान पर आईजित किया जाता है तो इसका राइडेंस रोगा करोली कंद्र आईजित किया जाता है और यहां पर हरियानवी गायों की नसल का क्रे विक्रे होता है अगला क्योशन कौन सा पसु मेला और जिला सही सुमलित नहीं है चंद्रभागा पसु मेला जालडा पाटन बिल्कुल सही जालडा पाटन जालवाड केंदर कोगा मेडी पसु मेला हनुमान कट बिल्कुल सही है सिवरात्री पसु मेला स्वाइमादपुर गलत है और यह वेशाग के महीने में आउजित किया जाता है एक गोत्मेश्वर का मेला अरणोद परताब के अंदर बढ़ता है और एक गोमती सागर परशु मेला जालरा पाटन जालाबार के अंदर वेशाक की के महिने में आयोजन होता है और यहां पर मुकी रूप से मालवी नसल मालवी नसल का क्रय विक्रे होता है अगला किशन जैपुर्ट चिले के लूणियावास ग्राम पंचायत का भावगड बद्या 400 वर्सों से कौन से मेले के लिए विक्यात है तो इसका राइडेंस रोगा गदो का मेला आयोजन होता है इसका राइडेंस रोगा चार नबर अगला किशन राइडेंस रोगा जैपुर्ट चंदर अगला किशन सारणेस सर पसु मेला आयोजित होता है इसका राइडेंस रोगा शिरोजिले कंदर अगला किशन मेला वे मा सुमिलित कीचिए पहला उसकर मेला कार्तिक पुनिमा के दिन जीन माता का मेला रेवा सा सिकर में चेत्र के नहुरात्रा आस्विन के नहुरात्रा रतरहिक का मेला बादर पक्स की सुकल अश्टमी के दिन बरता है और डिगी कल्यार जी का मेला कीजिए देव नाराण जी का मेला कब आयो जित होता है तो देव नाराण जी का मेला बात्र शुक्ल सत्मी के दिन आयो जित होता है राम देव जी का मेला बात्र शुक्ल दिर्टिया के दिन आयो जित होता है वीर पत्ता जी का मेला बात्र शुक्ल नम्मी के दिन आयो जित होत मूडवा का मेला नागोर में मरू मेला जैसर मेर में कपिल मुनी का मेला बीकनेर में इसका राइडन सुरुआ चार नमबर स्वरी तीन नमबर आज के लिए इतना ही क्लास अच्छी लगी हो अन्हें दोस्तों को साथ सेर जरूर करना और चैनल को सिस्क्राइब जरूर करना थैंक्यू आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत्व एवी निंदन आज हम राजस्तान के तेहारों से समधित विगित प्रिक्सा में पूछी कई मैठपूर क्योष्णों पर डिसकसन करेंगे साथ ही आज पास बनने वाले क्योष्णों पर डिसकसन करेंगे ताकि आने वाले एक्जाम के अदर आपका सीधे सीधे क्योष्ण आ सके आज का पहला क्योष्ण सक्समध के अनुसार 22 जून तथा 23 जुलाई के मध्य के काल को किस मार्ण के रूप में जाना चाता है आसाड, बादरपद, चत्रिया, पोश इसका राइडन अंसर होगा आसाड, पक्स जो की 22 जून से लेकर 23 जुलाई के मध्य आता है आपकी जानकर लिए बता दू की हिंदू तेहारों की सुरुआत चत्र के महिने से होती है और चत्र का महिना मार्च वे अप्रेल में आता है वेशा का महिना वेशा पक्स जो की अप्रेल में और मई में आता है और वेशा के बाद में आता है जेश्ट जेश्ट जो की मई में और जून में आता है और उसके बाद में आता है असाड क्या आता है असाड जोगी जून वे जुलाई में आता है जून वे जुलाई में आता है और असाड के बाद में आता है स्रावन पक्स स्रावन आता है और ये मुक्य रूप से आदा जुलाई और आदा अगस्त के अंदर आता है और स्रावन के बाद मादा भादरपद भादरपद और भादरपद मुक्य रूप से आदा अगस्त और आदा सित्वंबर के महिने में आता है और भादरपद के बाद में आता है आस्विन क्या आता है आस्विन और ये आस्विन आदा सित्वंबर और आदा अक्टॉंबर के महीने में आता है और आस्विन के बाद में आता है कार्थिक और ये आदा अक्टॉंबर वे आदा नौंबर के महीने में आता है और उसके बाद में आता है मार्ग सिर्ष जो की नॉम्बर के महीने में और दिस्वंबर के महीने में आता है और उसके बाद में पोश्ट आता है जो की आदा दिस्वंबर और आदा जनवरी के महीने में आता है और उसके बाद में आता है मार्ग जो कि आदा जनवरी और आदा फरवरी माता है और उसके बाद माता फालगुन फालगुन जो कि आदा फरवरी और आदा मार्च के महीने माता है और वापिस फालगुन के बाद माता है चेत्र जो कि आदा मार्च वे अपेल के महीने माता है तो इतनी जानकर आपको होनी चीए अगला किसन राजस्तान में तेहवारों का आगमन किस तेहवार से माना जाता है वेसाग तीज को, स्रावन तीज को, बादरपत तीज को, जेश्ट तीज को इसका राइड है शुरोगा, दो नमबर, स्रावन सुक्ल तर्ट्या के दिन राजस्तान में तेहवारी की शुरुआत होती है मारबाड में कावाद है कि तीज तेहवार बावडी ले डूबी गणगोर अर्थात राजस्तान में तीज के देन तेहवारों की शुरुआत होती है और वो भी स्रावन सुकल पक्स की तर्थिया के दिन तीज जिसे चोटी तीज का जाता है और इसी दिन राजस्तान में तेहारों की सुमापती होती है और गंगोर के दिन राजस्तान में तेहारों की सुमापती होती है और गंगोर का महीना कब आता है चैत्र, शुकल, तर्तिया के दिन गंगोर होती है और इस दिन राजस्तान में तेहारों की सुमापती होती है तो राजस्तान में ये कावत है कि तीज तेमार बावडी लेडूबी गंडगोर अर्थार स्रावन सुकलत तर्तिया के दिन राजस्तान में तेमारों की शुरुआत होती है और गंडगोर के दिन राजस्तान को तेमारों की स्वाप्ति होती है जो की चत्र शुकलत तर्तिया के दिन आती है अगला स्रामन सुखलत तर्थिया के दिन जिसे चोटी तीज या हर्याली तीज के नाम से जाना जाता है जांसे तेमारों की शुरुआत होती है तो गनगोर के दिन इसकी समाप्त होती है तो इसका राइटन सुरुआ चार नवर और सीतल अश्टमी कब आती है तो चैतर कृष्ण अश चार नवर चत्रम सुकण Million से हिंदू महीनों का शुरुआत होती है तो इसका राइटन सुरुआ चार नवर और अगला क्युंचिट स्यूपूर में तीज की सवारी किस मााम में निकली जाती है तो याबपूर में तीज की तहमारी स्रावन, सुकल, तर्ट्य की दिन जिसे छोटी तीज जिसे हरियली तीज के नाम से जाना चाता है और इसी दिन राजस्तान में तेहार हों की शुरुआद होती है जो की जयपूर की स्वारी पर्शिता है अगला किसंग तीज का तेवार मुख की रूप से का मना जाता है अजमेर जैपूर जोदपूर या विका ने इसका राइडन्स रोगा जैपूर के अंदर तीज का तेवार मना जाता है और ये स्रावन सुकलत तर्तिया होती है और इसी दिन छोटी तीज का जाता है जो कि जैपूर की स्वारी परशिता है और इसी दिन कुवारी लड़किया सुन्दर पती की कामना करती है अगला क्यूसन राजस्तान में बड़ी तीज मने जाती है स्रावन कर्शन तर्थिया को स्रावन सुकल तर्थिया को बादर सुकल तर्थिया को बादर कर्शन तर्थिया को इसका राइडन्स रोगा बादर पद की कर्शन पक्स की तर्थिया के दिन बड़ी तीज मनाई जाती है और इस बड़ी तीज की स्वारी जो की बूदी की परश बूंदी की परसीदे हैं और ये भात्रपद के कृष्ण पक्स की तर्थिया के दिन मने जाती हैं अगर बात करें स्रावन के महीने के अंदर दो पक्स होते हैं एक होता है कृष्ण पक्स एक होता है सुक्ल पक्स अगर स्रावन के महिने केंदर कृष्म पक्स की बात करें कि स्रावन कृष्म पक्स की पांचम होती है पंचमी उस दिन नाग पंचमी मनाई जाती है और स्रावन पक्स की अमोश्या होती है जिसे हरियाली अमोश्या का जाता है और इस हरियाली अमाश्य के दिन तीन जगे मेला लगता है एक कलप रक्स का मेला मंगली आवास अजमेर में लगता है एक फते साकर का मेला उदेपुर में लगता है और एक बुड़ा जोड का मेला स्रीगंगानगर कंदर हरियाली अमाश्य के दिन मना जाता है और हरियाली अम पस्फरी पशीदए है और यहां पर नव विवाइत लड़क्या लेरी आनामक ओरड़नी ओरती हैं और कुवारी लड़क्या सुंदर पदी के लिए कामना या मननत मांगती है और इसी दिन नव विवाइत लड़कियों के लिए सस्राल पक्स से सिंजार लाया जाता है किस दिन छोटी तीज के दिन और आपके जान के लिए बता दूँ कि स्रावन पक्स की एनकि स्रावन की पूर्णी मा के दिन जिसे बोलते हैं रक्षा बंदन क्या होता है रक्षा बंदन होता है अगला क्यूसन कजली तीज जिसे साथूडी तीज भी केते हैं किस मा में मनाई जाती हैं बादर कृष्ण अश्टमी को बादर कृष्ण तरतिया को चैतर कृष्ण अश्टमी को कार्तिक पूर्णी मा को इसका राइडन्स रोगा बादर कृष्ण तरत्या के दिन बूडी तीज, कजली तीज, सातूडी तीज या बड़ी तीज मने जाती हैं और जहां की बूंदी की स्वारी परशिदे कां की बूंदी की स्वारी परशिदे और छोटी तीज की स्वारी कां की परशिदे जो की जैपुर की स्वारी परशिदे अगला क्युशन राजस्तान में कजली तीज का तेमार एं मेला परसिद हैं तो कजली तीज, बूडी तीज, सातूडी तीज जो की बूदी की स्वारी परसिद हैं इसका राइडेंस रोगा, चार नंबर और कजली तीज कप आती हैं बादरपद की कश्म पक्स की तर्टिय के दिन कजली तीज मने जाती हैं अगला किसन चोटी तीज का तेमार हिंदू पंचांग के एनुसार किस मा में मने जाता हैं चेत्र स्रावन बादरपद या कार्थिक इसका राइडेंस रोगा, स्रावन पक्स की सुकल तर्टिय के दिन चोटी तीज मने जाती हैं जांकि जैपूर की स्वारी परशिद होती हैं और इसी दिन नव विवाइत लड़कियों के लिए ससुराल पक्स से सिंजारा लाए जाता है क्या लाए जाता है, सिंजारा लाए जाता है अगला क्यूशन हरी अली तीज मने जाती हैं तो सामानी दोर पर छोटी तीज कोई हरी अली तीज का जाता हैं और छोटी तीज का बाती हैं स्रावन सुकल तर्टिया के दिन छोटी तीज मने जाती हैं इसका राइडेंस रुआ एक नमबर का अगला क्यूशन राजस्तान में इस्त्रियों द्वारा लेहरिया किस अफसर पर पैना जाता है तो राजस्तान में इस्त्रियों के द्वारा या लड़कियों के द्वारा लेहरिया नमक ओड़नी ओड़नी जाती है सावनी 30 के दिन ये छोटी 30 के दिन इसका राइड एंस रोगा एक नमबर और इसी दिन जैपूर के दर सुवारी निकाली जाती है और कज़ी 30 बादरपद की किश्णपक्स की तर्थिया के दिन होती है जो की कज़ी 30 होती है जो की बुंदी की परशित है अगला किस्वन राजस्तान के कौन से सेतर में चैतर सुकल पंचमी को गुलाबी गंकोर मने जाती है जोदपुर में बूंदी में उद्यपुर में या राजसमद में इसका राइडेंस रोगा चार नमबर राजसमद में आपकी जान के लिए बता दू कि और गुलाबी गंगोर चैतर सुकल पंचमी की दिन द्वारी अदिश मंदिर ना द्वारा राजसमद गंदर मनाई जाती है अगला किस्वन राजस्तान के पतिक वर्ष के चैतर मास में गंगोर पुजन उच्छव दिवस की तिती है तो ये चैतर सुकल तर्थिया पक्स के दिन मनाई जाती है कि चैतर सुकल तर्थिया को गंगोर का तेमार मनाई जाता है और गंगोर के दिन सिव वैपारवर्ती की पुजा होती है और ये गंगोर की बूजा दुलन्डी से शुरू होकर लगबग 18 दिन तक चलती है और ये गंगोर मुझकी रूप से जैपुर की और उदेपुर की गंगोर की स्वारी परशित है और जैसर मेर के अंदर बिना इसर की गंगोर जैसर मेर की परशित होती है और वहाँ पर चत्रो सुकला चतुर्ते की दिन बिना इसर की गंगोर जैसर मेर के अंदर निकली जाती है और गणगोर का तेमार सरवादिक गीतो वाला तेमार होता है और इसी दिन लड़िया अपने सुन्दर पती की कामना करती है और विबाइत इस्त्रियों के दौरा अपने सुहाग के अमर होने की कामना करती है अगला क्यूशन बीना इसर की गवर्ण कहां पूजी जाती है तो ये जैसल मेर के अंदर पूजी जाती है अगला क्यूशन किस हिंदू माह में गणगोर तेमार मने जाता है तो गंडगोर तेमार जो सरवादिक गीतो वाला तेमार जहां जैपुर वै उदेपुर की सवारी परशित होती है गंडगोर की और इस दिन सिव वैपार्वती की पुजा होती है और ये चैत्र सुकलत तर्तिया के दिन मनाय जाती है अगला किशन गंडगोर तेमार कितनी अवदी तक मनाय जाता हैं तो गंडगोर तेमार दुलंडी से इसकी पुजा शुरू होती हैं और ये चैत्र सुकलत तर्तिया तक लगबग 18 दिन तक मनाय जाता हैं इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर अगला किशन इसर जी वे इसरी जी निमन में से किस युगम को परदेशित करते हैं इसर का मदद होता है सिव इसरी का मदद होता है पार्वती तो इसका राइडेंस रोगा गंडगोर के दिन सिव वे पार्वती की पूजा होती है अगला किशन निमलिक्द में से कौन सा राजस्तान का वापरशिद परव है जिसमें विवाइत वै और विवाइत इस्त्रियो सिर्व वै पारवति की मूर्तियों की पूजा करती है इसका राइडेंस रोगा गंडगोर के उस्तर पर इसका राइडेंस रोगा चार नमबर अगला किसन दिंगा गंगोर का मेला का मना जाता है तो दिंगा गंगोर का मेला जोदपुर गंदर बना जाता है इसका राइटेंस रोगा चार नमबर और जोदपुर के अंदर चत्र सुकलत तर्थिया के दिन गंगोर का विसरजन होता है और उसके बाद में वेशाक कश्म ब दिगागंगोर, मेवार के अंदर भी राज सिंग बने जाती है। जो उदेपुर के राजा राज सिंग वे थी। इवह आदरी परारम हुआ था। अगला किसनग वेशाक कुष्ण Тर्थ्या के दिण दिगागंगोर की राज सिंग के शासनकाल में redefi। तो ये मेवाड के राजा राज सिंग के सासन कालकंदर प्रारम होगा था अगला ग्युसेन निमलिक में से कौन सा तेमार एक कलेंडर वर्ष विक्रमी स्वध के अनुसार सबसे बाद में आता है होली, गंगोर, अरक्सबंदन या कृष्ण जनवाश्टी इसका राजन सिरूगा एक नमबर होली का तेमार और होली का तेमार फालगुन पूर्णिमा के दिन आता है इसका राजन सिरूगा एक नमबर, गंगोर का बादी है गंगोर, चत्र, सुकल, तर्थिया के दिन होती है और रक्षा बंदर जो की स्रावन की पुणिमा के दिन रक्षा बंद रोती है और कृष्ण जन्माष्टी जो की भादरपत के कृष्ण पक्स की आठम को कृष्ण जन्माष्टी जा भगवान कृष्ण का जन्म हुआ था अगला क्यूसन अजमेर जिल्य का कौन सा इस्तान कोडा मार होली उत्सव पर्षिद है तो इसका राइडेंस रोगा बिनाए अजमेर एक नमबर एनकी राजस्तान के अलगलग जिलों में अलगलग परकार की होली पर्षिद है जैसे राजस्तान के विभीन जिलों की अलगलग होलिया पर्षिद है जैसे लट मार की होली स्री माविर जी की होली करोली की पर्षिद है पत्थर मार की होली पत्थर मार की होली इलू जी की सवरी निकल जादी जो की बाड मेर की पर्षिद है कोडा माल होली कोडा मार होली जो की बिनाय केकडि जिले की परशिद हैं, देवर भावी की होली ब्यावर जिले की परशिद हैं, अंगारू की होली केकडि जिले की परशिद हैं दूद दई की होली नाद्वारा रासमंद की परशिद हैं फुलो की होली गोविन देवजी का मंदिर जैपुर की परशिद हैं तो अलग अलग जगों की अलग अलग होली परशिद हैं अगला क्युस्षण निविन में से कौन सा इस्तान पत्थ्र मार होली के लिए पर्षिद है तो पत्थ्र मार होली के लिए बाटवेर जिल्ला पर्षिद है और जहाँ पर पीलो जी की स्वारी निकाली जाती है इसका राइडएंस रूगा तीन नुबर और ब्यावर हजमेर गंदर ब्यावर जिले गंदर डेवर भावी की होली परशिद है और माविर जी करोली गंदर लट मार की होली परशिद है अगला क्योशन सुमिलित कीजिए माविर जी की होली जो की लट मार होली है करोली की परशिद है बिनाए कोड़ा मार होली परशिद है सांगोद के नहन परशिद है बाड मेर की पत्थर मार होली परशिद है इसका राइटेंस रोगा चार नमबर अगला क्यूशन राजस्तान का कौन सा इस्तान होली प्रव के अउसर पर इलोजी की स्वारी के लिए जाना जाता है इलोजी की स्वारी के लिए पत्थर मार होली बाड मेर जाना जाता है इसका राइटेंस रुगा दो नमर का अगला क्योशन नेवलो की पूझा किस दिन की जाती है तो नेवलो की पूजा निर्टर नमवी के दिन की जाती है और ये कब आती है ये आती है स्रावन कशन पक्स की नमवी के दिन निर्टर नमवी आती है इसका राइडेंस रोगा जहांपर नेवलो की पूजा की जाती है इसका राइडेंस रोगा दो नुबर अगला किसन करवा करवा चौत का वरत मनाया जाता है स्रावन कश्न चतुर्ती चत्र सुखल चतुर्ती कार्थिक कश्न चतुर्ती को करवा चौत मनाया जाती है मनगल कामनय दिन नबर अगला कुश्न चतुर्ती कार्वा चौत मनाया जाता है तो इसका राइटन सुरुआ थी जनबर अगला किशन वेशाक सुक्ल तर्तिया और स्रावन कृष्ण पंचमी को कौन से तेमार पड़ते हैं बड़ी तीज का तेमार जी नहीं बड़ी तीज का तेमार कब आता हैं बड़ी तीज का तेमार जिसे साथोड़ी तीज के नाम से जाना जाता हैं जो की भादर पत के किस्म पक्स के तर्च्या के दिन आता है और रिशी पंच्मी कब आती हैं? रिशी पंच्मी कज आता है न शुख्ण की पंच्मी को नाग पंच्मी मने जाती है इसका राइटेंस रुआ दो नबर गाँ, छोटी तीज का बात ही हैं, छोटी तीज स्रावन शुक्ल तर्तिया को छोटी तीज मने जाती हैं, जोकि जैपूर की स्वारी परशिदर हैं, और वसंद पंचमी का मने जाती हैं, वसंद पंचमी माग सुक्ल पंचमी को वसंद अक्से तर्थिया का तेमार कब मनाया जाता है वेसाग महीने के सुक्ल पक्स की तर्थिया को जेश महीने के सुक्ल पक्स की तर्थिया को वेसाग महीने के कश्न पक्स की तर्थिया को असाड महीने के सुक्ल पक्स की तर्थिया को अक्से तर्थिया का बाती है वेसाग महीने क सुक्ल पक्स की तर्ट्या को विश्याक का तेमार मना जाता है इसका राइडेंस रुगा एक नमबर का अगला किस्वन नियुलिन मैशित बिवाग के लिए राजस्तान का सबसे महत पुरा अभूज इससावा कौन सा होता हैं तो बै आख अतीच के दिन होता है वेशाक सुक्लत तर्ट्या की दिन राजस्तान के प्रेवादी इक बाल विवाग होता है करवाचोद का पाती हैं कर्वाचोफ कार्थि किष्मपंच में को स्ऱरी चतुर्थि को कार्थि किष्मपंच मना जाती हैं अगला ठ्विसन खेज़ी वरक्स की समी वरक्स की पूजा का प्रावदान किस प्राव से जुड़ा बाएं इसका राइडेंश रुगा तसरे के तेमार जिसे विजे दस्मी होती है और विजे दस्मी का तेमार आज़ विजे दस्मी मने जाती है और इसी दिन खेज़ी वरक्स की पूजा होती ह अगला किशन भादर मास के कृष्णपक्स की छटमी को मनाने वावला तेवार बेह है गणगोर का तेवार चट्र सुकलत तर्था के दिन मने जाता है उपसट जो की भादर पत के कृष्णपक्स की छटम को उपसट मने जाती है इसका रायड है सुरगा दो नबर और इसी दिन कौरी कनिया अच्छे पती की कामना एदू फूरे दिन खड़े बेकर अपना वरत रखती हैं और शाम के समय चैंदरमा को देखकर भय बोजन करती हैं इसका right answer का दो नुम्बर अगला question राजस्तान में उपिचट प्रव कि बनाया जता हैं, राजस्तान में उपिचट का प्रव बातर पत्क के कर्श्म पत्क की है prim 很ज बना जाता है इसका राइडेंश रोगा तीन नमबर आज सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत वैविनेंदर आज का पहला क्यूसन शावन के स्ववार को किस देवता की पुजा की जाती है गणेश, हनुवान, लक्ष्मिया, सिव की तो भगवान, शिव की, कुवारी, कन्याओं की दोरा अच्छे पती की या सुन्दर पती की मन्नत मांगती है इसका राइडेंश रोगा चार नमबर अगला क्यूसन साजी पुजन किस में लोग परिये हैं? ग्राशियों में, सुवागिन इस्त्रियों में, भील में, कुवारी, कन्याओं में इसका राइडेंश रोगा चार नमबर कुवारी, कन्या, साजी पुजन करती है और यह मुक्य रुप से सराद पक्स केंदर होता है यह भाद्रपद की पुरुनिमास से लेकर, आस्विन की अमवश्य तक, सौरा दिन तक, कुवारी, कन्याओं के द्वारा, साजी पुजन किया जाता है इसका राइडेंश रोगा चार नमबर अगला क्यूसन साजी के रूप में किस देवी की पुजा की जाती है? पारवति की, दुर्गा की, सुर्श्वति की या, लक्ष्मी की तो इसका राइडेंश रोगा, इसमें पारवति की पुजा होती है यनकी यह कुवारी कन्या, इस्तिमार को धुम ताम से मनाती है और यह स्राद पक्स होता है इनकी भाद्र पक्स की पूर्णिमा से लेकर आस्विन वास की अमश्र के मद्ये 16 दिन तक घर की कुवारी कन्यों के दोरा घर के बार दर्वाजों पर दिवारों पर गाय का गोबर का लेप करते वे विबिन परकार की सुन्दर आकरतिया बने जाती है इसका राइडेंस रोगा एक नमबर अगला ग्युसन स्राद पक्स जिसके दोरान पुर्वजों की पूजा की जाती है कब मनाया जाता है तो ये बादर शुक्ल पुरुणिमा से लेकर आश्विन कृष्ण अमश्य तक स्राद पक्स होता है और ये कितने दिन तक होता है सुरह दिन तक ये शराद पक्स चलता है इसका राइडेंस रोगा दोर नमबर के अगला फूसल की राजस्तान मे में अ तेवार कब मना जाता है स्रावन सुकल अश्टमी को स्रावन कृष्ण अश्टमी को चेत्रकृष्ण अश्टमी को बात्रपद्र सुकल अश्टमी को इसका राय देंस रुगा चेत्रकृष्ण अश्टमी को मारवार के अंदर महिला के द्वारा गुडला तेवार मना जाता है इसमें माईला एक मटके के अंदर एंकी सित्र वाले मटके के अंदर डीपक्स जला कर उसे तालाद के अंदर बा देती है और ये चैत्र कृष्ण अश्टमी के दिन इसी दिन सीत्ला अश्टमी होती है और इसी दिन मारवार के अंदर माईलाओ के द्वारा गुडला तेमार मनाय जाता है इसका राइड एंसर होगा तीन नंबर का अगला गुशन गुडला तेमार किस की समर्थी में मनाय जाता है इसका राइड एंसर होगा तो इसका राइड एंसर होगा राव सातल देव की इसमर्थी में जोद्बूर के राजा राव सातल देव की इसमर्थी में इस्त्रियों को गुडले कहां से मुक्त करवाने की याद कंद्र ये गुडला तेवार मनाए जाता है मारवार कंद्र और इसी दिन इस्त्रिया सिद्रित मटका लेकर जिस कंदर एक दीपक रखते हैं और गीर गाती हुई गर से बाहर जाती हैं और फिर ये गड़ा तालार के अंदर बाहर देती हैं इसका राई डेर हुआ चार नमबर जोधपूर के राजा सातल देव की इसमर्ति के अदर गुड़ला अतिवार मना जाता हैं और य를 कब बनाय जाता हैं चत्र कश्न अश्त्मी के दिन मनाय जाता हैं इसका राई डेर हो गाग है पुल्कुल सही हैं गणगोर चेत्र सुक्लत तर्तिया को मना जाता है बिल्कुल सही है गुडला स्रावन सुक्लत तर्तिया को मना जाता है गलत है स्रावन सुक्लत तर्तिया के दिन छोटी तीज हरियली तीज जिस दिन राजस्तान के अंदर तेमारों की सुरुवात होती है और ये छोटी तीज के दिन जैपुर के अंदर स्वारी निकली जाती है तो ये छोटी तीज मने जाती है और गुडला तेमार चैतर कृष्ण अश्टमी को मना जाता है और इस वी दिन सीतला अश्टमी मना जाती है और उसी दिन चाक्सु जैपुर कंदर सील की डूंगरी पर सीटला माता का भव्य मेला परदा है इसका राइडन सुरु कौन सा सही सुमनी तो नहीं है इसका राइडन सुरुआ टीन नंबर का फूल डोल चैतर कृष्ण परतिवधा को मना जाता है बिलकुल सही है अगला कुशन निमन में से कौन सा तेमार स्रावन के महीने में नहीं आता है नाग पंचमी तीज रक्सा बंदन जन्माष्ठी इसका राइडन शुरुआ चार नमर जन्माष्ठी का तेमार बादरपद के कृष्ण पक्स की आटम को आता है अश्टमी को आता है और इसी दिन भगवान कृष्ण का जन्म हो आता इसका राइडन शुरुआ चार नमर और रक्सा बंदन कम आती है स्रावन मास की पुर्णेमा के दिन रक्सा बंदन होती है और तीज का तेमार स्रावन सुकलत तर्तिया के दिन छोटी तीज, हरियली तीज पंचमी, अगर बुचे आपको कि रिशी पंचमी का तेमार कब मनाए जाता है तो आपका अंसरोगा भाद्रपत के शुकल पक्स की पंचमी को रिशी पंचमी मनने जाती है और नाग पंचमी स्रावन पक्स के कृष्ण पक्स की पांचम को मनने जाती है उपसट, बड़ी तीज या कजली तीज, रक्षा बंदल, नाग पंचमी, उपसट का तैमार कप आता हैं, बादरपद के कश्न पक्स की छट को आता हैं, बड़ी तीज, इसे कजली तीज के नाम से जाना चाता हैं, इसे बड़ी तीज, कजली तीज, सातूरी तीज, जो बूं पंचमी, स्रावन मास की, किश्न पकस की पंचमी को आती हैं। इसका राइडेंस रोगा एक वर दो… अगल्या क्विशन रिशी पंचमी मनाय जाती हैं, स्रावन सुख्ल पंचमी आस्वियन सुख्ल Понचमी को, बादरपत शुख्ल Koll पंचमी को, कार्थिक शुख्ल पंचमी को तो रिशी पंचमी बातर पत की सुख्ल पक्स पक्स की पंचमी को मने जाती है इसका राइड एंस रोगा तीन नमर अगर पुचे की नाग पंचमी कबा नहीं जाती है स्रावण पक्स की कृष्ण पक्स की पंचमी को मने जाती है अगला क्युशन कौन सा कथन या कौन से कथन हिंदू तेवारों के बारे में सही है पहला अक्से तर्तिया वेशाग मास की सुकलपक्स की तर्तिया को निर्जला एकादसी जैश्ट मास की सुकलपक्स की एकादसी अक्से तर्तिया चेतर मास की सुकलपक्स की तर्तिया और निर्जला एकादसी आसाड मास की सुक्ल पक्स की एकादसी इसका राइट एंसर होगा एक वा दो एनकी एक नमबर इसका राइट एंसर होगा अक से तर्तिया कब आती है वेशाग सुक्ल तर्तिया को अक से तर्तिया आती है जैश्ट मास की शुक्ल बक्स की इकादे सी को आती है इसका राइड है रहा एक और दो नुबर अगला कुछ बस बारस मनहीं जाती है बाद्रपद क्रष्ण 12 स्रावणः शुक्ल 12 बाद्रपद सुक्ल 12 स्रावणः क्रष्ण 12 दौादसी बाध्रपट के休憩 कर विशने मनें जाथी राज user को बस बारस मनें जाती है इसका राइडिन्स राइडी को एक ग्य। आगला क्ञिंशन मिक्रम समत हम सीख मी किस दिन मनें जाती है तो मनें जाती है चैटर कश्म кो सीखमार मनें जाता है। और इसी दिन सील्की डूंगरी चाक्सू जैपूर के अंदर सबसे बड़ा सीतला माता का मेला लगता है इसका रायदेंस रोगा एक नमबर और इसी दिन मारवार के अंदर गुडला तेमार मना जाता है जोद्पूर के राजा सातक देव की याद में इसका राइडन सुरोगा एक नमबर अगला किसन असो का अश्टमी मनने जाती है चैत्र कृष्ण अश्टमी को विशाक सुकल अश्टमी को स्रावन कृष्ण अश्टमी को चैत्र शुकल अश्टमी को अशोका अश्टमी कब मने जाती है चैत्र सुकला अश्टमी के दिन अशोका अश्टमी मने जाती है इसी दिन अशोक वरक्स की पूजा की जाती है अगला क्योंसर तिल चोथ संकड चोथ मने जाती है तो तिल चोथ यहां संकड चोथ माग कृष्ण चतुर्थी को मने जाती है और इशी दिन स्री गणेजी को और चोथ माता को भोग लगा जाता है तो इसका राइडेंस रोगा चार नमबर माग कृष्ण पक्स की चतुर्ती को तिल चोथ या संकट चोथ मनाय जाता है अगला कुशन इस दिन भोजन में कीर और मालपुआ बनाय जाते हैं ब्रामनों को भोजन कराते हैं लोग अपने प्रिवाजनों के साथ उध्यान अत्वा अन्य रमणिय इस्तानों पर जाकर आनद मनाते हैं तो ये हरियाली अमावश्य के दिन इस प्रकार का कारी करते हैं हर्याली अमार्शिया स्राण मार्श की अमार्शिय को पीपल व्रक्ष की पूजा करते हैं और उसके चारोर फेरे लगवाते हैं और इस प्रकार का कारी करता हैं इसका राइड़ा सुरुगा एक नमबर हर्याली अमार्शिक्री आकादीज का बाती हैं वेशाग सुकलत तरतिय को आखातीज मने जाती है और इसी दिन मारवार के अंदर पच्छमी राजस्थान के अंदर सरवादिक बाल विवा होते हैं निरजला एकादसी जैष्ट सुकल मास की एकादसी को निरजला एकादसी मने जाती है और घुडले का तेवार चेत्रकृष्ण अश्टमी को मारवार के अंदर गुडला तेवार मनाय जाता है अगला गुशन हरी अली अमावश्य का प्रव किस महा में मनाय जाता है तो हरी अली अमावश्य का प्रव जो की स्रावन माश्की अमावश्य को मना जाता है इसका RIDE ैंस रोगा 20 और इस हरियाली अमावश्य के दिन पीपल वरक्स की पूजा गी जाती है और उसके धागा बा ला जाता है और उसके चखकर अगर जाकर गीत गाते हैं, लड़कियों द्वारा गाय जाने वाले गीतों को का जाता हैं, गडलियों, लड़कों के द्वारा गाय जाने वाले गीतों को क्या का जाता हैं, गडलियों का जाता हैं, अगर पूछ लिया जाए कि लड़कों के द्वारा गाय जाने वाले गीतों वो क्या का जाता है तो उसका अंसरों का लोवारी या उसे हरनी का जाता है उसे हरनी का जाता है तो आगे आपसे ये भी पूचा जा सकता है आने वाले एक्जाम कंदर की मेवार में डिपावली के पिचुतर दिन पहले लड़कों के द्वारा घर घर जाकर जो गीत का जाता है उसे क्या का जाता है उसे हरनी या लोवाडी का जाता है लेकिन ये इसमें क्या पूचाएं लड़कियों के द्वारा तो इसे घडलियों का जाता है इसका राइट है शुरूगा एक नमर जो कि ये मेवार शेत्र में परचलित माना जाता है अगला क्यूसर रिक्रम सवत के अन दीपावली, कषन जन्मास्टी और गणगोर. अब इन तेमारों को पेले कौन सा तेमार आता है? हिंदू व्रेश्ट के अनुसार और उसके बाद में क्था तेमार आता है? इस तरह से हमें जमवान है तो पहले गणगोर आती है और गणगोर का तेमार कब आता है तो गणगोर का तेमार चत्र सुकलत तर्तिया को गणगोर का तेमार आता है उसके बाद में जन्माश्टी का तेमार आता है और जन्माश्टी का तेमार बादरपत के किष्णपक्स के अश्टमी को आता है और उसक गणे से चतुरती आती हैं और उसके बाद में आती हैं दिपावली जोकी कार्थी कुर्णी में के दिन आती हैं तो पहले आएगा चार नमबर उसके बाद में आएगा तीन नमबर उसके बाद में आएगा एक नमबर और उसके बाद में आएगा दो नमबर क्योंकि हिंदू व के आपसे और पूचा जा सकते हैं तो आपको सभी तेमारों को कब मना जाता ये याद होना चाहिए अगला क्यूशन ये वापिस क्यूशन आगया राजस्ता में विविन समय पर तेमार मना जाते हैं कलेंडर वर्ष के अनुसार उनका टिटि करम है छोटी तीज आखा तीज ग तर्टिया को आता है इसका मदब C पे ले आएगा उसके बाद में अक्से तर्टिया आती है और अक्से तर्टिया का बाद ये वेशाक सुकलत तर्टिया को अक्से तर्टिया आती है उसके बाद में आएगा C के बाद में आएगा B और उसके बाद में क्याता है उसके बाद में चोटी तीज आती है और चोटी तीज स्रावन सुकलत तर्टिया को चोटी तीज आती है और उसके बाद में आती है बड़ी तीज बादरपद की कशन पक्स की तर्टिया को बड़ी तीज जिसे कजली तीज बूडी तीज या सातूडी तीज के नाम से जाना चाते हैं जो क शुमलित कीजिये पहला बूंदी की कजली तीज कब बने जाते हैं अभी हम ने देखा बूंदी की कजली तीज बादरपद के कश्ण पक्स की तर्थिया को मने जाते हैं इसका मालब एक में एक आएगा। दूसरा होली का तेमार फालगुन पुनिमा को आता है इसका मदब दो में दो आएगा और उसके बाद में प्रियूशन प्रव जो की भादरपद के अंदर मनाए जाता है तीन में तीन आएगा और गणगोर का तेमार चेत्र, सुकल, तांटिया को मनाए जाता है तो इसका प्रियूशन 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 अगला क्युत्हन जल जूलणी एकादसी मनयजाती हैं, बाद्र शुक्ल एकादसी को मनय liquidity राइन शिर्वा चार नंबर जल जूलनी एकादसी के दो या देव जूलनी एकादसी के दो अगला गुशन सुमेलित कीजे पहला कामदा एकादसी चोकी चेत्र सुक्ल एकादसी को आती है निरजला एकादसी जैष्ट सुक्ल एकादसी को आती है जल जूलनी एकादसी, भाद्र शुकल एकादसी को आती हैं, डे उटनी एकादसी, कार्तिक शुकल एकादसी को आती हैं इसका राइटन शुरुआ एक में एक, तीन और अच्छा, इसका राइटन शुरुआ तीन नंबर अगला जुशन निवन में से कौन से तेवार भाद्र मा में नहीं मनाय जाते हैं गोगा नम्मी अनन्द चतुरदसी आवला नम्मी सरद पुर्णिमा तो इसका राइटेंस रोगा तीन वे चार यनकी आवला नम्मी जो की कार्थिक सुख्लपक्स की नम्मी को आवला नम्मी मने जाती है और सरद पुर्णिमा आस्विन की पुर्णिमा को सरद पुर्णिमा मने जाती है इसका राइडेंस रुआ तीन वे चार नमर गोगा नम्मी भात्रपत के कश्नपक्स की नम्मी को गोगा नम्मी मने जाती ह और इसी दिन गोगा जी का विशाल मेला पड़ता है दद्रे वाचूरू और नौर अनकी गोगा मेडी नौर हनवान कटके अंदर अनत चतुरती ये भादरपत के सुखल पस्त की चोवरेस को मने जाती है इसका मतलब इसका राइडन सुरुआ कौन से भादरपत के अंदर नही परियूशन प्रव किस समुदाय से समधित है सिंदी से, सिक से, जैन से या रामसनी समपरदाय से परियूशन प्रव जैनियू से समधित है जैनियू के अंदर दो समपरदाय है एका नाम स्वेतंबर है एका नाम दिगंबर है अगर पुच्चे कि स्वेतंबर प्रंप्राव के लोग इसे कितने दिन तक मनाते हैं ये आ tablespoons प्रव मनाते हैं का से का तक मनाते हैं आपका शुरुआ है भातर पद के कश्नपक्स की बाराइस से लेकर ये भातर पद कर शुकल पंचमी तक लगभग 8 दिन तक शुटंबर जैनीो द्वारा परियुशन प्रव मना जाता है अगर पुछे कि दिगंबर जैनी द्वारा ये 10 दिन तक तैमार नां जाता है और इसके सुरुवाद भादरबद के शुकलबक्स की पंचमी से इसकी सुरुवाद होती है और 14 तक भादरबद की सुक्ल पक्स की 14 तक ये 10 दिन तक दिगंबर जैनियो द्वारा प्रियुशन प्राव मनाय जाता है अगला ग्यूशन जैन समुदाय द्वारा प्रियुशन प्राव किस माह में मनाय जाता है तो ये भादर माश में मनाय जाता है अगला ग्यूशन श्वेतंबर जैनियो द्वारा परियूशन प्रव कब वह कितने दिन मनाय जाता है तो अभी मैंने बताता है कि श्वेतंबर जैनियो द्वारा परियूशन प्रव भादर मार्श के अंदर आर दिन तक मनाय जाता है और कब से कब तक तो मैंने ये भी बढ़ाता कि भाद्रपद के किश्णपक्स की बारश से लेकर भाद्रपद के सुक्लपक्स पंचमी तक ये मनाई जाता है येनकी लगबग आठ दिन तक मनाई जाता है अगला ग्युसन निमलिकित में से वे जैन्दी चुनिये जो चैत्रमास की सुक्लपक्स की तेरेश के दिन मनाई जाती है तो इसका राइडेंस रोगा महावीर जैन्दी इसका राइडेंस रोगा एक नमबर माविर जैंदी, भागवान माविर के जनम के उप्लक्स में पर्तिवरश 24 सुकलत तेरेश को मनाए जाती है अगला क्युशन, सुकन्दस्मी प्रो है जैनियों का, इसका राइटेंश रोगा, सुकन्दस्मी जैनियों का तेवार है और ये कब मनाया जाता है ये भातरपत के सुकलो दस मी के दिन ये तेवार मनाया जाता है अगला किसन इस्टर के तेवारों के पीसे इससायू की भावना क्या है तो इसका राइडेंस रोगा चार नमर इस दिन इशा पुनर जिविद हुए थे इसका राइडेंस रोगा चार न्मिमलकन में से कौंसा जहलत नहीं है दस ल्क्षन प्रव महाविर जहनती सुगं-दसμी प्रव या बड़ी सातम इसका райडंश रहए जैनियों से समधित कौन सा तेवार नहीं है बड़ी सातम नहीं है तो ये कौन से संपरदाई से समधित है तो ये सिंधी संपरदाई से समधित है सिंधी समाज से समधित है जो कि बातरपद की कृष्णपक्स की सातम को बड़ी सातम मने जाती है सिंधी समाज के लोगों के द्वरा और यहीं विदार्टियों क्लास अच्छी लग रही है तो आप अन्ये दोस्तों के साथ सेर जरूर करना और आपने यहां तक क्लास देख लिए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना थैंक यू आज हम राजस्तान की वेश बुसा वैप परिदान से समदित विगत प्रिक्सा में पूछे गए मैं कोन क्यों पर डिसकर्सन करेंगे आज का पहला क्यूसन राजस्तान में पॉम्चा के थे हैं महिलाओ की ओड़नी विशेश को के थे हैं जब एक महिला मां बनने के उच्छो पर यार्कि जब महिला मां बनती है उस समय यदि पुत्र को जनम देती है यदि पुत्र के जनम देने पर पुछे पीले रंग का पॉम्चा ओड़ने की कैसे पीले रंग का और यदि महिला मां बनती है और पुत्री को जर्म देती है तो ऐसी इस्तती के अंदर वै गुलाबी रंग के पॉम्चे को ओड़ती है तो पॉम्चा क्या है महिलाओ की एक ओड़नी विशेस है इसका राइडेंस रुआ एक नमबर का अगला क्यूस्टन राजस्तान में महिलाओ के द्वरा एक ओड़नी विशेस ओड़ी जाती है उससे बोलते हैं पॉम्चा और यदि उस मा के पुत्र को जर्म देती है तो पीले रंग का पॉम्चा ओड़ेगी और यदि वै पुत्री को जर्म देती है तो वै गुलाबी रंग के ओड़नी ओड़ती हैं अगला क्यूशन पॉम्चा इस तरी प्रीदान को बोल चाल की बासा में का जाता है तो बोल चाल की बासा में इसे पीला का जाता है इसका राइडेंस रोगा एक नबर अगला क्यूशन चोल, निकोल, पट्टा, दुगुल, चोर रसो के विबिन नाम है अंगर का ओड़नी, चोली या घागरा इसका राइडेंस रोगा दो नबर ये ओड़नी के परकार है सामानी बासा में कहूँ कि ये साडियो के विबिन नाम है साडियो के विबिन नाम है इसका राइडेंस रोगा दो नबर का अगला किशन बकत्री वस्तर क्या है तो बकत्री वस्तर ग्रामन शेत्रों में प्रूसों के सरीर के उपरी भाग में पहने जाने वाला वस्तर जिसे बकत्री या उसे बोलते हैं अंगर्की का जाता है और ये अंगर्की के विबीन प्रकार हैं अंगर्की के और किस-किस नामों से जाना जाता है अंगरगी को तन सुक के नाम से जाना जाता है इसे दुत्तई का जाता है इसे गदर का जाता है इसे गदर का जाता है इसे गाबा का जाता है इसे गाबा का जाता है अंगरगी कोई गाबा का जाता है अंगर्गी कोई कानो का जाता है अंगर्गी के नाम है अंगर्गी को डगला का जाता है इनको आदी नामों से जाना जाता है किसको अंगर्गी को जो सरीर के उपरी भाग में पेने जाना है वाला वस्तर जिसे बोलते हैं अंगर्गी या बगत्री और इसके अलग-लग नाम मिलते हैं तंसु का जाता है, इसे दुत्वी का जाता है, इसे गदर का जाता है, इसे गाबा का जाता है इसे मिरज़ई का जाता है, इसे कानो का जाता है, इसे डगला आधी नामों से जाना जाता है जो कि ग्रामिन शेत्रों के अंदर पुरुस्तों के द्वारा सरीर के उपरी बाग अर्थाद कमर के उचे वाले भाग में पेने जाने वाला अवस्तर होता है और ये अंगर की मुक्या रूप से सफेद रंग की होती हैं अगरा क्यूसन ये वापिस क्यूसन आ गया दूतई, गदर, डगला, कानो, एवं मिर्जाई किसे समदित हैं तलवार से, पकड़ी से, अंगर की से या ओड़नी से ओड़नी के तो हमने अभी परकार देगा थी तो ये अंगर की की परकार है अंगर की को और किस खिस नाम से जाना चाता है इसे दूतोई का जाता है, इसे गदर का जाता है, इसे डगला का जाता है, इसे कानों का जाता है, इसे मिर्जाई का जाता है और इसे तंसुक का जाता है, अलग-अलग नामों से जाना जाता है और ग्रामनी सेत्रों के अंदर पुरुषों के द्वारा सरीर के उपरी भाग में पेने जाने वाला सपेद रंग की पोशा को अंगर की का जाता है इतनी बात याद रगना और ये इसके अलग-अलग परकार याद रगना ये सीड़ा एक्जाम में परशन पूचा जाएगा ये किसका परकार है अगला क्यूशन निमलकित में से कौन सा पुरुषों का अवस्तर है तो इसे लोड डी का जाता है इसका राइटेंस रोगा लोड नबर जो की पुरुषों का वस्तर है और ये कुर्ती क्या है ये ग्रामनी शेत्रों कंद्रप्त महिलाओं के उपरी भाग में ये उपरी भाग में पेने जाने वाला एक वस्त्र होता है उसे बोलते है कुर्ती और ये दुकुल ये साड़ी का एक प्रकार है अगला क्यूशन मदील एक परकार का है मदील एक परकार का पगड़ी क्या है ये पगड़ी के अलग अलग नामों से जाना जाता है और की पुरूश विशेश के द्वारा पगड़ी अलग-अलग रंगों की सिर के उपर बांदी जाती है अनकी सिर को ढखने के लिए पैने जाने वाला वस्त्र उसे क्या का जाता है पगड़ी का जाता है पगड़ी के दो या पाग के दो या इसे पेचा के दो किसे गा जाता है पगड़ी को गा जाता है और ये पुरुष विशेश के दौरा अलग-लग अफसरों पर अलग-अलग रंग की पगड़ी बांदी चाती है जैसे युद्र के अफसर पर केसरिया रंग की पगड़ी बांदी है उसी तरह येदी मांगलिक अफसरों पर पुरुसों के द्वारा पीले रंगी पगड़ी पहनी जाती है उसी तरह येदी शोक होता येनकी किसी की मर्ति हो जाती है तो ऐसी इस्तती के अंदर पुरुसों के द्वारा सपेद रंगी सपेद रंग की पगड़ी बांदी जाती है और यहीं कहीं विवा है तो विवा के अउसर पर विवा के उत्सों पर मोठड़े रंग की पगड़ी बांदी जाती है और स्रावन के महिने में लेहरिया की पगड़ी बांदी जाती है और दसेरे की आउसर पर दसेरे के अवसर पर मदिल की पगड़ी बांदी जाती है और होली के अवसर पर फूल पत्ती वाली पगड़ी बांदी जाती है तो ये पुरुशों के द्वारा सिर को ढखने के लिए अलग-अवसरों पर अलग-अलग रंग की पगड़ी बांदी जाती है और ये भी परसुन पूचा जा सकता हैं कि होली पर किस परकार की पगड़ी बादी जाती हैं तो खूल पत्ती वाली पगड़ी, दसरे के अफसर पर मदिले रंग की पगड़ी, लेहरिया के पगड़ी, स्रावन के महिने में मोठ़डे की पगड़ी, विभा के उस्सों पर और पीले रंग की पगड़ी और जब यूद करने जाते हैं तो उसकी उस समय कैसरिया रंग की पगड़ी बांगते हैं तो यह भी आप छादर अग्रा कुछल मत्यकाल में खन का एक परकार था तो किसका परकार था ये पकड़ी का परकार था इसका राइडेंस रुगा चार नमबर मत्यकाल में खन का एक परकार की पकड़ी वा करती थी इसका राइडेंस रुगा चार नमबर अगला किसन पगड़ी का आगुशन कौन सा है तो पगड़ी का कौन सा आगुशन होता है सिर्फ पेंच होता है इसका राइडेंस रोगा सिर्फ पेंच इसका राइडेंस रोगा चार नमबर का अगला गुशन निवन में से कौन सा वस्तर आजस्तान में परतिष्ठा का सूचक माना जाता है साड़ी अजकल पगड़ी अंगोच्छा इसका राइडेंस रोगा पगड़ी जिसे परतिष्ठा का सूचक माना जाता है इसका राइडेंस रोगा तीन नंबर का और राजस्थान के दर पगड़ी एक मरियाड़ा का लक्षन माना जाता है और पगड़ी वीर्टा का परतिक माना जाता है पगड़ी भायचारे का परतिक माना जाता है अगला क्युशन मोठड़ी की पगड़ी पहनी जाती है अब क्युशन वापिस आ गया कि मोठड़ी की पगड़ी कब पहनी जाती है मोठड़ी की पगड़ी विवा के उत्सों पर बादी जाती कैसी मोठड़ी की पगड़ी होली के अवस्तर पर फूल पत्ती वाली पगड़ी पहनी जाती है औ और यूद्ध करने जाते समें कैसे रिया रंग की पगड़ी बांथें और मांगलिक आउस्तरों पर पिले रंग की पगड़ी बांथें तो आपको यह भी याद रगना कि किस समय पुरूसों के द्वारा किस रंग की पगड़ी पहनी जाती हैं एक्जाम में सीधा सीधा क्यों सनाता है अगला किस्वन मारवाड में दामनी क्या है ओडिनी का एक परकार कलात्मक जूतिया एक राजस्वकर सींचाई करने का ओजार इसका राइडेंस रोगा एक नमबर मारवाड में दामनी ओडिनी का एक परकार है इसका राइडेंस रोगा एक नमबर का मारवार सेतर कंद्र मत्यम वरग की इस्त्रियो द्वरा एक विशेश प्रकार की लाल रंग की विशेश प्रकार की लाल रंग की ओड़नी ओड़ी जाती है जिस पर धागों की कसिंदा काली होती है और उसको प्रियोग करती है जिसे मारवार सेतर में दामिनी का जाता है क्या का जाता है दामिनी का जाता है तो ये कैसे होती है तो ये लाल रंकी होती है जो कि मद्यम वरक की इस्त्रियो दोरा एक विशेश प्रकार की लाल रंकी ओड़नी ओड़नी जाती है जिस पर दागों की कसिंदाकारी होती है और जिसे महारवार सेक्टर में दामीनी का चाता है ये इतनी बात याद रगना जो कि एक ओर्डिनी का प्रकाह है अगला किशन राश्टी इस तरपर किस राजस्तानी पोशा को मान्यता मिली जोदपुरी कोट अचकन अंगर की मेवाडी पगडी इसका राइडेंस रोगा एक नमबर राजस्तान की वेश पुशा जोदपुर की कोट को राश्टी इस पोशा का धर्जा मिला था इसका राइडेंस रोगा एक नमबर अगला किशन जोदपुरी सापा को परशिदी करने का स्रे जाता है माराजा केसर सिंग, माराजा जस्वन सिंग, माराजा उदे सिंग, माराजा सुमेर सिंग इसका राइडाइस रोगा दो नमबर को माराजा जस्वन सिंग को जोदपूरी सापा को परशीदी डिलाने का सरय जाता है और ये जस्वन सिंग सेकिंड है जस्वन सिंग सेकिंड है अगला क्यूशन बीचेज वस्तर है पुरुसो का कमर से नीचे का वस्तर इसका राइडाइच रोगा कि प्रूसों के द्वारा चूड़ीदार पाईजे में के इस्तान पर काम में लिये जाने वाले वस्तर को ब्रीचेज वस्तर कार जाता है इसका राइडेंस रोगा एक नमबर जो की चूड़ीदार होता है पाईजे में के तरह होता है इसका राइडेंस रोगा एक नमबर जो को जो की पुरूसों के द्वरा उप्योग में लिया जाता है जो की कमर के नीचे काम में लिया जाने वाला वस्तर होता है अगला क्युस्वन राजस्तान के संद्रब में पच्छेवड़ा क्या है तो पच्छेवड़ा एक मोटी सूती सोल होती है इसका राइडेंस रोगा तीन नवर यहनकी सर्दियों के दिन सरीर के उपरी भाग में ओडे जाने वाला वस्त्र जिससे क्या का चाता है पच्छेवड़ा का चाता है इसका राइडेंस रोगा तीन नवर जोकी मोटी सूती सोल होती है और पच्छेवड़ा एक प्रिधान है पच्छेवड़ा संद्रबित है पच्छेवड़ा एक तरेगा प्रिधान है इसका राइडेंस रुगा तीन नबर अगला क्यूसन मेवाड महाराणा के पगड़ी बांदे वाले व्यक्ति को कहलाता था तो मेवाड सेतर में जो महाराणा की जो पगड़ी बांदे थे उस व्यक्ति को साबदार का जाता था इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर अगला क्युसन सुमिलित कीची अंगर की एक तरगी जिसको अलग-अलग हमने नाम देखे थे अंगर की को हम बुगत्री के नाम से जाने जाते हैं ताराभांत की एक ओड़नी होती है जो आदिवासी महिल्यों के द्वारा ओड़ी जाती है फलिया एक तरह की पगड़ी का प्रकार है इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर का उदे साई, अमर साई खंजर साई, विजे साई ये क्या है तो ये एक राजस्तानी पगड़ियों की सेलिया है ये की राजस्तान में अलगलग सेत्रों में अलगलग पगड़िया बांजी जाती है जैसे अमर साई, खंजर साई, विजे साई जस्वन साई, भीम साई या अट पटी अट पटी पगड़िया जो की मेवार शेत्र की परशिले तो ये पगड़ियों के अलगलग सेलिया है इसका राजस्तान रोगा पटी दोस्तों आपको क्लास सची लग रही है तो आप अनने दोस्तों को साथ सेर जरूर करना और यह तक आगए हैं तो चैनल को सुब्सक्राइब जरूर करना आप सभी प्यारे दोस्तों का हार्थिक स्वागत वैविनन्द मैं आसा और उमिक कर रहा हूं कि आप सभी स्वास्त होंगे निरंतर अपनी त्यारी के अंदर वैस्त होंगे आज का हमारा टोपिक रहेगा राजस्तान के आपुशन जो विगत प्रिक्स में पूचे गए महत्पुल किश्णों पर डिसक्रिशन करेंगे आज का पहला क्यूशन तुलसी, आल्रो, तिमणिया तथा पोत नामक आपुशन महीलाओ द्वारा सरीर के कौन से भाग मेर पहने जाते हैं सिर पर गला, हाथ या कमर इसका राइट एंस रोगा गले के अंदर महीलाओ के पहने जाने वाले आपुशनों के बात करें तुलसी, हाल्रो, तिमणिया पोत इसके अलाबा महीलाओ के गले में कौन-कौन से अपुशन पहने जाते हैं जाल्रो, तुसी, तुसी, टेवटा, इसके अलाबा पोत, सरी, आकर, इसके अलाबा खुंगली खुंगली आपुशन भी महीलाओ के गले में पहने जाने वाला अपुशन है, इसके अलाबा अमेल महीलाओ के गले में आपुशन पहना जाता है, इसके अलाबा बज़न्टी बचटी, आपुशन महिलाओ के गले में पहने जाने वाला आपुशन है, इसके लावा चंपा कली, चंपा कली, इसके लावा अंसली, चंपा कली, अंसली, आड, मादलिया, ये महिलाओ के गले में पहने जाने वाले में पहने आपुशन है, एक बार वापिस रिपीट कर रहा हूँ, तुलसी, हालरो, तिमणिया, पोथ, इसके लावा जालरो, तुसी, टेवटा, पोथ, सरी, आकर, खुंगाली, अमेल, बजंटी, चंपा कली, अंसली, आड, मादलिया और एक तेगड, तेगड, और एक कंटी, ये महिलाओ के गले में पहने जाने वाले मैक पुण आपुशन है, इसके लाभा महिलाओ के कमर पर बान जाने वाले कौन-कंस आपुशन है, करधनी, कनक्ती, तगडी, ये यादर कना इनला इंपोट्रेंड, तगडी, कंदोरा, ये महिलाओं के कमर पर बांदे जाने वाले अबुशन है, अगला किसन, जेला, जमेला, पीपल पत्रा, अंगोट या किस अंग के अबुशन है, कान के, अंगुली के, हाथ के या गला, इसका राइडेंस रोगा, कान में पेने जाने वाले अबुशन है, कौन से जेला, ये जम पिपल पत्रा अंगोज आइए. इसके अलबा शुरलिया. भी महिलाओं के काणों में पहने जाने वाला अभुशन है इसके लाबा टोटी ये आरेच परी के एक्जाम में परशन पोचेगए. टोटी या भुशन महिलाओं के कौंस इस टॉप्स इसका लवाब पूरुशों के दोरा मुर्ख्या पहनी जाती है इसका लवाब है कि इंपटेंट याद रगना को करू आगोशन नेकी गो करू अगर आपसे पूचे कि गो करू आगोशन तो आतों का आगोशन है गोकुरू अगर पूचे कि कोकुरू आभुशन तो आप कान से रोगा कान का आभुशन है तो ये इतना याद रगना जेला, जमेला, पीपल पत्रा, अंगोटिया, सुरिलिया, टोटी, हुचारियो, टॉप्स और मुर्किया पूरुशों के द्वारा, और इसके लाद लूम भी पूरुशों के द्वारा, और एक, याद रगना अगला किशन ते धड़ अभूशन पहना जाता है इस्तरियों के सिर पर, इस्तरियों के पेरों में, इस्तरियों के हातों में, इस्तरियों के कानों में तो ते धड़ अभूशन इस्तरियों के पेरों में पहने जाने वाले अभूशन है इसका राइड एंसर होगा दो नबर अब आपकी जानकार लिए बता दूँ कि इस तरीयों के पेरों में पेने जाने वाले अभुषन कौन-कौन से हैं देखो एक पूछ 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 जा ते धड़ आपका अंसर क्या हुआ पेरों के अंदर पूछ जाने वाला अभुषन है ते धड़ अगर पूछे कि ते घड़ ते गड़ तो आपका अंसर होगा गले के अंदर पेने जाने वाला अभुषन है इसके लबाँ पेरों में और कौन-कौन से अभुषन पेने जाते हैं तो आप याद रख सकते हैं नेवरी अभुषन पेरों में पेने जाने वाल इसके लबाँ तो आवला आभूशन मूदड़ी ये महिलाओं की पेरों के अंदर अंगुली के अंदर पहनी जाती हैं मूदड़ी इसके लावा रिम जोल आभूशन पायजेब आभूशन इसके लावा लंगर ये इंपोर्टनट है लंगर इसके लावा नुपूर इसके लावा जांजर ये महिलाओं के पेरों में पेने जाने वाले आभूशन है नेवरी तोडिया पायल तेधर आवला मूनड़ी रिम जोल पायजेब लंगर नुपूर और जांजर ये महिलाओं के पेरों में पेने जाने वाले विशेश आभूशन है ये याद रखना आने वाले एक्जाम के अदर यहीं से क्योशन पूचा जाएगा अगला क्योशन पोथ आकर सरी आभूशन का पेना जाता है नाक में कानों में गले में पेरों में अभी मैंने बताता पोथ आकर सरी आभूशन महिलाओं के गले में पेने जाने वाले आभूशन है एक बार वापिस रिपीट करता हूँ कि महिलाओं के गले में पेने जाने वाले आभुषन कौन से तोल्सी, आल्रो, जाल्रो, तिमनियां, तुसी, टेवटा, पोत, सरी, आंकर, खुंगाली, अमेल, बजन्टी, चंपाकली, अंसली, आड, माधलिया, आधी महिलाओं के गले में पेने जाने वाले आभुषन हैं और महिलाओ के पेरों में पेने जाने वाले अभूशन नेवरी भीगेते हैं इसे नेवर भीगेते हैं नेवर या नेवरी और तोडिया पायल तेधर आवला मूरडी रिमजोल पायजेब लंगर आधी अभूशन हैं और महिलाओ के नाक में पेने जाने वाले अभूशन कौन कौन से हैं तो महिलाओ के नाक में पेने जाने वाले अभूशन बुलाओ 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 अभूशन जो हिमाचल परदेश की सेतर के अंदर महिलाओ के द्वारा पेना चाता है यनकी नाक की बीच की हड़ी होती है इसके अंदर सिद्र करके ये बुलाक नामक अभुशन पेना जाता है इसके लवा नत्थ इसके लवा चौप इसके लवा लोंग इसके लवारी वारी अभुशन भी पेना जाता है नाक में वारी इसके लवा बेसरी हम जब किसंगड़ की चित्र कला पढ़ते हैं बनी ठनी के नाक में बेसरी आबुशन पहना हुआ है बेसरी आबुशन इसकला बहुवरिया यानकि ये बहुवरिया अर्द चंद्राकार होता है जो की पच्छी में शेतर के अंदर महरवाड की महिलाओ की द्वारा पहना जाता है इसके लाबा फिनी और लटकन ये नाक के आबुशन है बुलाग, नत, चौप, लोंग, वारी, बेसरी, भंवरिया, फिनी और लटकन ये नाक के अंदर पहने जाने वाले विशेश आबुशन है अगला क्यूसन मेमद आबुशन पहना जाता है सिर पर, कमर पर, भुजा पर, पेरो पर इसका राइडेंस रोगा सिर पर बाने जाने वाला आबुशन कौन सा है मेमद आबुशन अब सिर पर कौन-कौन से आपुशन होते हैं, एक तो मेहमद होका है, इसके लाबा, बोर, यहां उसे कहते हैं, बोरला, बोरले के साथ बंदी होती हैं, रकडी, रकडी, टीडी, फलको, टीडी, फलको, और सुर्मांग, और टिकडा, टिकडा, यह बोरल के नीचे होता है, अर्द चंद्राकार होते हैं, उसे बोलते हैं, टिकडा, और टिकडा के साथ, और बोरल के साथ बंदा होती हैं, उसे बोलते हैं, साखली, साखली या रखडी रखडी भी बोल सकते हो या साखली भी बोल सकते हो अगला क्यूसर चौप नामक आभुषन सरीर किस अंग पर पहना चाता है चौप नामक आभुषन सरीर के कान में स्री नाक में ये नाक में चौप नामक आवूशन नाग का आवूशन है और येधि पूछे कि आपको चूप तो ये मुखिर रूफ से दांत का आवूशन है यहनका दांत के बीचों में सिद्र करके जिसमें सोने वह चान्दी की नका सिखे़ जाती है वो आवूशन कौन से होता है दोनों के अंदर डिफ्रेंट याद रगना अगला क्यूसन कौनसा अभुषन गले में नहीं पहना जाता है मादलिया गले के अंदर पहने जाने वाला अभुषन है तिमणिया गले में पहने जाने वाला अभुषन है आवला पेरों के अंदर पहना जाता है काँ पर मैं लगो के पेरों में पेने जाने वाला अभूशन कौन सा है आवला है और कांडला ये भी गले के अंदर पेने जाने वाला अभूशन है अगला क्यूशन कौन सा अभूशन महिलाव द्वारा नहीं पेना जाता है इसका वालब पुरूशों के द्वारा पेना जाता है मेमत महिलाव के सिरप apa मोर्ख मोर्ख़ यह अभुशन प्रूस्व का अभुशन को पाड़ी शेत्रों के अंदर प्रूस्व रहते उनके द्वार यह अभुशन उपयोग में लिया जाता है और रकडी सिर पर बांदी जाने वाली और ये कंदोरा है कंदोरा नी है कंदोरा है चो मैलाओं के कमर पर बांदी जाने वाला अभुष्णे कंदोरा और मैलाओं के कमर पर बांदी जाने वाले अभुष्णे की बात रहें करधनी कनक्ती तगडी कंदोरा ये मैलाओं के कमर प पर बांदी जाने वाले आभुष्ण है अगला क्यूशन तड़ा आभुष्ण पहना जाता है बाजू में गले में सिर पर या कमर में इसका राइडेंस रोगा तड़ा आभुष्ण महिलाओं के बाजू में बाजू में बाजू बाजू बंद होता है अगला क्यूशन अमेल शरीर के किस अंग में पहने जाने वाला अबुशन है आतों में पेरों में गले में या कमर में अभी हमने देखा था अमेल अबुशन मैलाओ के द्वारा गले के अंदर बादे जाने वाला अबुशन है अमेल अबुशन एक बार वापिस रिपीट करता हूँ कि महिलाओ के गले में बाने जाने वाले कौन कौन से अबुशन है तुलसी, आलरो, जालरो, तिमणिया, तुसी, टेवटा, पोत, सरी, हाकर, खुंगाली, अमेल, इदे को हमेल आ गया, अमेल, बजंटी, चमपाकली, अंसली, अंसली, बाने जाने वाले अबुशन है, अगला क्यूसन, खुंगाली, अबुशन, शरीर के किस भाग में पहना जाता है, अभी मैंने बता है था कि खुंगाली, अबुशन कहां बहना जाता है, महिलाओ के गले में बाने जाने वाले अबुशन होता है, इसकर आइटेम से रोगा, और आपसे यह भी पुझाता सकता है, बजटी अभुशन, यह भी REIT के एक्जाम में पुझाता है, गया था, और यह मुख्टी रूप से विशेश कर, सेरिया जाती की महिला पहनती, सेरिया जाती की महिला उद्वारा, गले में पहने जाने वाला अभुशन है, बजटी इसका राइड़ा इस रोगा, एन नमबर, नोगरी अभुशन, आतो का है, किसका है, आतो का है, आतो के अंदर बांदे जाने वाले अभुशनों की बात करें, एक नोगरी अभुशन, इसकलाबा, मोकडी, जो लाखी चूड़ी होती है, उससे बोलते हैं मोकडी, इसकलाबा बाजूबन्द इसकलबाव तक्किया आभुषन इसकलबा महिलाओं के हातों में हाथ पूल, बीटी इसकलबाव दामना दामना आभुषन हातों का आभुषन है और एक दामनी पड़ती हैं यह एक विशेश प्रकार की ओड़नी होती हैं जो पच्छी मी राजस्तान की महिलाओ द्वारा ओडी जाती उसे बलते दामणी और एक होता है दामणा आभुष्ण होता है जो महिलाओ के हातों में पहने जाने वाला आभुष्ण होता है इसके लवा आरत और इसके लवा गोकरू गोकरू आभुष्ण भी हात का आभुष् और पूछे की गोकरू तो आपका अंसरोगा हाथ का अबुशन अगला कुछन और पेरों में कौन कौन से अबुशन है नुपूर जांजर लंगर इसके लावा मैंने बता था नेवरी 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 के लावा तोडिया पाइल पाइजेप आमला तेधड तेधड और रिमज रिम जोल के तो रिम जोल कर दो या रम जोलय को और एक माहिला के पेर के अंगूली में जो आबुशन होता है उससे बहुँते मून दड़ी अगला क्योश्ण कान में पेहने जाने वहले आब यस Rac channel कीजे अब कान में कौन को से आबुशन पहने कंदर पहने जाने वाला अबुष्णों की बात करेड़ा जमेला पीपल पत्राई अंगोटिया सुरलिया तोटी लटकां बाली इसके लबा sniff लाएं प्रुच्टों तक्या, कहाँ का अभुषण था, यह हाथ का था, मूदिडि कहा थी, पेर की थी, और यह मतर माला, यह मुक्रुसे गले का अभुषण है, तो आपको, जू आप्सन के अधर है, उनको भी ज्यान में रखना कि यह किस का अभुषण है, तो सुरलिया किस कहवा, मतर माला किस अगला क्विसन बुलाक आभुशन इस्ट्रियों के सरीर के किस पाग में धारन करती है कान, नाक, गर्दन या कमर अब अभी हमने पता है था कि बुलाक नामक आभुशन जो पहाड़ी सित्रों कंद्र जो मैला होती है जो नाक की बीच वाली हटी को सित्र करके बुलाक नामक आभुशन पहना जाता है और इसका राइडेंस रुगा नाक के अंदर पहने जाने वाला अभुशन है इसका नाम है बुलाक, इसके लावा नत है, इसके लावा चौप है, लोंग है वारी है वारी नामक अबुशन इसके लाव बेस्री बेस्री अबुशन है इसके लाव बंवरिया है फ्यूनी है लटकन है ये सभी कान में नाक में पेने जाने वाले अबुशन है कमर में कौन-कौन से तो कमर में अभी हमने देखा करधनी कनती तगडी तगडी अबुशन अग्रा क्युशन अंग और आभुशन सुमिलेद कीजिए अब सिर पर मेंमद आभुशन अमने देखा था गले का कौन सा आभुशन तो गले का अंसली आभुशन कमर का कनती आभुशन और पेर का रिम जोल आभुशन तो इसका राइड आभुशन पेना जाता हैं हातों में दातों में गले में या पेरों में तो नेवर आभुशन के दो या नेवरी आभुशन के दो यह मुक्रों से पेरों का आभुशन किस का हैं महीलाओ के पेरों का आभुशन है और पेरों में नेवरी पेरी जाती हैं तोड़य पेनी जाती हैं पाइल पहने जाती हैं, तेधड, आवला, मूदडी, रिमजोल, नुपूर, जांजर, पाइजेप, ये सभी पेरों में पहने जाने वाले आभुषने, और दातों की बात करें, दातों में पहने जाने वाले दो आभुषने, याद रगना, एक नामें चूप आभुषन, और और एक नाम है चूप आभुषन, ये दातों में पहने जाने वाले आभुषने, अगला किसन, चमपा कली आभुषन सरेल के किस अंग पर पहना जाता है, सिर माता, नाक या गर्दन, चमपा कली आभुषन महिलाओं के गले में पहने जाने वाले आभुषने, इसका राइड मादलिया, बचंटी, अमेल, खुंगाली, खुंगाली, पोत, सरी, ये सबी महिलाओं के गले में पहने जाने वाले आभुशने, अगला क्यूसन, मुर्किया से आशिय है, अब मुर्किया महिलाओं के, सरी, पुरुषों के कानों में पहने जाने वाले आभुशने, इसका सुरिलिया, टोटी लटकरन, बाली टॉपस और कोकरू यह सभी आभुषन कानों में पहने जाने वाले आभुषन है और मुर्ब्ट्या, विशेषकर पुरुषों के द्वारा ये गोल अगं की होती है, रिंग के समान होती है जो पुरुसों के कानों में पेने जाने वाला आबुशन है अगला किसन पुरुसों द्वारा पेने जाने वाला आबुशन निमन में से कौन सा है बोरला महिलाओं के सिर पर बांदे जाने वाला आबुशन है मुल्क किया ये पुरुष्व का विशेश रआभूशन कान पर और तड्डा ये मुख्यूरुत से बाजु बंध, येंकी बाजु में बाजू में बाँ जाता है aging, येंकी हाथ के और बंगड़ि ये मुख्यूरुत से हातों में बाँद जाने वाला आभूशन अगला क्योशन तगड़ी पहनी जाती हैं गले में, हातों में, कमर में यां पेरों में इसका राइडेन स्रोगा तगड़ी नामक आभुषन मैलाओ के कमर पर बांदे जाने वाला आभुषन कमर पर बांदे जाने वाले आभुषनों की बात करें करधनी, कनती, तगड़ी और कंदोरा और एक जनजीर भी याद रगना जनजीर जनजीर अगला क्योसन कंदोरा आबुशन इस त्रीव के सरीर के किस फाग में पहनती हैं कमर पर कानों में नाक में या पेरों में इसका राइडेंस रोगा कंदोरा नामक अभुष्ण महिलाओ के कमर पर बांदे जाने वाला अभुष्ण होता है इसका राइडेंस रोगा एक नमबर अगला किसन अभुष्ण जो सिर पर नहीं पेना जाता है मेमत सिर पर बांदे जाने वाला अबुशन, बोर सिर पर बांदे जाने वाला अबुशन होता है रकडी सिर पर बांदा जाता है और कंदोरा जो की कमर पर बांदे जाने वाला अबुशन होता है इसका राइडेंस रुआ चार नमर गा, जो की सिर पर नहीं बादा जाता है अगला क्योशन, रखन किसका अभूशन है, गले का, पेर का, दांत का, या बाजू या हाथ का तो रखन नमक अभूशन दांत का है, दांत के दो अभूशन, एक चूप अभूशन, एक रखन अभूशन, ये दांत की अभूशन है अगला क्योशन, तिमनिया अभूशन पेना जाता है, सिर पर, हातों में, गले में या भूजाओ उपर इसका राइडन्स रोगा तिमनिया या तिमनिया आभुषन गलों में सरी गले में बांदे जाने वाला आभुषन और गले में एक बार वापिस रिपिट करता हूँ कि गले में कौन-कौन से आभुषन बांदे जाते हैं गले में तुलसी हालरो जालरो तिमनिया तुसी तुसी तेवटा ये तेवटा इंपोर्टेंट है परसन पूचा जाएगा तेवटा अगुषिनकांप इसका भावाँ पोत सरी आकर और अभी खुंगाली इसका परसन पूचा भाई खुंगाली अमेल हमेल बजटी पर इसके लावा चमपा कली अंसली इसके लावा आड इसके लावा मादलिया इसके लावा ते घड़ ते गड़ यह मुख्य रूसे गले में बांदे जाने वाले अब उसमे अगला किस्वन राजस्तान में इस तो दोरह गले में पेहने जाने वाले अबुष्णों को कहा जाता है करण फूल यह तो मुख्य रूसे कान का अबुष्ण है मोकड़ी यह मुख्य रूसे हाद का अबुष्ण है यह जो हाद के अंदर लाख की चूड़िया होती है उसे बोलते हैं मोक्डि आपुशन और तिमुणियां ये मुक्र उसे गले का आपुशन है और बोगली ये किस का आपुशन है आप कमेंट करके बताना ये दिया आपको जानकारी है तो अगला क्युशन मादलिया पहना जाता है पुरुसो द्वारा मस्तक्स पर महिलव द्वारा गले में तो इसका राइडेंस रुगा दो नमबर मादलिया महिलव के गले में बांदे जाने वाला एक हार के समान होता है अगला क्युशन चूप नामक आभुशन कहां पेना जाता है हात में, दात में, अंगुलिया, नाक में इसका राइडन्स रोगा, दो नवर दात में अगला क्यूसन आभुशन अंग, सुमेलित कीजिए पहला, बोर्ला, बोर्ला आभुशन कहां पेना जाता है सिर पर, लटकन, नाक के अंदर, जंजीर, कमर में, तोड़िया, पेर में अब इसका राइडेंस रोगा, इसका राइडेंस रोगा, चार नमबर का अगला क्यूस्टन, यह सभी मैंने आपको पहले बता दिये थे राइडेंस रोगा, चूप आभूशन, इसका राइडेंस रोगा, चार नमबर और टोटी आभूशन का बने जाता है, कान में, मैलाओ के कानों में एक गोल आकार की होती है, अगला क्यूस्टन, मैलाइ नत धारन करती है, गले में अंगुली में अंगुठी में या नाक में इसका राइडन्स रोका नाक में पेने जाना वाला आभुशन है नत नाक के अंदर बुलाक आभुशन होता है बुलाक नत इसके लावा चॉंप चॉंप याद रखना इंपोर्टेंट है चॉंप इसके लावा लोंग वारी बेसरी पहुरिया, फिनी, लटकन, ये सबी नाक की आभुशन है, अगला क्यूसन, पीपल पन्ना आभुशन है, इस्तरियों के गले का, इस्तरियों के कमर का, इस्तरियों के सिर का, इस्तरियों के कान का, इस्तरियों के कान का आभुशन कौन सा है, पीपल पन्ना या पीपल पत्रा के दोगा इसके राइडेंस रोगा चार नबर और गले में पेने जाना वाला जेला जमेला पीपल बत्रा अंगोटिया सुरिलिया टोटी टॉप्स कोक्रू मुर्किया ये सभी लूंग ये सभी किसके आभुशन है कान की आभुशन अगला किशन निमलकित में से कौन सा आभुशन और राजस्तान में इस तरियो दोरा गले में नहीं पेना जाता है अब गले में कौन सा आभुशन नहीं पेना जाता है तिमनिया गले काभुशन है मादलिया गले काभुशन है टेवटा गले काभुशन है मैंने अभी बताय था टेवटा गल का अबुषन नहीं है ओगनिया किसका है कान का अबुषन है किसका है कान का अबुषन है तो कान का अबुषन कौन सा है ओगनिया है सुरलिया है यह याद रगना अगला क्यों सन ओगनिया काँ पेना जाने वाला अबुषन है कमर, हाथ, कान या गले में तो इसका राइटेंस रोगा कान में पेने जाने वाला अबुषन है जिसका नाम है ओगनिया अबुषन क्या हैं ओगनिया अबुषन सी स्पूल नामक आपुशन स्रीर के किस अंग पर पेना जाता है सिर, नाक, गर्दन या कान तो इसका राइडेंस रोगा सी स्पूल जो कि सिर पर बादे जाने वाला ये का आपुशन है इसका राइडेंस रोगा एक नमबर अगला क्योशन निमलकित में से कौन सा अपुशन गर्दन में पेना जाता है परन्तु नेकलेश से बड़ा और भारी होता है तड़ा, टुसी, टांका या सुरलिया तो इसका राइडेंस रोगा टुसी इसका राइडेंस रोगा दो नमबर का अगला क्योशन रमजोल अपुशन मारवाड में सरीर के किस भाग से सम्बदी थें कमर, ना, पेर या अंगुली तो इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर रमजोल या रिमजोल रमजोल या रिमजोल नमक अपुशन महिलाओ के पेरों में पेने जाना वाला अपुशन है तो इसका राइड है स्रोका तीन नमबर का अगला किसन बाकी मैंने आप सब को बता दिये रहे अभुष्ण अंग सुमलेता नहीं है तिमणिया गले कापुष्ण है बिल्कुल सही है तकडी कमर कापुष्ण है बिल्कुल सही है सुरलिया कान का अबुशन है बिलबुल सही है रमजोल कलाई का अबुशन है गलत है रमजोल किसका है पेर का अबुशन है कलाई का अबुशन नहीं अगला क्योशन पुची या पोच अबुशन काँ पहना जाता है तो ये एक घड़ी के समान होता है और ये हाथ की कलाई में बाने जाने वाला आभुषन होता है इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर का अगरा क्योंसा आभुषन कान में पहने जाता है टीका, बुली, टोटी या रिम छोल इसका राइडेंसरों का टोटी जो की कान में पहने जाने वाला आभुषन है और इसके लबा कोकरू ये भी कान का आभुषन है इसके लबा सुरलिया इसके लबा ओगनिया ओगनिया ये भी कान का आभुषन है और इमजोल किसका है इमजोल पेर का आभुषन है तोटी आपुशन श्रीर के किस हिस्से में पेना जाता है तो ये कान में पेने जाना वाला आपुशन है इसका राइडेंस रोगा चार नमबर अगड़ा कुशन लूंग आपुशन पेना जाता है ललाट पर पेरों में कलाई पर ये कानों में इसका राइडेंस रोगा कानों म पेने जाना अबुशन है लूंग एक और लूंग डो जगे पेने जाता है लूंग एक कान के अंदर भी पेना जा सकता है और नाग के अंदर भी पेना जा सकता है जिस तरह आपको option दिया जाता है आप उसी के according answer दोंगे अगला question आलरो पेना जाता है तो आलरो महिलाओ के गले में पेने जाना वाला अबुशन है तुलसी आलरो जालरो तिमणिया और तुसी टेवटा पोत शरी आकर खुंगाली अमेल बजटी चमपाकली कि अंसरी आड मादलिया यह सबी गले क्या अबुशन है अगला question नोगरी नामा का अबुशन का पेना जाता है नोगरी नामा का अबुशन हातों में कहां पर इसका राइडेंसरों का हार अगरबशेके की नेव्री नेव्री हैं पेरों का अगर पुछें कि नोग्री, नोग्री ये हातों का अभुषन, इसका राइड है शुरुआ, तीन नमबर का हात का अभुषन होता है, नोग्री, इसके लबा एक मोकडी, ये भी लाख की चूड़िया होती है, उसे मोकडी कहते हैं, ये भी हात का अभुषन है, इसके लबा तक दामना एक आरत और एक गोकरू भी आथ का अबूशन है अगला क्यूसन बलिया अबूशन कहां पयना जाता हैं? हातों में, कानों में, सिर पर या नाद में? तो बलिया नामा का अभुषन हाथों का अभुषन है इसका राइडेंस रोका एक नमर बलिया एक हाथ का अभुषन है जो मुक्की रूप से हाथी के दाथ से मुक्की रूप से बना होता है उसे बलते हैं बलिया अभुषन अगला क्यूसन निमलिक दमें से कौन सा योगम आभुष्ण वे अंग सही सुमलेता नहीं है मेमद सिर का आभुष्ण है बिल्कुल सही है सुरलिया कानो का आभुष्ण है बिल्कुल सही है कंटी गले का आभुष्ण है बिल्कुल सही है मूदडी कलाई के अंदर ये गलत है हमने देखा था पेर की अंगूली में पेने जाने वाला अभूशन जिसे केते हैं मूदड़ी इसका राइडेंस रोगा पेर क्या होगा पेर इसका राइडेंस रोगा चार नमर नहीं कि कलाई में ये पेर के अंदर पेने जाने वाला अभूशन है और कहीं कहीं पर हाथ की अंगूलियों के अंदर भी ये मूदड़ी आभुषण पेहनती हैं अगला क्यूसन गोक्रु आभुषण मानओं के किस अंग पर पेहना जाता हैं अंगूली, ना, कलाई या माथा इसका राइडेंस रोगा कलाई के अंदर पेहने जाना वाला आभुषण है अगला क्यूसन फोलरी, बगडी, बोरला, बजंटी, बाजूबंद आदी हैं तो ये मुकी रूप से इस्त्रियों के आभुषण है खोलरी नामक आभुषण, इस्त्रियों के पेरों में पेहना जाता हैं, बंगडी आभुषण, इस्त्रियों के हातों में पेहना जाता हैं, बोरला, महिलाओं के सिर पर बाढ़ने जाना वाला है बजटी आभुशन जो की गले में पेने जाने वाला और बाजू बंद जो हाथ की बाजू के अंदर बाज़ जाने वाला आभुशन है अगला क्युशन राजस्तान में बंगडी आभुषन पहना जाता हैं तो बंगडी नामक आभुषन हातों में पहने जाना वला आभुषन है अगला क्युशन बजन्टी अभुशन पहना जाता हैं तो बजन्टी अभुशन महिलाओं के गले में पहने जाने वाला अभुशन है अगला क्युशन इस्त्रिया बोला अभुशन सरीर के किस भाग में पहनती है बोला अभुशन इस्त्रियों के सिर पर बांदे चाना वाला अभुशन होता है गोल आकार का होता है और इसके नीचे होता है टिकड़ा और इसके आसपास होता है उसे रखड़ी केते हैं उसे क्या बोलते हैं तो इसका राइडेंस रोगा, भुजा पर, हाथ की भुजाओ पर बांदे जाना वाला अबुशन कौन सा होता है, बाजू बंद होता है, अगला अबुशन, दामना अबुशन इस्त्रियों के सरीर के किस भाग में पहन थी है, तो दामना अबुशन के दो, गोकुरू भी कह सकते हैं, हाथ की अंगुली, और कमर के करधनी, कनती, तगडी, कंदोरा, और जंजी, और नाक के हम कह सकते हैं, बुलाक, नत, चौप, लोंग, वारी, बेसरी, बहुरिया, फिनी, लटकन, ये सभी नाक के अबुशन, और कान के जेला, जमेला, पिपलपद्रा, अंग बुबनिया, सुरलिया, टोटी, और कोकरू, और मुर्किया, ये मुखी रूप से कान क्या पुशन, अगला किसन, राजस्तान में चुन्नी और बारी, शरीर के किस अंग में पेने जाते हैं, कान, पाओ, नाक यां, सिर्फ, इसका राइडेंस रोगा, नाक के अंदर पेनी जाती हैं, अगला किसन, मोकडी क्या है, लाग की चूडिया, उनी की दरिया, मिट्टी के बर्दन, लकडी के खिलोने, तो इसका राइडेंस रोगा, एक नमबर, मैंने कहा था, कि मोकडी, मोकडी, मोकडी एक अभुशन है, जो कि महिलाओ के हातों में पेना जाता हैं, जो क लाग की चूडिया को ही हम मोकडी केते हैं, इसका राइडेंस रोगा, एक नमबर, अगला किसन, निम्बोरी आभुशन पेना जाता हैं, गला, हाथ, दांत, या नाक, इसका राइडेंस रोगा, गले के अंदर पेने जाना वाला आभुशन है, निम्बोरी आभुशन, ये गले के अंदर बांदे जाना वाला आभुशन है, जिसका नाम है निम्बोरी, अगला किसन, अन्वट, अनोटा, जरा, पोलरा, शरीर के किस अंग के आभुशन है, पोलरा के दो या पोलरी के दो, पोलरी, ये मुक्रोप से पाउं के आभुशन, किस के है, पाउं के नेवरी, तोडिया, पाइल, लंगर, जांजर, नुपूर, आवला, मूदडी, रिमजोल इसके लावा, अनवट, अनोटा, जरा और पोलरडी ये सबी पेर के अंदर पेने जाने वाले आगुशने यदि आपको क्लास अची लगी हो, तो लाइक करना, अनि दोस्तों के साथ सेर करना, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, धन्यवाद आज हम आनुसुचे जाती वे आनुसुचे जन जाती समिधित विगत परिक्सा में पूछे गए मैं पूछे पूशनों पर डिसकस्न करेंगे आज का पहला क्यूसन, ताराभाद की ओड़नी, राजस्तान की किन इस्त्रियों की लोगप्रिये वेश पूशा हैं, राजपुत, गूजर, आदिवासी या जाट, आदिवासी महिलों के अंदर ताराभाद की ओड़नी, विशेशकर परचलित में हैं और जो आदिवासी महिलों दारा, जो ओड़नी ओड़नी जाती हैं, इसके अलग-अलग परगार हैं, जैसे एक ताराभाद की ओड़नी, एक केरी बाद की ओड़नी, एक कट की बाद की ओड़नी, लेर बाद की ओड़नी, चुआर बाद की ओड़नी, तो अलग-अलग परग है ओड़नी की जो आदिवार्शी की महिलों द्वारा प्रचलन में और विशेशकर आदिवार्शी की लड़कियों द्वारा यह विवायत लड़कियों द्वारा जो ओड़नी ओड़ी जाती है उसे हम कटकी केते हैं क्या केते हैं कटकी केते हैं यह भी याद रखना और आदि गुषन कटारी बात से क्या आज्शे हैं तो कटारी बात एक परकार का ओडन ही है जो कि आदिवाशी महिलाओं के अंदर प्रचलन में ये एक परकार का वस्तर है इसका राइडेंस रोगा दो नमबर का अगला गुषन आदिवाशी में कटकी वस्तर पेना जाता है पुरूशो द्वारा अविवाइद यूवितियो द्वारा इसका राइडेंस रोगा अविवाइद यूवितियो द्वारा आदिवाशी की लड़किया होती है उनके द्वारा जो ओडनी ओडी जाती है उसे हम क्या कहते हैं कटकी कहते हैं क्या कहते हैं कटकी कहते हैं ये एक ओडनी का प्रकाह है अगला किसन राजस्तान में सरवादिक परतिसत वाली अनुसुचित जन जाती हैं बील मीना गराश्या बील या मीना तो राजस्तान में अनुसुचित जन जाती है जो सरवादिक निवास करती है वह पेले एक दूसरे नम्kel आँएगी बील, तीसरे नम्ब आएएगी गराशिया, चौते नमब आपकी शेहरिया, जो भारत की एक मातर अधिम जन जाटी है。 उसके बाद में कथोड़ी, डामोर, ये इसका करह में क्योंकि सरवादी परतिसत में मीना उसके बाद में भील उसके बाद में ग्राशिया उसके बाद में सेरिया उसके बाद में कतोडी उसके बाद में डामो और जंजाती राजस्तान में निवास करती है इसमें क्या पुचा कि सरवादी कौन सी अनुसुचित जंजाती निवास क राजस्तान में जंजातियों में संक्या की दश्टी से दूसरे नमबर पर हैं ग्राशिया, सैरिया, बील या कंजया इसका राइडेंस रोगा अभी हमने देखा था एक नमबर मिना आएगा दूसरे नमबर बील आएगा इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर अगर पूछ लि पर दील आती है है अग्छा डिंसन मतश्य पुराण में किस जन जाती का उलेक है तो मतश्य पुराण में मिना जन जाती का जैपूर दोशा के आसपास सरवादिक पाई जाती है अगला किसन मोरणी, मोरणा किस जनजाती से समधित है बील से, मिना से, ग्राश्या से या सेरिया से इसका राइडेंस रोगा ये कुछ चित्रकारिता की जाती है मिना जनजाती के अंदर इसका राइडेंस रोगा दो नुबर कर्णल टोड के अनुसार मिनाओ का मूल निवास इसता निमन में से कौन सा था आबू परवतमाला काली खोग परवतमाला इसका राइडेंस रोगा दो नुबर कर्णल जनज टोड के अनुसार मीनाओं का मूल निवास काली खो परोतमाला थी इसका राइडन्स रोगा दो नमर अगला किशन भील पुरूस अपने बालों को डखने के लिए सिर पर जो पहनते हैं उसे कहते हैं कसाबू कसाबू जो की भील इस्त्रियो द्वारा पगड़ी या पोत्या या इसे फेटा का जता है इसे फेटा या पोत्या का जता है जो भील पुरूस सिर को डखने के लिए सपेद रंग का जो वस्त्र बानते हैं उसे पोतिया या फेटा का जाता है इसका राइडेंस रोगा तीन निमबर का अगला कुशन यूलो के वस्त्रों के संद्रब में फेटा है तो ये फेटा क्या है एक परकार का सिर का वस्त्र जो पकड़ी के समान होता है जो सिर को ढखने के लिए काम में लिया जाता है इसका राइडेंस रोगा चार निमबर और आप दी जानकर लिए बता दो कि बील पुरूस द्वारा पेने जाने वाली तंक दोती होती है तंक दोती का हम डेपाड़ा केते हैं डेपाड़ा केते हैं और बील के गरों को कूग केते हैं बील के गरों को केते हैं और छोटे-छोटे घर मिलकर उसे हम बीलों की बस्ती केते हैं बीलों की बस्ती जिसे क्या का जाता है पाल का जाता है और पाल का जो मुक्या होता है उसे पाल की काता है और बील के गाउं का जो मुख्या होता है या बीलों का जो मुख्या होता है उसे हम गमेती केते हैं क्या केते हैं गमेती केते हैं अगला क्यूसन बील जन जाती में कसबू कौन पहनता है नव यूवती लड़का बालक पुरुश्य महिला तो इसका राइडेंस रोगा चार नम्र महिला उ दवारा, एनकी बील की स्तरी उ दवारा, काले वे लार रंगा जो गागरा पेना जाता हैं उसे कसा भूख केते हैं इसका राइडेंस रोगा चार नम्र अगला तुसन भील जन जाती की इस्त्रियो द्वारा पेने जाने वाला लंबा गागरा जिस नाम से जाना जाता है कटगी तो कटगी एक परकार का ओड़नी का परकार है यहनकी जो आदिवास की महिला होती है वे ओड़नी ओड़ती हैं उसे हम कटकी केते हैं तो इसका राइड़न सुरूबा दो नमबर कसाभू जो की भील जन जाती की इस्त्रियो द्वारा पेने जाने वाला काले वे लाल रंग का लंबा गागरा होते हैं उसे कसाभू केते हैं कू भीलो का घर होता है उसे कू के नाम से जाना चाता है इसका राइड है शुरुआ दो नमबर का अगला केस्व खोईतू वस्तर समधित है मिना जन जाती से भील जन जाती से ग्राश्या जन जाती से सेर्या जन जाती से खोईतू वस्तर भील जन जाती से समधित है भील पुरुसो द्वारा कमर पर बांदे जाने वाली लंगोटी को खोई तू केते हैं क्या केते हैं खोई तू केते हैं इनकी भील पुरुषों द्वारा कमर पर बांदे जाने वाली लंगोटी को खोई तू केते हैं इसका राइडन्स रुआ दो नमबर अगला किसन भील जन जाती कि पुरुष कमर पर जो वस्तर लपेटा करता है उसे का जाता है खोई तू तो इसका राइडन सुरूआ एक नमबर पोतिय क्या है भील जन जाती के पुरुष द्वारा सिर को डखने के लिए सपेद रंका जो वस्तर बांगते हैं उसे पोतिया या फेटा करते हैं कसाबू भील जन जाती की इस्त्रियो द्वारा कमर पर बांदे जाने वाली काले वे लाल रंका जो घागरा होता है उसे कसाबू करते हैं अगला किसन पीलो द्वारा लड़की के विवाग के समय घर की दिवारों पर बनाए जाने वाले लोग देवी की चित्र को क्या का जाता है इसका राइट एंस रोगा चार नमबर भराड़ी का जाता है यनकी भील जन जाती की मुख्यर जो लोग देवी हैं उसे भराड़ी देवी केते हैं भराड़ी देवी की पूजा करते हैं और जो चित्र बनाते हैं उसे भराड़ी केते हैं इसका राइट एंस रोगा चार नमब और जब भील जन जाती, जब साधी करते हैं, तो जब मणड़ सजाते हैं, उस समय आम के पत्तों का प्रियोग करते हैं, किसे आम के पत्तों का प्रियोग करते हैं? अगला question, बीलो में छहड़ा फाराना क्या है? तलाक, इसका राइडन फुरुगा, एक नमबर तलाक हैं अगला question बीलो की बासा में डेपाडा है कुर्टा, तंग दोती, अंगर की या सापा तो इसका राइडन्स रोगा इल जन्चाती में जो कमर पर पुरुषों के द्वारा बांदे जाने वाली तंग दोती को डेपाडा का जाता है इसका RIDENS रुगा दो नमबर अगला किसन फाइरे फाइरे किस जन जाती का रन गोश है बील, ग्राशिया, डामोर या मिना इसका RIDENS रुगा एक नमबर बील जन जाती जब यूद नर्तिय करती है कौनसा यूद नर्तिय करती है उस समय फाइरे फाइरे रन गोश के साथ यूद नर्तिय करती है लेकिन आपको एक और बात याद रखने है कि जब अगनी नर्तिय किया जाता है जब अगनी नर्तिय किया जाता है जसनाती संपर्दाए के अनुवाईयू द्वारा उस समय फते फते के नारे लगा जाते है फते के नारे अगनी नर्टिय करते समय जसनाती संपर्दाए के अनुमाई यू द्वारा फते फते के नारे लगा जाते हैं और भील पुरुषों के द्वारा जब यूद नर्टिय किया जाता है उस समय फाइरे फाइरे रन्गोस का सोरी रंगोस किया जाता है तो इसका राइड है शुरुआ एक नमबर अगला बोमट है बोमट मेवाड में भील आबादी वाला शेत्र जिसे बोमट कहते है बोमट मुद की रूप से उद्यपूर वे डूंगरपूर वे पूर्वी शिरुई का जो मत्य का भाग होता है उसे भोमट का जाता है यनकी बील बाहुले शेत्र को भोमट के नाम से जाना जाता है इसका राइड है शुरुआ चार नमबर अगला किसन मक्का राजस्तान की किस जन जाती का मुख्य बोजन है तो मक्का मुख्य रूफ से भील जन जाती का मुख्य बोजन है इसका राइड है शुरुआ चार नमबर अगला किसन पाल किसे कहते हैं जन जाती की खेती सहरियों की बस्ती मीनाओं की बस्ती बीलों की बस्ती तो बीलो की बस्तियों को क्या का जाता है पाल केते हैं इसका राइडेंस रोगा एक नंबर और जो बीलो के घर होते हैं उसे कू या उसे तापरा केते हैं कू या तापरा का जाता है और बीलो की बस्ति को पाल केते हैं और बीलों के गाउं के मुख्या को गमे थी केते हैं, क्या केते हैं, गमे थी केते हैं, अगला किसन, कू क्या है, गराशियों का हट्यार, तो इसका राइडेंस रोगा, तीन नमबर, बील जन जाती हैं, घर होते हैं, उसे कू यां तापरा केते हैं, कू यां तापरा केते हैं, अगला कुशन फीलो के कमरों के बार इस तित बरामद या गेलेरी को का जाता है तो घर को क्या का जाता है कू का जाता है लेकिन जो घर के बार जो बरामद या गेलेरी होते हैं उसे डेलिया या डालिया कहते हैं क्या कहते हैं डालिया या डेलिया का जाता है इसका राइड एस रोगा तीर नंबर अगला ग्युसन बीड जनजाती में पेपदार थे तू किस वरक्स या पोदे का अधिक उपयोग किया जाता है तो बीड जनजाती के अंदर महुवा वरक्स जिसे आदिवाश्यो का क्लब वरक्स का जाता है और इस महुवा वरक्स से ही बीड जनजाती देसी सरा बनाती है जिसे मोकडी केते हैं जिसे मोकडी का जाता है और महुवा वरक्स आदिवाश्यो का क्लब वरक्स का जाता है और इसका विग्यानिक नाम मदू का लोंगो फोलिया मदुगा लोंगो फोलिया इसका वेग्यानिक नाम में किसका महुआ वरक्सा और जब बील जन जाती जब विवा करते हैं उस समय जो मंड़व सजाती हैं उस समय आम के पत्तों का उपियोग करती हैं इसका अगरा किसन राजस्तान में उद्रिया पंथ किसमें परचलित हैं पी राइडेंस रोगा एक नमबर फिलो में उद्रिया पंथ प्रचलन में हैं इसका राइडेंस रोगा एक नमबर अगरा किसन बील जन जाती विवा के आउसर पर मंड़व की सजावट किस वरक्स की पत्तियों से करते हैं नीम असोक आम या बबुल तो मैंने अभी बताय था क कि जब भील जन जाती विवा करते हैं उस समय जो मंड़व सजाते हैं उस समय आम की पत्तियों का उप्यों किया करते हैं इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर और भील जन जाती का क्लब प्रक्स कौन सा है तो महुआ महुआ का प्रक्स भील जन जाती का क्लब प्रक्स होता ह और इससे वैदेसी सरा बनाते हैं जिसे हम भीलों का सौमरस पी केते हैं और ये बड़ी चाव के साथ इसको पीते हैं अगला किसल गमेती निमलेकित में से किस जन जाती के लोगों का नेता होता है दील, मीना, गूजर या गराश्या जन जाती के जो मुक्या होते हैं उसे गमेती केते हैं मीना जन जाती के जो मुक्या होते हैं उसे पठेल केते हैं ग्राशिया जंजाती के जो मुक्या होते हैं उशे सैलोत केते हैं और सेरिया जंजाती के जो मुक्या होते हैं उशे कोतवाल केते हैं और डामोर जंजाती के जो मुक्या होते हैं उसे मुखी केते हैं और कंजर जंजाती के मुक्या को भी पठेल केते हैं पठेल केते हैं तो आपको राजस्तान के जो जन जाती है इनके जो मुक्या होते हैं उनको किस-किस नाम से जाना जाता है बील में गमेती के नाम से जाना जाता है मीराओं में या कंजर जन जाती में पठेल के नाम से जाना जाता है ग्राशिया के जो मुख्या होते हैं उशे सहलोद का जाता है और सहरिया जनजाती के जो मुख्या होते हैं उशे कोतवाल कहते हैं क्या कहते हैं कोतवाल कहते हैं तो ये भी आप याद रखना आगला किसन बीलो के गाम के मुख्या कहलते हैं पाटिल पठेल चोकिदार या गमे इसका राइडेंस रोगा च्यार नबर पठेल मीना मीना वै कंजर जन जाती की जो मुक्या होते हैं उसे पठेल केते हैं और चोकिदार इस मीना का ही एक परगार होते हैं एक जमिदार मीना होते हैं एक चोकिदार मीना होते हैं निमलकित में से कौन सी राजस्तान की जन जाती नहीं है अब इन में से राजस्तान की कौन सी जन जाती नहीं है भील राजस्तान की जन जाती सबसे प्राचिन जन जाती माने चाती है खटिक ये जन जाती नहीं इसका राइड एंसरो का दो नंबर मिना जन जाती जो की राजस्तान में सरवादिक जन संक्या में पाई जाती है उसके बाद में भील पाई जाती है उसके बाद में ग्राशिया उसके बाद में सेरिया उसके बाद में कथोड़ी उसके बाद में डामबोर जन जाती है और डामबोर जन जाती है मुक्य रूप से डुंगरपूर जिले के सिमलवारा सुरी सिमलवारा तेसिल के अंदर पाई जाती है अगला क्यूशन ग्राशिया जन जाती के गाउं के मुक्या को गमेती बील जन जाती के जो मुख्या होते हैं उसे गमेती केते हैं और चौता है कि सहलोत जो की ग्राशिया जन जाती के जो मुख्या होते हैं उसे सहलोत का जाता है इसका राइडन सुरुआ चार नमबर अगला किशन और ग्राशिया जनजाती मुक्ची रूप से सिरोई जिल्ये के अंदर सरवादी की निवास करती है और इसके लवा उधेपुर के अंदर भी निवास करती है हारी बावरी कर्शी का रूप किसे जनजाती का है भील, मीना, गूजर या ग्राशिया तो ग्राशिया जनजाती में जो सामुई कर्शी की जाती है सामुई कर्शी की जाती है जिसे हारी बावरी कर्शी के नाम से जाना जाता है इसका राइडेंस रोगा चार नमबर और ग्राशिय जन जाती के अंदर विवा के तीन परकार होते हैं कितने विवा के तीन परकार होते हैं कौन कौन से होते हैं एक होता पहरावना पहरावना परसन पूछा जाएगा पहरावना एक होता है मोर बंदिया मोर बन दिया और एक उतार ताड़ना ये तीन परकार के विवा ग्राशिया जन जाती में परचले थे एक पेरावना, एक ताड़ना और एक मोर बन दिया ये तीन परकार के विवा ग्राशिया जन जाती में परचलन में और ग्राशय जन जाती जो सामूल कर्शी करती हैं जिसे हम किस नाम से जाना जाते हैं आरी बावरी कर्शी के नाम से जाना जाते हैं अगला क्विशन कौन सा विवा ग्राशय जाती में परचलित नहीं है तो ग्राशिया जन जाती में कौन सा विवा परचलित नहीं है लाली मोरिया तो लाली मोरिया विवा ग्राशिया जन जाती में परचलित नहीं है यह मुखी रूप से जन जाती में तो परचलित में है लेकिन ग्राशिया जन जाती में परचलित में नहीं है ग्राशिया जन जा आज का पहला किश्न मोरबंधिया, पहरावना, ताड़ना विवा निमन मेंसे किस जन जाती में परचलित है सासी, मीना, बील, ग्राशिया इसका राइडेंस रोगा ग्राशिया जन्जाती में तीन परकार के विवा होते हैं एक मोरबंदिया, एक पहरावना, एक ताड़ना विवा ये तीनों विवा ग्राशिया जन्जाती में परचलित है ग्राशिय जन्जादी मुक्य रूप से सिर्विज जिल्य में निवास करती है और ग्राशिय जन्जादी का जो मुक्या होता है उश्यम सहलोत कहते हैं, क्या कहते हैं, सहलोत कहते हैं और ग्राशिय जन्जादी में सामाजिक सहकारी संस्था होती है, जिसे हेलरू करते हैं जिसे हेलरू केते हैं अगला क्यूसन सामाजिक स्यागारी सस्ता हेलरू राजस्तान की किस जन जाती से समध है सहरिया, कंजर ढील मिना और ग्राशिया इसका राइडेंस रोगा ग्राशिया जन जाती से समध है इसका राइडेंस रोगा चार नमर अग्रा क्यूसर् राजस्तान के इस जिले में सेरिया जंजाती केंद्रित हैं सिरोही जिले में डूंगरपूरवेबासवाड़ जिले में उद्यपूरवेद चितोटगर जिले में वे 12 जिले में इसका राइडेंस रोगा चार नबर सेरिया जंजाती जो की बारे जिल्ये के अंदर सरवादिक निवास करते हैं बारा जिल्ये के अंदर दो तेसिल हैं एका नाम किसन गंज किसन गंज वै साबाज तेसिल के अंदर सेरिया जंजाती अधिक मातराओं पाई जाती है सरवादी पिछडी जन जाती होने के कारण इसे आदिम जन जाती की सूची में सामिल किया किस के दौरा भार सरगार के दौरा हम कह सकते हैं कि राजस्तान की एक मात्र आदिम जन जाती कौन सी है तो वैं सेरिय जनजाती कौन सी है सेरिय जनजाती और सेरिय जनजाती का जो मुक्या होता है जिसे कोतवाल केते हैं कोतवाल केते हैं और सेरिय जनजाती का जो कुम्ब होता है वैं सीता वाडी का मेला जो की केलवारा कस्पे के पास में बढ़ता है केलवारा कस्पे के पास में सिता वाड़ी का मेला लगता है जो सेरिया जनजाती का कुम का जाता है अगला किसन और सेरिया जनजाती के अंदर एक धारी संसकार है और ये एक मर्तियों से समधित है ये एक मर्तियों से समधित है उनके का जाता है कि जब सेरिया जनजाती में किसी की मर्तियों होती है उसके तीसरे दिन घर के आंगन के अंदर कुछ बर्तन के नीचे आटा रख दिया जाता है और दूसरे दिन ये देखा जाता है कि उस आटे पर किसका पक्चिने तो का जाता ह जिसका वह पक्चिन होता है तो वह अगले जनम के अंदर वह उसी रूप के अंदर पुनर जनम हुआ है अगला क्यूशन राजस्तान की निमन में से कौन सी जनजाती को भार सरगार द्वारा आदिम जनजाती समोग की सूची में सामिल किया गया है बील, सेरिया, गराशिया या मीना भार सरगार के द्वारा आदिम जनजाती के सूची में सामिल सेरिया जनजाती को किया है इसका राइडेंस रोगा चार नमर अगला क्यूशन राजस्तान की कौन सी जनजाती परमुकता से बारा जिले के साबाज पे किसन गंज तैसिल में निवास कर रही है तो वह सेरिया जनजाती जो की बारा जिले के साबाज पे किसन गंज तैसिल के दर सरवादी की निवास करती है और राजस्तान की एक मात्र आदिम जनजाती है क्या है राजस्तान की एक मात्र आदिम जिन जाती की सूची में सामिल कोंसी है शेरिया जिन जाती है अगला क्योंसन धारी शंसकार राजस्तान की किस जिन जाती में परचलित है ग्राशिया मीना सेरिया या भील तो इसका राइडेंस रोगा सेरिया जन्जाती में धारी शंसकार परचलन में और ये मर्तिव से समधित संसकार है इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर अगला कुशन राजस्तानी संसकरती में खपटा क्या है देवी देविताओं की मिट्टी की मूर्तिया है सेरिया पुरुषों का सापा है तो इसका राइडेंस रोगा दो नमबर जो सेरिया जन जाती के अंदर जो पुरुषों के द्वारा सिर को ढखने के लिए जो सफीद सापा बाना जाता है उसे यम क्या केते हैं खप्टा केते हैं क्या केते हैं खप्टा केते हैं और सेरिया जन जाती के जो मुक्या होता है उसे यम कोटवाल केते हैं क्या केते हैं कोटवाल केते हैं तो इसका राइडेंस रोगा दो नमबर का राजस्तान के बाहस्वारा जिले में मानगट को क्यों जाना जाता है आदिवाशियों का अंग्रेजयों द्वारा दमन किये जाने पर इसका राइट एंस रोगा एक नबर है का जाता है कि मानगट के अंदर भीलों का वार्षिक समेलें चल रहा था और वह तारिक थी 17 नौंबर 1913 को जब भीलों का मानगट के अंदर वार्षिक अदिवाशियों चल रहा था उस समें अंग्रेजयों के द्वारा अंदा धुन गोलिया चला दी गए थी और इसमें लगबग 1500 से अधीक भील मारे गए थे इसलिए मानगट धाम हत्याकान के रूप में 17 नौंबर 1913 को वह था इसम पील गराशिया जन जाती में दापा का क्या अर्थ है कन्या पक्स द्वारा वर पक्स से कन्या के बदले में धंदरासी लेना इसका राइड एंस रोगा बील वे गराशिया जन जाती में दापा का ये अर्थ होता है कि कन्या पक्स के द्वारा वर पक्स से कन्या के बदले ज उसे दापा काते हैं और सामानिय बासा में कहें तो देहज परता यनकी कन्या पक्स के द्वारा वर्पक्स से कन्या के बदले में जो धंदरासी ली जाती है उसे हम कहते हैं देहज परता और भीलवे गराशे जन जाती हैं उसे दापा परता के नाम से जाना जाता है तो इसका राइडेंस रुगा एक नमबर का अगला क्यूशन दक्ष्णी राजस्तान की जंजातियों में बढ़ा लिया का क्या अर्थ है दो पक्स के मद्येद विवा समध में मद्यस्ता करने वाला व्यक्ति को बढ़ा लिया का जाता है तो इसका राइडेंस रुगा एक नमबर अगला क्यूशन आदिवाश्यु में लीला मोरिया संसकार किस से समधित है जनम से, विवा से, कन्यादान से या मर्ट्यू से तो लीला मोरिया ये विवा से समधित है इसका राइडेंस रोगा दो नमबर का अगला क्यूशन कंजर जन जाती द्वारा हाकम राजा का प्याला पीकर किस बात की कसम खाई जाती हैं सत्य बोलने की यनकी कंजर जाती के लोग हाकम राजा का प्याला पीकर कभी जूट नहीं बोलते हैं अर्थात वे सत्य बोलने की सपद लेते हैं इसका राइडेंसरों का एक नमबर अगला किसन किस जाती के लोग चोरी कंडने निकलते हैं तो पहसासुर की फड़ की पुजा कर सगून लेते हैं तो इसका राइडेंस रुगा कंजर जाती इसका राइडेंस रुगा 15 नमबर अगला क्यूशन बीज़ा वैब माला राजस्तान की किस जन जाती की साका है सासी, डामोर, सेरिया या कंजर इसका राइडेंस रुगा एक नमबर बरतपुर बरतपुर वै अजमेर जिल्ले के अंदर मुक्य रूप से ये सासी जन जाती पाई जाती हैं और इसकी दो साका हैं एक वीजा और एक माला शाका उसी तरह डामोर जन जाती कहा निवास करती हैं डामोर जन जाती मुक्य रूप से डूंगरपुर जिल्ले में निवास करती हैं डूंगरपुर जिल्ले के अंदर सिमलवाडा तेसिल सिमलवाडा तेसिल के अंदर मुक्य रूप से सरवादिक मात्रा में पाई जाती है और डामोर जन जाती और सेरिया जन जाती सावाज वे किसन कज 12 के अंदर सरवादिक है और कंजर जाती कोटा के अंदर सरवादिक पाई जाती है और कथोडी जन जाती कथोडी जन जाती उदेपूर केंदर सरवादिक हैं अगला क्युशन कतोडी जनजाती का मुख्य किस जिल्ले में पाई जाती हैं डुंगरपूर, बासवाडा, उदेपूर या कोटा कतोडी जनजाती उदेपूर जिल्ले में सरवादिक मातरां पाई जाती है अगला क्युशन जन जाती इस्तान सुमलित कीचे गराश ये जन जाती माउट अभू शिरोई के अंदर सरवादिक मातरा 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 मातर भरतपुर यालवा उग्राशिया जंजाती मुख्य रूप से सिरुई जिल्य में स्रवाधिक पाई जाती है। पीजा और एकाना माला। अगला के उसल डामो और जंजाती का निवा स्यत्र डुंगरपूर बांसवाडा टॉंक। डुंगरपूर बांसवाडा उदेपूर। इसका राइडन्स रोगा दो नमर गा यह मुख्य रूप से डुंगरपूर जिल्ले के अंदर बांसवाडा और उदेपूर जिल्ले के अंदर बाहि जाती कौनसी डामो और जंजाती लेकिन यह दी तैसिल पूछे तो आपका अंसर होगा सिमलवाडा तैसिल डुंगरपूर के अंदर सरवादिक मात्रा बाहि जाती हैं अगला क्यूसन एक बार आपकी जान कर लिए बदा दू कि जैसे ग्राशय जंजाती मक्य रूप से पूचे तो आपका अंसर होगा सिरोह जिल्ले के अंदर कांपर सिरोह जिल्ले के अंदर सिमलवाडा तेस्षिल कंदर लेकिन इसके अलावा साथ में ओप्सन हो तो आप गांसवर बांसवाडा कंदर कुछ पाई जाती है और कुछ उद्यपूर कंदर भी डामो और जनज़ाती पाई जाती है इसके अलावा सेर्य जनज़ाती मुख के रूप से किसन गंज पे जिले कंदर पाई जाती है और इसके साथ साथ पे थोड़ी बहुत कोटा जिले कंदर थोड़ी बहुत जालावार जिले कंदर भी पाई जाती है यहनकि एक साथ तीन ओप्सन हो तीन जिलों के तो आप बारा कोटा और जालावार को चुन सकते हैं और इसके अलावा सासी जन चाती तो ये भी आप याद रखना और कथोडि जन चाती अगर पुछिए कि कथोडि जन जाती तो कथोडि जन जाती मुक्य रूप से उदेपूर जिल aircraft कंदर निवास करती है उदेपूर जिले के कुछ तैसियान एक नाम है कोटड़ा तैसिल, एक नामे जाडोल तैसिल एक का नामे सराडा ये तीन तैसिलों के अंदर मुख्य रूफ से कथोड़ी जनजाती निवास करती है और इसके साथ साथ उद्यपूर के साथ साथ ये डूंगरपूर प्लस बारा जिले के अंदर भी निवास करती कौन कथोड़ी जनजाती और कंज ने सीर्यय का भी युछ या सकता हैं और शासी जंजाती हैं अगला किशन राजस्तान के के सी जिले में अधिकं आबादी निवास करती हैं इसमें क्या पूछा है मुख्य जिला कौन सा है आधि गरे जिले के अधर बाहर जिला होगा इसके लवा कोटा के अंदर भी थोड़ी बहुत और थोड़ी बहुत जालवार जिले के अंदर भी सेरिया जंजाती निवास करती है और ये भार्त की एक मात्र स्वरी राजस्तान की एक मात्र आदीम जंजाती के रूप में सामेलर है अगला किसन सुमेलित कीजी सेहरी अजन जाती अब सेहरी अजन जाती मुक्त की रूफ से कौन से जिले में 12 जिले यह बढ़ा और इसके साथ कोटा के अंदर थोड़ी बहुत और थोड़ी-बहुत जालावार जिले का अंदर भी है एक कंदर आएगा तीन, ग्राश या मुक्य रूप से कहां पर पाई जाती है, सिरुवी कंदर, कहां पर सिरुवी कंदर, लेकिन थोड़ी बहुत, उद्यपूर में और प्लस पाली कंदर भी पाई जाती है, दामो और जन जाती है, मुक्य रूप से कहां, डूंगरपुर जिल चार नमबर गाए इसका राइडन सुरूगा चार नमबर गाए अगला किसन जेला बाव जी और इग्यारस की रेवाडी में किस जन जाती के परमुक मेले हैं सासी, कंजर, सेरिया या डामोर इसका राइडन सुरूगा चार नमबर जेला बाव जी या सेला बाव जी का मेला ये मुक्की रूसे गुजरात के अंदर मेला बरता है ये इसफ medals पनज मेल गुजरात के अंदर और इसके अंदर केवल पुरूश सी भाग लेते हैं और इग्यारस की रेवाडी का मेला डूंगरपूर जिले के अंदर परतिवरश अगस्त वे सित्वंपर मां में परता हैं और ये डामो और जन जाती से संबधी थे तो यह 11 की रेवाडी का जो मेला आएंवा है डुंगरपूर जिल्ले के अंदर परतिवरश अगस्त र सितुम्बर मां के अंदर इसका राइडेंस रोगा चार नंबर अगला क्योशन विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर बांस्वाडा जिल्ले की किस नदी पर पुल बनाने का सिला नास हुआ इसका राइडेंस रोगा अनास नदी पर यह पुल बनाय था विश्व आधिवासी दिवस 9 अगस्त 9 अगस्त 2022 को बांस्वाडा जिले के अंदर अनास पुल का सिला नाश किया था इसका राइडेंस रोगा तीन नंबर का अगला किसन विश्व आदिवासी दिवस मने जाता है तो विश्व आदिवासी दिवस नव अगस्त को मने जाता है इसका राइडेंस रोगा दो नमबर का अगला गिसन जन जाती कल्यान परकोष्ट की स्ताबना राजस्तान में राजबाउन जैबुर में की गई तो इसका राइडेंस रोगा 2011 गंदर की गई थी जन जाती है कलियान परकोष्ट का गठन क्या गई था ट्राइबल, वेलफेर सेल की इस्ताब न की गई थी राजबोवन जेपुर के अंदर 2011 गंदर अगला किसन राजस्तान में जन जाती है सेत्रिये विकाश विभाद की जन जाती होका सबसे कम परतिसत पाए जाता है इसका राइडेंस रोगा तीन नमर का जाबर जीरो पाइंटीन परतिसत अनुसुचित जनजादियों का परतिश्थ पाय जाता है नागोर जिले में न्यून तम और बीकन एर जिले के अंदर भी 0.3 परतिश्थ एंद इन दोनों जिलेों के अंदर बराबर पाय जाता है अगला क्यों सन राजी में जंज्याति आबादी का सर्वादी केंदर युक्त संभाग है उधेपूर, जयपूर, कोटा या अज मेर उधेपूर संभाग केंदर सरवादी क आनसुच जंज्याति निवास करती है इसका राई जन सिरु का एक नमर का आज के लिए इतना ही क्लास अच्छी लगी है तो अन्य दोस्तों के साथ सेर जरूर करना आज हम राजस्तान की भाषा मैं बोली उसे सम्वतित विगत परिक्ष्टा में पूछे लिए मैं पुन क्योशनों पर डिसकर्शन करेंगे आज का पहला क्योशन राजस्तान की भाषा के लिए राजस्तानी शबत का परियोग सरोपर्दम किस ने किया था तो राजस्तानी भाषा के लिए राजस्तानी शबत का परियोग सरोपर्दम जोर्ज अब्राम गिरेशन के द्वारा किया गया था आपकी जानकाने के लिए बता दूं कि सरोपर्दम राजस्तानी भाषा का सवतंत्र वेग्यानिक विस्ट्रेशन प्रस्तूत करने वाले सर जोर्ज अब्रायम गिरियसने इन्होंने अपनी पुस्तक लिग्वेश्टिक सर्वे ओफ इंडिया लिग्वेश्टिक सर्वे ओफ इंडिया पुस्तक के अंदर 1912 में सरोपर्दम राजस्तानी भाषा का सवतंत्र वेग्यानिक विस्ट्रेशन प्रस्तूत किया था इसका राइड एंसर होगा तीन नमबर आपकी जानकार लिए बता दू कि कर्णल जम्स टोड के द्वारा सरोपर्दम राजस्तान सवत का उप्योग किया था परसन पूचे जाएगी राजस्तान सवत का उप्योग सरोपर्दम किशने किया था करनल चम्स टोड के द्वारा राजस्तान सबत का परियोग किया गया था और राजस्तानी सबत का उपयोग सरोपर्दम किशने किया था जोर्ज अब्राम गिरेशन के द्वारा किया गया था और अगर पूचे कि राजपुताना सबत का उपयोग राज-पुतना सबत का उपयोग सुरौपरदम किशन किया था आप कहाँ सी होगः जोज थॉम्स के दवारा सुरौपरदम राज-पुतना सबत का उपयोग किया गया था अगला क्युसरण लिग्वेस्टिक सर्व आफ औफ इंडिया के लेकक है जोर्ज अब्राहिम गिरेसन इसका राइड एंसर होगा एक नमबर इनी के द्वारा सरवपरतम राजस्तानी का सवतंदर भाषा के रूप में वेग्यानिक विशलेशन प्रस्तूत किया गए था अपनी पुस्तक लिग्वेश्टिक सरवय उफ इंडिया के अंदर और नौमे खंड के दूसरे अध्याय के अंदर राजस्तानी भाषा का वेग्यानिक विशलेशन प्रस्तूत किया था किस ने जोर्ज अब्राहिम गिरेसन के द्वारा और इनके द्वारा राजस्तानी भाषा को मुक्य रूप से पांच बागों में बाटा कितने पांच बागो कंदर किस के द्वारा बाड़ा कहता जोर्ज अब्राहिम गिरेसन के द्वारा अगला क्यूसर राजस्तान में बोली जाने वाली भाषाओ के संद्रप में परकासित भारतिये पासा सुरक्षन में किया गया था तो ये 1908 के अंदर किया गया था जोर्ज अब्राहिम गिरेशन ने राजस्तानी बोली का सरवप्रतम उल्लेग 1907-08 इस्वी में अपने गरंथ भारतिय भाषा विश्व कोस में किया गया था तो कब किया? 1907-08 में किया था तो इसका राइडन्स रोगा 1908 इस्वी में उसका गरंथ था बारतिय भाषा विश्व कोस में सरवप्रतम राजस्तानी बोलियों का सरवप्रतम उल्लेग किया था तो इसका राइडन्स रोगा तीन नम्बर का अगला क्यूसन राजस्तानी का सवतंतर भाषा के रूप में वेग्यानिक विश्वेशन प्रस्तूत करने वाले पर्थम विद्वान थे तो पर्थम विद्वान कौन थे जोर्ज अब्राहिम गिरेशन के द्वारा राजस्तानी भाषा का सवतंतर वेग्यानिक विश्वेशन प्रस्तूत किया था कब किया था 1912 आइश्यू में किया था कौन सी पुस्तक में किया था Linguistic Survey of India में किया था किस के दोबरा किया गय था George Abraham Grayson के दोबरा किया गय था अगला प्रिशन डॉक्टर गिरियसन ने अपनी पुस्तक Linguistic Survey of India में राजस्तानी बोलियों को मुख्य समों में विपाजित किया था 3, 5, 7 या 9 तो इसका राइट हैंसर होगा कुल 5 भागों के अंदर राजस्तानी बोलियों का विपाजन किया था किसने George Abraham Grayson ने अपनी पुस्तक Linguistic Survey of India जो 1912 में लिखे गए थी इनके दोबरा जो 5 भाग किये गए थे पहला भाग जो पच्छिमी राजस्तानी जिसकंदर मारवाडी बोली आती है दूसरा इन्होंने विपाजन किया था उत्र पूर्वी राजस्तानी जिसकंदर मेवाती बोली आती मेवाती और मेवाती की उप बोलिया जो उत्र पूर्वी राजस्तानी बोली कंदर आती है और तीसरी इन्होंने विवाजन किया मध्य पूर्वी राजस्तानी बोली जिसकंदर हाडोती वे ढूंडाडी बोली आती है और उन्होंने चोता विवाजन किया दक्षन पूर्वी राजस्तानी जिसकंदर मालवी बोली आती हैं और चौता इन्होंने पांच वा विवाजन किया था दक्षनी बोली दक्षनी राजस्तानी दक्षनी राजस्तानी और दक्षनी राजस्तानी के अंदर कर निमबाडी बोली आती हैं तो इन्होंने पांच बागों के अंदर राजस्तानी बोलियों का विवाजन किया अगला किसन डॉक्टर पैसी टोरी के नुसार राजस्तानी भासा की किस सदी के लगबग अस्तित्युम्ह आ चुकी थी 12 सदी 11 सदी 13 सदी या 10 सदी इसका राइटम से रुगा एक नमबर 12 सदी के आसपास राजस्तानी भासा अस्तित में आ चुकी थी राजस्तानी भासा की उत्पती सोर सेनी प्राकर्त के गूजर अब्रंस से हुई है यहनकी गूजरी अब्रंस सेली से राजस्तानी भासा की उत्पती हुई है यानकी सोर सेनी प्राकरत के गूजरी अब भरंसे राजस्तानी भासा की उत्पती हुई है बालवी सदी के आसपास और राजस्तानी भासा की जो लिपी है वैं महाजनी है महाजनी या मुंडिया लिपी है इसकी लिपी पुचे तो महाजनी या मुंडिया लिपी है जैसे हिंदी की देवनागरिक लिपी होती हैं, उसी तरहे राजस्तानी भासा की लिपी पूछे तो आपको भश्रोगा महाजनी या मुंडिया लिपी और राजस्तानी भासा का जो विकास हुआ था वैं 1650 इस्वी से लेकर 1850 इस्वी के मध्ये राजस्तानी भासा का सुरण काल माना जाता है यहां तक आते आते राजस्तानी भासा एक सवतंदर भासा के रूप में विक्षित हो गई थी तो इसी काल को राजस्तानी भाषा का सुरण काल माना जाता है और आपकी जानका एक लिए बता दूँ की राजस्तानी भाषा दिवस कब मना जाता है तो राजस्तानी भाषा दिवस 21 फरवरी को मना दे कब मनाते है 21 फरवरी को राजस्तानी भाषा दिवस मनाया जाता है अगला किशन किस भाषा से राजस्तान का उद्वर हुआ है सोर सेनी अब ब्रंच से इसका राइडेंस रोगा एक नमबर बारवी सदी के आसपास सोर सेनी अब ब्रंच से राजस्तानी भासा की उत्पती हुई थी इसका राइडेंस रोगा एक नमबर अगला क्युशन निमन में से कोन विद्वान है जो राजस्तानी भासा की बोलियों से समधित कारिय के लिए नहीं जाने जाते हैं तो इसका राइडेंस रोगा एक नमबर डॉक्टर मोदिलाल मेनारिया राजस्तानी भासा से समधित हैं डॉक्टर हीरालाल महिश्री राजस्तानी भासा से समधित हैं जोर्ज अब्राइम गिरेशन राजस्थानी वाषा का सरोपरतम वेग्यानिक विसलेशन परस्तूत किया था, ये भी राजस्थानी वाषा से समधित है, लेकिन नॉम चौक्समी ये राजस्थानी वाषा से समधित है, नहीं है, इसका राइड है इस रोगा एक नमबर का, 1850 इस्वी तक माना जाता है यनकि क्या जाता है कि 168 बाषा के बाद राजस्तानी का विकाश एक सवतंद्र भाषा के रूप में होने लगा था और 17 grain के आसपस या 17 grain के अंद तक आते आते राजस्तानी पुरदद एक सवतंद्र भाषा का रूप ले चुकी थी तो हम कह सकते हैं कि 1650 इस्वी से लेकर 1850 इस्वी तक राजस्तानी भाषा का सुरन काल है या राजस्तानी भाषा का सरवादिक विकास इसी काल में हुआ था तो इसका राजस्तानी भाषा की उत्पती कौन से काल में हुई तो आपका अंसरोगा कि 12 सदी के आसपास राजस्तानी भाषा की उत्पती हुई थी सोर सेनी अब ब्रेंस से राजस्तानी भाषा की उत्पती हुई थी तो इसका राइड है शुरुआ दो नमबर गा अगला किसन राजस्तान की मानेक बोली है मारवाडी, बागडी, मेवाती या मेवाडी तो इसका राइड है शुरुआ राजस्तान की मानेक बोली कौन सी है मारवाडी है इसका राइड है शुरुआ एक नमबर आपकी जानकर के लिए बता दू कि मारवाडी बोली जो राजस्तान के अंदर सेत्रफल की दश्टी से परतम में इस्तान रखती है मारवाडी बोली का उलेग से परतम सत्रफी सतापती के आसपास अबूल फजल द्वारा रचित आयने ए अकबरी में मारवाडी बाशा का उलेग मिलता है और मारवाडी बाशा को या राजस्तानी बाशा को पहले मरू बाशा का जाता था क्या का जाता है मरू बाशा का जाता था है और मरू बाशा का उलेग सरोपर्दम उद्योतन सूरी की पुस्तक कोल्य माला कंदर मिलता है और इसमें भाग की कुल 18 सेत्रिय बाशा का उलेग है उसमें से राजस्तान की एक मरू बाशा का उलेग मिलता है किसकी उद्योतन सूरी की पुस्तक कोल्यमाला गरंत कंदर इसकी जानकरी मलती है मरू बाशा की और उद्योतन सूरी कौन थे जालोर के गूजर परतियार राजा वत्स राज के दरबारी कवी थे कौन उद्योतन सूरी उसकी पुस्तक कोल्यमाला उसकी पुस्तक का नाम था कोल्यमाला इसके अंदर भारती कुल 18 सैत्रिय भाषा का उलेग मलता है और उसमें से राजस्तान के अंदर मरू भाषा का उलेग मलता है जो की राजस्तान की एक भाषा थी जो राजस्तानी भाषा से मारवाडी भाषा मुक्य रूप से जोधपुर और उसके सिमावर्ती सेत्रों में देखने के मिलती हैं, अरधात हम कह सकते हैं कि पच्छिमी राजस्तान में अधिकांस्त मारवाडी भाषा बोली जाती हैं और मुक्य रूप से जोधपुर के आसपास का सेत्र मारवाडी साल से संवध्य थैं मारवारी रोटी डुंडाडी अहिर वाडी तो गोडवारी बोली जो कि एग मारवारी की उपबोली हैं और ये मुखिर रूप से जालोर व Serowjshetra में बोली जाती कौन सी मारवारी की उपबोली गोडवारी बोली आपकी जानकार के लिए बता दूं कि मारवाडी की और कौन-कौन सी उपबोली है, मारवाडी की उपबोलियों बात करें, मारवाडी की एक बीका नेरी, एक थल्ली, एक नागोरी, एक शेकावाटी, इसके लबा, इसके लबा, ढाटी, ये जो की बाड मेर, बाड मेर वे बालोत्रा शेत्र में बोली जाती है जो कि एक मारवाड की उपबोली है और एक गोडवाडी बोली जो कि जालो और वैसिरो शेत्र में बोली जाती है हाडोती बोली हाडोती शेत्र में बोली जाती है जो कि एक ढूंडाडी की उपबोली बानी जाती है ढूंडाडी बोली जेपुर दोसा वेटों के आसपास बोली जाती है अहिरवाटी बोली जो कि एक मेवाती की उपबोली है जो की अलवर शेत्र में बोली जाती हैं और अहिरवाटी बोली को राठी बोली का जाता है अगला किसन मारवाडी की उप बोली है तोरावाटी, राजावाटी, सेकावाटी और चोरासी तोरावाटी, राजावाटी और चोरासी ये मुक्य उप से सभी बोली है किसकी उप बोली है डूंडाडी की उप बोली है और सेकावाटी किसकी उप बोली है ये मारवाडी की उपभोली है सो रटा संद और मांड राग जिस बोली की सिलब गत विशेस्ता हैं वें हैं मारवाडी मेवाती बागडी या डूंडारी इसका राइडेंस रुगा एक नमबर ये मारवाडी की कुछ रागे हैं मारवाडी की विशेस्ता हो की बात करें जो मारवाडी जो साइट लिखा गया वे भक्ति रश में स्रंगार रश में वीर रश में लिखा गया था और इसका राइडेंस रुगा एक नमबर और मेवाती बोली जो मुक्य रूप से अलवर वे भरतपूर शेत्र में बोली जाती है बागडी बोली जो की हनुमानगड जिले में बोली चाती है और वागडी बोली ये क्या है बागडी है और परस्पुचे वागडी वागडी बोली जो की एक मेवाडी बोली की उपू बोली है जो की हनवान गड़ सोरी डुंगरपूर वेबांसवाड़ा जीले में बोली जाती है और डुंडाडी बोली चेपूर दोसावेट टौक के आसपास बोली जाती है अगला क्यूशन ये की शेली है कि क्या डिंगल डिंगल मारवाड़ी बोली कि एक साहितिक सेली है और डिंगल बोली मुक्य रूफ से पच्छिमी राजस्तान में एक साहितिक सेली है और पूर्वी राजस्तान के दर पिंगल साइटिक से लिए पूर्वी राजस्तान में पिंगल एक साइटिक से लिए है और पच्छिमी राजस्तान में एक साइटिक से लिए क्या है डिंगल है तो ये एक साइटिक से लिए है इसका राइडेंस रुगा एक नमबर का अगला मारवाडी बोली के साइटिक रूप को क्य प्रत्विराज राठोड द्वारा रचित पुस्तक वेली कृष्ण रुख्मनीरी किस बासा में लिखी गई पिंगल डिंगल मारवाडी या संसकर इसका राइड़ा रोगा दोल नमबर प्रत्विराज राठोड जो बीकानेर के राज कुमर थी अकबर की आरेश पर गागरों दुरुद के अंदर बेट कर डिंगल साइतिक सेली में प्रत्विराज राठोड के द्वारा वेली कृष्ण रुख्मनीरी वचनी का नामक पुस्तक की रचना की गई थी और इस पुस्तक की भासा बूचे तो आप गान से रोगा उत्री मारवाडी उत्री मारवाडी मारव पूचे तो आप गान से रोगा उत्री मारवाडी और शाइतिक सेली कौन सी है डिंगल साइतिक सेली में लिखी गई थी एक कवी वेते दुर्षा आड़ा जिसके द्वारा का गया था कि ये पांचवा वेध हैं ये पांचवा वेध हैं और उनीस्वा पुराण हैं अजार दस अजार गोडो के समान इसका बल है किसने का कंडल जम श्टोड के निगादा और वेली कृष्ण रुकमनिरी वाचनी का के अंदर भगवान कृष्ण और रुकमनिका वीभा का वर्णन मिलता हैं अगला क्योशन कवी सूर्यमल मिसरन ने अपनी पुस्तक वीर सचसाई किस वासा में लिखी डिंगल प्राकर्ट संसकर्ट या पिंगल इसका राइड एंस रुगा बूंदी के राजिट के कवी सूर्यमल मिसरन ने अपनी पुस्तक वीर सचसाई जो की डिंगल साइटिक सेली में लिखी थी इसका राइड एंसर होगा एक नमबर का अगला किसन दक्षनी पूरवी राजस्तान की बोली है इन में से दक्षनी पूरवी राजस्तान की कौन सी बोली है मालवी बोली जो की राजस्तान की दक्षनी पूरवी भाग में बोली जाती है मालवी बोली जो की मारवाडी मारवाडी प्लस ढूंडाडी ढूंडाडी का मिस्रन रूप है कौन सी मालवी बोली मालवी बोली जो मुक्य रूप से कोटा का दक्षनी भाग, जालाबाड का पत्षीमी भाग और चितोडगड जिल्यकंद्र मुक्य रूप से बोली जाती है मालवी बोली जिसके उबर मराटी बोली का परभाव है मराठी बोली का प्रभाव कौन सी बोली पर पड़ता है तो मालवी बोली पर पड़ता है मालवी बोली की उपबोलियों की बात करें कि मालवी बोली की और कौन कौन सी उपबोली है मालवी बोली की कौन कौन सी उपबोली है इसकी रतनामी रतनामी है सोधवाडी है रतनामी सोधवाडी इसके लावा निमबाडी इसके लावा रागडी इसके लावा पाटवी ये मालवी की उप बोलिया है रतनामी सोधवाडी निमबाडी और रागडी और पाटवी ये मुक्य रूप से मालवी की उप बोली है और रागडी बोली जो की मालवी पलस मारवाडी का मिस्तर रूप है मारवाडी का मिस्तर रूप कौन सी बोली है रागडी बोली और मालवी बोली किसका मिस्तर रूप है यह मुक्य रूप से मारवाडी और ढूंडाडी बोली का मिस्तर रूप है तो इसका राइड है रहा दो नमबर का जो कि राजस्तान की दक्षनी पूर्वी भाग में बोली जाती है आपकी जानकर लिए बता दो कि राजस्तान के उत्र पूर्वी शेत्र में कौनसी बोली बोली जाती है तो आप का नसरोगा मेवाती बोली कौनसी मेवाती बोली अगर पुचे की मत्य पूर्वी में कौन सी बोली बोली जाती हैं तो आप का अंसरोगा ढूंडाडी बोली अगर पुझे की दक्षनी पूर्वी राजस्तान में कौन सी बोली बोली जाती हैं तो आप का अंसरोगा मालवी बोली अगला किसन युगम सुमलेत नहीं है मेवाड़ी चितोड़कटवे बीलवाड़ा बिल्कुल सही है मालवी बासवाड़ा ये गलत है डूंड़ाड़ी जैपुर में बिल्कुल सही है मेवाड़ी अलवर सेत्रम बोली जाती बिल्कुल सही है तो मालवी बोली जो की कोटा, जालाबाड और चितोड करजी लेके दर बोली जाती हैं कौन सी? मालवी बोली जिसके उपर मराठी बोली का परभाव देखने को मिलता है ताजस्तान में दो बोली हैं, एक है वागडी बोली जिसके उपर गुजराती बोली का परभाव पड़ता है पर एक है मालवी बोली जिसके उपर मराठी बोली का परभाव पड़ता है अगला के सन schaffen रागडी और निमबाडी किस राजस्तानी बोली की उपबोली है इसका राइडेंस रोगा ये मालवी की उपबोली कौन सी रागडी वे निमबाडी मालवी खुद मारवाडी वे ढूंडाडी का मिस्तन रूप है और मालवी की उपबोलियों में रागडी वे निमबाडी है और मालवी पलस मारवाडी इन दोनों से मिलकर बनती है कौन सी? रागडी बोली इनका मिस्तन रूप मना जाता है और निमबाडी बोली जो कि दक्षनी राजस्तान में बोली जाती है और ये मालवी की उपबोली है अगला घुसन बोली जिलो में से सुमलिता नहीं है गोडवाडी जालोर में बोली जाती है जो कि एक मारवाडी की उपबोली है बिल्कुल सही है वागडी बोली ये वागडी बोली है जो कि बांसवाडार है डुंगरपूर जिले के अंदर वागड सेतर में बोली जाती है बिल्कुल सही है खेराडी जो कि भीलवाडा में बोली जाती है बिल्कुल सही है निमबाडी जो की नागोर में नहीं बोली जाती हैं, दक्षनी राजस्तान में बोली जाती हैं, जो की एक मालवी की उपबोली है, अगला ग्योशन, राजस्तान की किस बोली पर मराटी भाशा का प्रभाव है, मालवाडी, मालवी, मेवाडी या ढूंडाडी, इसका राइड बॉली पर किस का प्रभाव देखने को मिलता हैं का अगला किशन सोतवाड़ी पाठवी रतफिलामी उम्मठ वाधी आदी मुख्ये उपबोली निमबाडी, निमबाडी, वे रागडी ये सबी मालवी की उपबोली है जो राजस्तान के दक्ष्णी पूरवी भाग में बोली जाने वाली कौन सी बोली है मालवी बोली जिसके उपर मराठी का प्रभाव देखने को मिलता है अगला क्योशन राठी, महिटा किस बोली की उपबोली है मेवाडी, जूंडाडी, मेवाती या मारवाडी तो मेवाती की उपबोली है कौन सी राठी, माहिटा और इसके लावा एक कठेर ये तीनों उप बोलिया किसकी हैं मेवाती की उप बोली है राठी, माहिटा, पेर, कठेर ये तीनों उप बोली, मेवाती की उप बोली है और राठी बोली को हम अहिर वाठी बोली के नाम से भी जाना जाता है अहीर वाटी इस राठी बोली को भी आ जाता है क्योंकि ये राठ शेत्र में बोली जाती है इसलिए इसे राठी बोली इसे अहीर वाटी बोली के नाम से जाना जाता है मेवाती बोली जो मुख की रुफ से अलवर भरतपुर जिल्ले के अंदर बोली जाती है मेवाती बोली में चरंदाज जी और उनकी दो शिश्या दया भाई पे सहजो भाई द्वारा लिखी साइतिये इसी बोली में लिखा गया है मेवाती बोली जो लागदाज सीवे थी मेवात सित्र में लागदाजी इनका ही गरंथ इनका ही उप्देश मेवाती बोली में दिया गय था और इनकी तीन उप्पोलियां के राठी जिसे आईर्वाठी का जाता है एक महिटा एक कठेर उप्पोली हैं अगला किशन मेवाती बोली से समधी जिला हैं तो मेवाती बोली अलवर्वे भर्तपूर जिले कंदर मुख्यतर बोली चाती हैं और मेवाती बोली पर ब्रज बासा का प्रभाव देखने को मिलता हैं अगला किशन बोली जिसमें भक्ती संत सहजो बाई तथा दया बाई की रचना प्राप्त होती हैं इसका राइडेंस रोगा मेवाती बोली के अंदर होती हैं क्योंकि पूरी राजस्तान के अंदर मेवात सहत्र में दो संत वे एक चलंडाजी और एक लालदाजी के उपदेश मिलते हैं मेवाती बोली के अंदर और चलंडाजी और चलंडाजी की दो सिश्या एक सहजो बाई और एक दयबाई इनकी जो पुस्तिका या इनकी जो रचन वह भी मेवाती बोली के अंदर लिखी गई थी इसका राइड एंस रुगा एक नमर का अगला परताब गड़ अजब गड़ थाना गाजी और बलदेव गड़ में बोली जाने वाली बोली है तो इसका राइड एंस रोगा कठेर मेवाती बोली बोली जाती है और ये कठेर मेवाती बोली मुक्की रूप से अलवर के दक्षनी पूर्वी भाग बरतपूर के उत्तर पच्छमी भाग के अंदर बोली जाती हैं कठेर मेवाती बोली तो इसका राइटेंस रोगा दो नंबर गा निमलिकित संतों में से किस ने अपने लेखर में मेवाती बोली का प्रियोग नहीं किया क्या नहीं किया लाल दाजी बिलकुल लाल दाजी ने मेवाती बोली का प्रियोग किया चरान दाजी ने मेवाती बोली का प्रियोग किया सुन्दर दाजी ने ढूंडाडी बोली का प्र घर्ष देश्त दीए थे जो की चरंदाटी की शिश्या थी जिसने मेवाती बोली का प्रियोग तो इसका राइट एन सरुगा सुन्दर दाष ने बेक्षित अपने इसे का प्रियोग ॥ा रह अगला धूशन का जाता है अगला क्योशन उद्यपूर भीलवाड़ा में चितोडगड में अधिकांस तर बोली जाती है मेवाड़ी, रागड़ी, बागड़ी या मारवाड़ी इसका राइडेंस रोगा मेवाड़ी बोली उद्यपूर पीलवाडा का चितोड शेत्र में अधिकांस बोली जाने वाली बासा कौन सी है मेवाडी बोली इसका राइडेंस रोगा एक नमर और मेवाडी बोली ही मारवाडी की उप बोली है ये मुखी रूप से मारवाडी की उप बोली है एक लिंग माह मात्य किस भासा में लिखा गया ब्रज या संस्कर्थ राजस्तानी या मेवाडी तो इसका राइडेंस रोगा एक लिंग माह मात्य ग्रंथ की रचना मेवाड के माराना कुमबा के दरबारी कभी कानिय व्यास के द्वारा की गये थी कहानिये व्यास के द्वरा एक लिंग मामात्य ग्रंद की रचना की गे थी जो की संस्कृत भासा में लिखा गए था और कहानिये व्यास मेवाड के सासक माराना कुमबा के दरवारी के वी थी इस एक लिंग मा मात्य कंद्र मेवाड के सासकों की वनसावलियों का ज्यान यां उसके बारे में जानकरी प्राप्त होती हैं इसका राइड है शुरुआ, तीन नमबर का, सुरी दो नमबर का, अगला क्योंसन, यहां पर वागडी है न, यह वागडी नहीं की बागडी है, वागडी राजस्तान के किस शेत्र में बोली जाती हैं, तो वागडी बोली राजस्तान के डुंगरपुर वैबाश्वाडा शे किसके दोरा इसे भीली बोली की संग्या दी गई थी तो जौर अब्राम क्रियेशन के दोरा वागडी बोली को भीली बोली के संग्या दी गई थी और जिसको उपर गुजराती पासा का प्रभाव देखने को मिलता है अगला किसन वागडी बोली राजस्तान के भाग में बोली जाती हैं ये राजस्तान के दक्षिनी पच्छिमी ये पांसवड़ा ये डुंगरपुर ये दक्षिनी पच्छिमी भाग में बोली जाने वाली भासा वागडी बोली हैं जिसे जौर्ड अबराम गिरेशन के द्वारा इसे भीरी बोली की संग्या दी गई थी अगला किसन इसमुख zeggen वागडी बोली क्या हैं वागडी बोली अगर पूछे लिक्षा और वागडी पूछे तो आप का अंस्वणा नियुक्षा ये गिरेशन का गिरेशन हैसे वागड़ा बोली जाने वाली बोली को до liarग में बमत्मृई ये जाने बीली बोली का है किस के द्वारा का गया George Abraham Grayson के द्वारा का गया किस बोली को का गया वागडी बोली को का गया और जिसे किस संग्या दी गई थी बीली बोली किस संग्या दी गई थी अगला किसन Grayson ने किस बोली को बीली बोली की संग्या दी तो इसका राइडासर होगा वागडी बोली इसका राइडासर होगा एक नमबर राजस्तानी बोलियों मैंसे किस कि पर गुजराती का मजबुत प्रभाव है डूमड़ाडी अगला करिशन मुंडिया लीपी के अक्सरों के अविश्कार्य करता किसे माना जाता है टोडर्मल, टैसी टोरी, बांकी दास, गसी इसका राइडास रोगा एक नमर अक्बर के नौ रत्रों में से एक टोडर्मल को मुंडिया लीपी का अविश्कार्य करता माना जाता है इसका राइडन शरोगा एक नबर एलपी टेसितोरी जो राजस्तानी भासव को मुक्य रूप से दो भागों के अंदर वर्गी करन करने वाले इट्ली के रहने वाले कोई एलपी टेसितोरी बाकी दास जो की जोदपुर के राजा मांस सिंग के दरबारी कवी थी जोदपुर के राजा मांस सिंग के दरबारी कवी थी जिसके दोबारा बाकी दासरी क्यार नमत रचना की गई थी अगला किसन गोडवारी बोली का शेत्र है जालो और जेसल में डुमरफोर याजबे गोडवाडी बोली जो की एक मारवाडी की उप बोली है जो की जालोर वैसरोई शेत्र में बोली जाती है इसका राय डैसर होगा एक नमबर गोडवाडी बोली जालोर शेत्र में बोली जाती है अगला क्यूशन तोरावाटी है ढूंडाडी बोली, मेवाडी बोली, मारवाडी बोली, हाडोती बोली इसका राइडेंस रोगा एक नमबर ढूंडाडी बोली की उप बोली कौन सी है तोरावाटी बोली ढूंडाडी बोली मुक्य रूप से जैपूर, जैपूर, दोसा, टॉंक और अजमेर जिल्ले के आसपास बोले जाने वाली बासा कौन सी है डूढड़ी बोली है काँपर जैपुर, दोसा, टॉंक वे अजमेर, शेतर के आसपास बोले जाने वाली वासा है और डूढड़ी वासा की उप बोलियों की बात करें एक तोरावाटी, एक राजावाटी, एक नागर चोल, एक चोरासी, जो की साप पुरा के अंदर बोली जाती है, चोरासी, एक काठेडी, काठेडी, इसके लावाटी, यह करोली के इंदर बोली जाती है, करोली में, जगरोटी, इसके लावाटी, आडोती भी डूनाड की एक उप बोली है, और एक अजमेरी, अजमेरी, यह मुखि रूप से ढूधारी की उबबोली है, एक बार वापिस रूपीट करता हूँ कि ढूधारी की कौन-कौन सी उबबोली है तोरा वाटी है, राजा वाटी है, नागरचोल है, चोरास है इसके लावा काःठेड़ी है, इसके, जग्रोति है अजमेरी है और हाडोति है यह डूंडाडी की उब बॉली, डूंडाडी बॉली के अंदर दादू कंदर plung के दर लिखा गया, कौन सी डूंडाडी बासा के अंदर लिखा गया था, दादू द्याल का जितना भी अधिकांस साइटिय है वह इसी साइटिय में लिखा गया था और ढूंडाड़ी भासा के अंदर एक सदूकडी भासा के अंदर दादू पंद का अधिकांस साइटिय लिखा गया था तो इसका राइड है शुरुआ एक नमबर मेवारी बोली जो कि मेवार शेत्र में बोली जाती है हाडोती बोली हाडोती शेत्र में बोली जाती है और मारवारी बोली जिसे राजस्तान की मानक बोली का जाता है जो कि राजस्तान में अधिकांस सेतरफल केंदर मारवाडी बोली बोली जाती है जो कि पच्छिमी राजस्तान में अधिकांस मारवाडी बोली बोली जाती है अगला किसन राजावाटी, नागर्चॉल किस बोली की उप बोली हैं तो ये किस की हैं ये दूडाडी की उप बोली किस की हैं ये दूडाडी की उप बोली हैं कौन सी नागर्चॉल और राजावाटी इसकलबा तोरावाटी, चोरासी, काठेडी, जगरोती और अजमेरी और हाडोती ये स सबी ढूंडाडी की उपबोलिया है रागडी किसकी उपबोली है तो रागडी मुक्य रूप से मालवी की उपबोली किसकी है मालवी की उपबोली है और रागडी बोली मुक्य रूप से मारवाडी मारवाडी प्लस मालवी का मिसरण है मालवी का मिसरण है और वागडी बोली डुंगरपुर बाश्वडा शेत्र में बोली जाने वाली बहसा वागडी बोली है जिसे जोर्ज अबरान गिरेशल के द्वरा धीली बोली की संग्या दी गई थी अगला केशन निमन में से किस सेत्र में ढूंडाडी बहसा परधानता से बोली जाती है शेकावाटी शेत्र, शिकर, उदेपूर या जैपूर जैपूर के आजपास ढूंडाडी बोली बोली जाती है इसका राइड है शुरुआ चार नमबर आगला केशन दादुपंद का साहित्य किस भासा में संग्रहित है मारवाड़ी, वागड़ी, मेवाटी, दूदाड़ी इसका राइड है शुरुआ दादुपंद का अदिकान से साहित्य दूदाड़ी बासा में संग्रहित है मेवाडी बासा, मेवाड है सेत्र में बोली जाती है अलवर भरतपुर में और मेवाती, बासाकंदर, लालदाजी, चरंदास जी, चरंदास की दो शिश्या, दयाबाई और शेह जोबाई के द्वारा जो अधिकान ससाइटिये मेवाती बासाकंदर लिखा गए था अगला क्यूशन कौन सी ढूंडाडी की उपबोली नहीं है तोरावाती दूंडाडी की उपबोली है, राजवाती दूंडाडी की उपबोली है, नागर्चोल दूंडाडी की उपबोली है, अहिरवाती दूंडाडी की उपबोली नहीं है अहिरवाती मेवाती की उपबोली है, किसकी है मेवाती की उपबोली कौन सी है अहिरवाटी जिसे राप्टी बोली के नाम से जाना जाता है आगला क्योशन ढूंडाडी बोली के प्रच्रित विवित रूपों में से कौन सा सही नहीं है तोरावाटी नागरचोल चोरासी या खेराडी इसका राइडेंस होगा खेराडी जो की एक मारवाड यानकी मारवाडी की उपबोली है इसका राइडेंस रोगा चाल नमबर चोरासी ढूंडाडी की उपबोली है नागरचोल ढूंडाडी की उपबोली है अगला क्यूशन, तोरावाटी बोली परचलेथे कुच्चा मन चाहिए, नीम का थाने में, बहरोड में, जुशनू में तो तोरावाटी बोली मुख्य रूप से नीम का थाना शिक्कर में परच लेता है इसका राइडल शुरोगा दो नंबर जो कि एक ढूंडाडी की उप बोली है अगला क्यूसर रागडी बोली मिसरण है ढूंडाडी वे मारवाडी मारवाडी वे मालवी मारवाडी वे ब्रज मारवाडी वे हाडोती तो रागडी बोली जो एक मालवी की उप बोली किसकी है मालवी की उप बोली है ये मालवी की उप बोली है और ये मुक्य रूप से मारवाडी वे मालवी का सह मिसरण माना जाता है कौन सी रागडी बोली रागडी बोली राजबुदों में अत्यदिक प्रच्रित मानी जाती कौन सी रागडी बोली जो की मालवाडी पर मालवी का से मिस्रण माना जाता है जो की मालवी की एक उप बोली है इसका राई टेंस रोगा दो नूमर अगला क्योशन मालव परदेश के राजबुतों में परचलित मारवाडी और मालवी के सह मिसरण से उत्पन बोली का क्या नाम है मालवी, रागडी, मालडी या मेवाडी इसका राइटेंस रोगा दो नमबर रागडी बोली जो की एक मालवी की उप बोली है जो की मारवाडी वै, मालवी दोनों का सहमिसरण है, जो की मालव परदेश में बोली जाती है अगला क्यूशन डटकी, ठाली एवं, ये ठाली नहीं है, ठली है डटकी, ठली, खेराडी और बोली या राजस्तान की किस बोली से संबदी थे मेवाडी, मारवाडी, डूंडाडी या मेवाथी इसका राइडेंस रोगा, दो नमबर मारवाडी की बोली है डटकी, ठली और खेराडी इसका राइडेंस रोगा, दो नमबर अगला किसन जगरोती किस शेतर की बोली है चितोडगड, करोली, सिरोई, डुंगरुपुर। इसका राइट हैं शुरूगा, करोली शेतर में जगरोती बोली बोली जाती है जगरोती बोली एक ढूंडाडी बोली की उपबोली है तुन्डाडी बोली की उप बोली कौन सी है जगरोती जो की कौन से से शेत्र में बोली जाती है करोली शेत्र में बोली जाती है इसका राइटेंस रुआ दो नंबर और सिरोई शेत्र के अंदर मुक्य रूप से महारवाडी की उप बोली देवडा, वाटी जोकी शिरोई शेत्र में बोली जाती हैं और डुंगरपुर के अंदर वागडी बोली बोली जाती है वागडी बोली डुंगरपुर शेत्र में बोली जाती है अगला केशन हाडोती बोली राजस्तान के जिस सेत्र में प्रियाय नहीं बोली जाती है वे सेत्र हैं बरतपुर, जालावार, पोटा या बूदी इसका राइडेंस रोगा बरतपुर सेत्र में हाडोती बोली नहीं बोली जाती है हाड़ोती बोली जालावाड के अंदर, कोटा के अंदर, बूंदी के अंदर, 12 शेत्र के अंदर मुक्की रूप से हाड़ोती बोली बोली जाती है हाड़ोती बोली जो की ढूंडाडी बोली की उप बोली मानी जाती कौन हाड़ोती बोली इसका राइड एंस रोगा एक नमर बरत्पुर्श शेत्र में मुक्की रूप से मेवाती बोली बोली जाती है कौनसी मेवाती बोली बरत्पुर्श शेत्र के अंदर बोली जाती है अगला के सन बूंदी यह उन कोटा शेत्र में कौनसी बोली बोली जाती है बागडी, मेवाती, हाडोती, ब्रज, बून्दी और कोटा शेत्रगंदर हाडोती बोली बोली जाती है इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर का अगला क्योशन जालवार की मुख्य बोली है जालवार शेत्र की मुख्य बोली हाडोती बोली है इसका राइडेंस रोगा एक नम्बर का अगला क्यूसन हाडा राजबुत द्वारा शाशे शेत्र में बोली जाने वाली बोली को का जाता है हाडोती मेवाती इसका राइडेंस रोगा हाडोती बोली का जाता है हाडा शेत्रे यहनके हाडोती शेत्र में मुझकी रूप से अलवार भनपूर शेत्र में बोली जाती है मेवा शेत्र में मेवाती बोली बोली जाती है वागडी बोली जो की वागड़ शेत्र हैं डूंगरपुर पैबाश्वाटा शेत्र में वागडी बोली बोली जाती है और वागडी बोली को जोर्ज अब्राम गिरेशन के द्वरा इसे भीली बोली की संग्यादी गई थी अगला गिशन निमले कितमे से कौन सी मारवाडी की उपबोली नहीं है बीका नेरी एक मारवाडी की उपबोली है नागर चोल एक ढूंडाडी की उपबोली किसकी है ढूंडाडी भासा जो जैपुर, दोसा, टॉंक और अजबेर के आसपास बोली जाने वाली भासा ढूंडाडी और इसकी एक उप बोली कौन सी है नागर चोल इन में से कौन सी मारवाडी की उप बोली नहीं है तो नागर चोल इसका राई डैंस रहा दो नमर का जोर्दपुरी बोली जो की मारवाडी की उप बोली है थली बोली जो की मारवाडी की उप बोली है इसके लबा मारवाडी की और कौन सी है इसके लबा मारवाडी की देवडा बाटी जो की सिरुई में बोली जाती है ये मारवाडी की उप ब बोली है और इसके लावा गोडवाडी गोडवाडी जो की जालोर और शिरोय के शेत्र में बोली जाती है गोडवाडी बोली भी एक मारवाडी बोली की उब बोली है और इसके लावा एक नागोली बोली और इसके लावा एक थल्ली ये मारवाडी की उब बोलिया है अगला कि अहिर्वाटी बोली राजस्तान के किस शेतर में बोली जाती है बहरोर मुंडावर कोटपुत्री तेसल कदर मुख की रूप से अहिर्वाटी बोली बोली जाती है जो कि एक मेवाती की उप बोली है मेवाटी बोली की उप बोली कोंजिए है आहिर्वाटी बोली जो कि बहरोर मुंडावर और कोटपुत्री तेसल कदर मुख की रूप से बोली जाती है और जहां पर आहिरवाटी बोली चाहती है उस वो कौन सा सेतर है राठ सेतर है इसलिए आहिरवाटी बोली को और किस नाम से जाना जाता है इसे राठी बोली के नाम से भी जाना जाता है जो की एक मेवाती की उप बोली है और मेवाती मुक्य रुप से अलवर राशो हमीर राशो गरंद की रचना हमीर राशो गरंद की रचना जोद राज के द्वारा की गे थी किसके द्वारा जोद राज के द्वारा और ये गरंद हमीर राशो जोद राज के द्वारा अहिरवाटी अहिरवाटी बोली के दर लिखा गया था अगला किसन एत्यासिक दर्ष्टी से आहिरवाटी और किस नाम से भी जाने जाती है मेवाटी तो ये मेवाटी की तो उप बोली कौन आहिरवाटी बोली मेवाटी नहीं इसे राठी बोली के नाम से जाना जाता है इसका आइडेंस रोगा तीन नमर का अहिरवाटी बोली जो की राठ शेत्र में बोली जाती है इसलिए अहिरवाटी बोली को राठी बोली की संग्या दी जाती है जो कि मेवाती की एक उप बोली मानी जाती है और अहिरवाटी बोली मुख की रूप से कोटपूतली, बहरोड और मुणावर शेतर के अंदर बोली जाती है अगला क्यों से अहिरवाटी बोली राजस्तान के किस शेतर में बोली जाती है मारवाड, मेवाड, जुन्डाड या मेवाद सेतर मेवाद सेतर में आईरवाटी बोली बोली जाती है इसका राइडेन्स रोगा 4 नमर और ये मुक्ची रूप से कॉट्पुतली, बहरोड, जिल्ये के अंदर और मुंडावर तैसिल, अलवाड केंदर मुक्य रूप से बोली जाती हैं अगला क्युसन अलवार जिले के बहरोड और मुंडावर में कौन सी बोली बोली जाती हैं इसका राइडेंस रोगा आहिरवाटी बोली बोली जाती हैं और जिसका दूसरा नाम है इसे राठी बोली के नाम से भी जाना जाता है और रागडी बोली जो की दक्ष्मी राजस्तान के अदर बोली जाती है और रागडी बोली जो की मालवी बोली का एक उप बोली है और रागडी बोली मुक्य रूफ से मालवी वे मारवाडी से मिलकर बनी हुई है हाडोती बोली जो कि दक्षमी पूर्वी राजस्तान के अंदर बोली जाती है कोटा बूंदी बाराव है चालावाट सेतर में बोली जाती है बोली जाती हैं और डट की बोली मुक्रूप से बाड मेर वैबालोतरा जिल्यकंद्र बोली जाती हैं और ये मारवाडी की एक उबोली है और राजावाटी जो की एक धुनडाडी की उबोली हैं अगला आईरवाटी और मेवाटी बोलिया निवन में से किस शित किस वर्गी करण में आती हैं पच्छमी राजस्तानी उत्तर पूर्वी राजस्तानी मद्य पूर्वी राजस्तानी डक्षनी राजस्तानी इसका क्या राइडेंस रोगा उत्र पूर्वी राजस्तान के अंदर अहिर्वाटी वे मेवाती बोली बोली जाती है इसका राइडन्स रोगा दो नमर ये दी जिल्लो का नाम पुचे तो आपका अन्स रोगा अलवर वे भरतपुर्ष शेत्र में मुक्य रूप से मेवाती बोली बोली जाती है अगला कुछन खेराडी किस सेत्र में बोली है चूरू हन्वानगट, बूंदी सापुरा, बीकानेल, कोटा और जालवार इसका राइडेंस रोगा, सापुरा और बूंदी सेत्र के अंदर खेराडी बोली बोली जाती है जो कि एक मेवारी, मेवारी, डूंदाडी एवं हाडोती इन तीनों का मिस्रण है खेराडी बोली जो कि सापुरा बूंदी सेत्र में बोली जाती है जो कि मेवारी, डूंदाडी और हाडोती तीनों का मिस्रण माना जाता है पीछे हमने देखा था मालवी बोली मालवी बोली जो की डूंडाडी और मारवाडी का मिसरने मालवी बोली उसके बाद में हमने देखा था रागडी बोली रागडी बोली जो की मारवाडी प्लस मालवी का मिसरने मालवी का मिसरने और अभी हमने देखा खेराडी खेराडी जो की तीन भासा का मिसरन है एक मेवाडी, एक ढूंडाडी और एक हाडोती बोली इन तीनों का सब मिसरन कौन सी है खेराडी बोली जो बूंदी वैसा बुराश सेतर के अंदर मुख की रूप से बोली जाती है अगला क्यूसन खेराडी बोली जिस सेतर में आप प्रचली थे पहें तो इसका राइट एंसरों का बीलवाडा और टॉक शेतर कंदर यहनकि यह मुक्य रूप से बीलवाडा के आसपास बोली जाती है चाए टॉक से सीमा लगाता हो चाए बूदी से सीमा लगाता हो लेकिन इसका मुक्य केंदर बीलवाडा कंदर है बीलवाडा भै शापबुरा कंदर अगला क्यूसन राजस्तानी बासा दिवस मनाया जाता है 21 जनवरी को 30 मार्च को 21 मार्च को 21 फरवरी को इसका राइडेंस रोगा 21 फरवरी को राजस्तानी बासा दिवस मनाया जाता है क्योंकि इस दिन विश्व मात्र बासा दिवस मनाया जाता है इसका राइडेंस रोगा चार नमबर अगला क्यूसन सुमेलित कीजिए जग्रोती, जो कि करोली शेत्र में बोली जाने वाली पासा है जो कि एक डूंडाडी की उप बोली है डाड़ी जो कि बाड़ मेर शेतर में बोली जाती है और ये मारवाडी की उप बोली है नाकरचोल जो कि टॉंक शेतर में बोली जाती है और ये डूंडाडी की उप बोली है दावडी बोली जो की उधेपुर्ष शेत्र में बोली जाती है और ये मेवाडी की बोली है तो इसका राइडेंस रुआ एक नमबर सुमिलित कीजिए वागडी बोली जो की हन्वानगट शेत्र में एक है बागडी जो की हन्वानगट में बोली जाती है एक है वागडी वो डुंगरपुर वे बांश्वाडा शेत्र में बोली जाती है एक केंदर वागडी बूचा दो इसका अंसर है हनमानगट जो की एक मारवाडी की बोली है जगरोदी करोली केंदर दावडी उदेपुर में और गोडवाडी सिरुई केंदर इसका राइडेंस रुआ तीन नमबर का अगला किशन राजस्तानी भासा की परदम फिलम थी तो इसका नाम है नजराना इसका राइडेंस रुआ चार नमबर अगला किशन मरू वाणी क्या है तो ये राजस्तानी भासा की मासिक पत्री का नाम है क्या मरू वाणी इसका राइडेंस रुआ चार नमबर का किशने राज रुपक की भूमिका में डिंगल को राजस्तानी भासा का तो वे पंडित रामकरण आश्रोप के द्वारा राज रुपक की भूमिका में डिंगल को राजस्तानी भासा का इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर यदि आपको क्लास सची लगी हो और दोस्तों साथ से जरूर करना थैंक यू आप सभी प्यारे दोस्तों का हार्दिक स्वागत वैबिनिंदर मैं आसा और उमीद कर रहा हूँ कि आप सभी स्वस्त होंगे मस्त होंगे निरंतर अपनी त्यारी के अंदर वैस्त होंगे आज हम राजस्तान का शाहित्यक विकास से समधित विगत परिक्षा में पुछे कई महत्पून क्योष्णों पर डिसकुसन करेंगी आज का हमारा पहला क्योष्ण हमीर राशो एवं हमीर काविय के रचना का है सारंग देव, सारंग धर, मुरारीदान, गिर्द राश्या इसका राइडेंस रोगा सारंग धर के दौरा हमीर राशो गरंद की रचना की गिती हमीर राशो जो की संस्कर्थ भासा में लिखा गया था कौन सी भासा संस्कर्थ भासा के अंदर सारंग धर के द्वारा हमीर राशो गरंट की रचना की गिती हमीर राशो गरंट में रन्थंबोर के राजा हमीर के मुश्लिम सासक अलाउदीन खिलजी के बीच में युद का वणन मिलता है तो हमीर राशो, रन्थमबोर के राजा हमीर देव और मुश्लिम सासक अलाउदीन खिलजी के बीच के युद कावणन कौन से ग्रंध में मिलता है तो हमीर राशो में मिलता है जिसके लेकर सारंगर है जो की संसकृत बासमें लिखा गया है और यह 24 सदापतिके अंदर लेका लिए बता तो कि एक हमीर राशो अठारवी सिधाप्ति के अंदर लेखा गया था और उसके लेखक है जोद राज उसके लेखक है जोद राज तो इसका राइडेंस रुआ दू नमर का इसके लबा गिर्दर आश्या के द्वारा संगत राशो लिखा गया था संगत राशो किसके दोरा लिखा गया था गिर्धर आश्या के दोरा लिखा गया था और ये गिर्धर आश्या मेवाड के निवासी थी और माराना परताप के छोटे भाई सकती सिंग का वर्नर मिलता है इस संगत राशो में आपकी जानकर लिए बता दूँ कि हमीर राशो जो सारंग दर इसके लेकर है इसके लावा एक 18 सतापतिक अंदर लिखा गया हमीर राशो जिसके लेकर जोद राश है एक हमीर हट है क्या है हमीर हट और हमीर हट के लेकर कोन है चंदर शेकर है कोन है चंदर शेकर है और एक हमीर रायन है और इसके लेकर वांडव व्यास है इसके लेकर वांडव व्यास है इसके लबाँ एक हमीर महा कावी है और हमीर महा कावी के लेकर नहन चंदर सूरी है हमीर महा कावी के लेकर कोने नहन चंदर सूरी है और एक हमीर मद मर्दन जिसके लेकर जैसिंग सूरी है हमीर मद मर्दन जिसके लेकर जैसिंग सूरी है अगला किसन हमीर राशो किस भासा का गरंथ है अब कौन सी भासा का गरंथ है हमीर राशो यह संस्कृत भासा का गरंथ है और जिसके लेकर सारंगर है और जिसके अंदर रनथंबोर के राजा हमीर पे मुश्लिम सासक अलवदीन किलजी के बीच में यूद का वनन मिलता है तो इसका राइडेंस रुआ चार नमर का अगला क्यूसन गिर्दर आश्या द्वारा लिखे डिंगल भाशा का ग्रंथ है खुमान राशो तो खुमान राशो किसके द्वारा लेखा कहता है तो खुमान राशो दलपत विजे के द्वारा लेखा कहता है खुमान राशो के रचनकार कोन है दलपत विजे है जो कि पिंगल काविय शेली में लेखा कहता जिसमें मेवाड के गुईलवंशी राजाओ का वर्णन मिलता है जो बपा रावन से लेकर मेवाड के राजा राज सिंग की बीच का इत्यास मिलता है तो ये दो आकमान राशो और हमीर राशो जो की सारंगदर के द्वारा और जोद राज के द्वारा लिखा कहता और संगत राशों लिखा गए था गिर्धर आश्या के द्वरा जो कि डिंगल भासा में लिखा गए था और इस संगत राशों में माराना परताप के छोटे भाई सक्ति सिंग का चरित्र का वर्णन मिलता है किसमें संगत राशों में जिसके लेकर गिर्धर आश्या माने जाते इसका राई रेंस रूआ चार नमर का, अगला क County, संगत राशो के लेकख है, जो द्राज, जो द्राज किसके हैं, हमीर राशो के, जो कौन सी सतापती में लेखा गए था, 28 सदी के अदर लेखा गए था, नर्पती नाले के द्वारा कौन सी रचना की गेती नर्पती नाले के द्वारा बिसल्देव राशो की रचना की गेती बिसल्देव राशो के रचना कार कौन है नर्पती नाले है और जो की सांबर के राजा बिसल्देव और उसकी रानी राजमती की बीच में प्रेम कथा गरंथे इसका लगा दलपत वीजे के द्वारा कौन सा गरंथ लेखा गए था खुमान रासो दलपत वीजे के द्वारा लेखा गए था और संगत रासो किस के द्वारा गेजर आश्या के द्वारा लेखा गए था तो इसका राइडेंस रुआ चार नमबर का अगला क्यूशन खुमान राशों के रचनाकार कौन थे? खुमान राशों कौन थे? दलपत विजे थे इसका राइडेंस रोगा दो नमबर का अगला क्यूसन मेवार में गुहिल वन्शे राणाओ की वन्सावली किस राशों में मिन्ती है? जस्वंद राशों, हमीर राशों, विजेपाग राशों या खुमान राशों तो खुमान राशों के अंदर मेवार के गुहिल वन्शे राजाओ की वन्सावली के वन्सावली के पारे में वन्नन मिलता है और इसमें मेवार की राणा सुरी राजा बपा रावल से लेकर राज सिंग के मत्य का इत्यास मिलता है और खुमान राजो के रचनागार दलपत विजे हैं जो की पिंगल कावी शेली में लिखा गया ये भी याद रगना पिंगल कावी शेली में लिखा गया ग्रंट है और विजेपाल राशो किस के द्वारा लिखा गया था ये नल सिंग के द्वारा लिखा गया था विजेपाल राशो नल सिंग के द्वारा लिखा गया था और हमीर राशो सारंगधर वैजोद राज के द्वारा लिखा गया था अगला क्यूसन कायम खान राशों के रच्चेता थे तो कायम खान राशों के रच्चेता जान कवी थे इसका राइडन सुरूगा दो नम्बर गा अगला क्यूसन निमलिक में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है पहला नर्बती नाले बिसल देव राशों की रच्चना की थी बिसल देव राज़ों की रचनाकार कोने नर्वती नाले हैं और इसमें सामर के राज़ा बिसल देव और उसकी रानी राजमती की बीच में प्रेम कताव पर आदा रही थे गिर्दर आश्या दोरा संगत राज़ों लिखा गया था बिल्कुल सही हैं दोलत विज़े या दलपत विज़े के दोरा कुमान राज़ों लिखा गया था बिल्कुल सही हैं और कायम खान राज़ों किस के दोरा लिखा गया था तो कभी जान के दोरा ये लिखा गया था कायम खान राज़ों इसका राइडेंस रुआ कौन सा साई सुमलीत नहीं है इसका राइडेंस रुआ चार नमबर अगला किस राशो शायतिये में अलवर की स्तापना का विवरण है अलवर की स्तापना का विवरण परताब राशो के अंदर मिलता है इसका राइडेंस रुआ का दो नमबर परताब जीवन है किसके रचनकार है परताब राशो के जिसमें अलवर की इस्तापना का विवरण मिलता है इसका राइडें सुरुआ दो नमबर का और ये दिपूछे की मानचितर राशो या मानचरितर राशो है जिसके रचनकार को ने कवी नरोतम है और पूचे की रतन राशो किसके द्वारा लिखा गया था पाफगान सुरुगा कूम करण के द्वारा रतन राशो लिखा गया था और मानचितर राशो किसके द्वारा कवी नरोतम के द्वारा लिखा गया था अगला क्यूशन राजस्तानी शायतिये में रिया सतोकोय सासकों ने अपने प्राक्रम विजियो तथा अन्य महत्मुन कारियों के इत्यास का लेखा जो का अपने इत्यास कारों से लिखवा कर संजोया है इस लेखा जो कहा जाता है इसे क्या का जाता है इसे क्या का जाता है जैसे मुनोत नेहंडसी के द्वरा नेहंडसी क्याद की रचना की गए थी बांकी दास के द्वरा बांकी दास की क्याद की रचना की गए थी तो इस क्याद के अंदर उस समय की रावाडरा प्रावेगनेरी विगत ग्रंत लिखा गया तो इसका राइडन्स रोगा दोर नमर मुनोत नेंडशी के द्वरा मारवाडरा प्रावेगने विगत को जिसे गाउं की ख्याद का जाता है जिसे राजस्तान का गजेडियर का जाता है किसे मारवाड रे प्रावेगने विगत को राजस्तान का गजेडियर का जाता है अगर पुझे कि मारवाड का गजेडियर किसे का जाता है तो मारवाड का गजेडियर और ये मारवाड्रे प्रावेगनी विगत जो जोद्पूर के राजा जस्वन सिंग के समय लिखी गई अर्थार मुनोप नेहनसी जोद्पूर के राजा जस्वन सिंग फेष्ट के दरवारी कभी थे इनहीं के द्वारा लिखे की थे मारवाड्रे प्रावेणनी विगत को जिसे जनकंडना का अग्रज का जाता है जनकंडना का अग्रज का जाता है और आपकी जानकार लिए बता दूँ कि मारवाड्रे प्रावेणनी विगत के अंदर साथ प्रकार के प्रग्णों का उलेग मिलता है जिसमें जोद्पूर प्रग्णा, सोजत, फलोदी, जेतारण, सिवना, मेटा और कोकरण इन साथ प्रग्णों का उलेग मिलता है मारवाड रे प्रावेल मेरी विगत गेंतर तो इसका राइडेंस रोगा दोन नमर का और मुंसी देवी परशाद के द्वारा मुनौत नहिंड सी को राज पुताने का अभूल फजल का था किस के द्वारा का गए था? मुंसी देवी परशाद के द्वारा किस को का गए था? मुनौत नहिंड सी को का गए था? क्या का गए था? राज पुताने का अभूल फजल की संग्या दी गई थी और डियालि दाजजी के दोरा डियालि दाजी की क्याद की रजना की गेवी जो विकनेर के राठोडों का इत्यास की जानगारी देती है और ये विकनेयर के राजा रतन सिंग के दरबारी थे विकनेयर के राजा रतन सिंग के दरबारी कभी थे कौन दयालदास और जिसके दवरा दयालदास की क्याद यहां जिसे विकनेयर के राठोडो की क्याद के नाम से जाना जाता है जो क्याद में सबसे नविंतम क्याद मानी जाती है अगला क्यूसन राजस्तान की सबसे प्राचीन ख्याद है मुनोत नैंडशी की क्याद राजस्तान में सबसे प्राचीन ख्याद मानी जाती है और यह जोदपुर के राजा जस्वन सिंग फैस्ट के समय लिखी गई थी मुनोत नैंडशी की क्याद इसमें राजपुत के कुल 36 साखाओं का उलेख मिलता हैं और यह राजस्तानी भासा में लिखी गई है इसका राइट है रहा है एक नमबर का और बांकिदास की ख्याद जो बांकिदास के द्वारा लिखी गई थी और यह बांकिदास जोधपुर के राजा मांज सिंग के दरबारी ती जोधपु कौन से ख्याद में मिलता है पापदा राई रेंस रोगा बांकी दास की ख्याद के अंदर जोदपूर की जेपूर की इस्तावना तीति का उलेग मिलता है बांकी दास की ख्याद और बांकी दास की ख्याद के रचनागार बांकी दास के दोरा लिखी की थी और ये जोदपूर जिसे राजस्तान का गजेटियर का जाता है और ये मुनाद नैंडसी के द्वारा लिखी गई ती और जोदपुर के राजा जसुन सीमफेश्ट के दरवारी कवित्य कौन मुनाद नैंडसी जिसमें साथ परकार के परग्णों का उलेक मिलता है नैंडसीरी क्यात किस बासा में लिखी गई राजस्तानी डुंडाडी संसکर्टियाँ फारसी इसका राइडेंस रोगा जिसे मारवार का गजेटियर के नाम से जाना जाता है नैंडसी के ख 24 वासा में सब से प्राचिन ख्यात मानी जाती है जो कि राजस्तानी बासा में कि गई थी इसका राइडेंस रुआ एक नंबर का अगला क्यूशन मुंसी देवी परशाद ने किसको राजस्तान का अबूल फजल की संग्या दी तो मुंसी देवी परशाद के द्वारा राजस्तान का अबूल फजल की संग्या दी गई थी और मुंसी देवी परशाद के कहा के रहने वाले थे तो ये जैपुर के रहने वाले थे इनहीं के द्वारा मुनोत नैंडशी को राजस्तान का अबूल फजल की संग्या दी गई थी इसका राइड है शुरूगा एक नम्बर का और आपकी जानकर लिए बता दूँ कि सूरिमल मिस्रन जो की बूंदी के राजिक के द्वारा की गे थी कनैलाल सेडिया जिनके द्वारा धर्ती द्वारा दी जमीन लो धनीकुण और लील टांस आधी ग्रंतु की रचना कनैलाल सेडिया के द्वारा की गे थी और विजेदान दत्ता जिसके द्वारा बातारी फुलवारी और अलेकु हिडलर जैसी आधी ग जोद्पूर या जयबपूर इसका राइडेंस रोगा जोद्पूर के राजा जस्वन सिंग फेष्ट के दरवारी कवी ते कौन उन्होत नैंडसी जिसे मुंसी देवी परशाद के द्वारा राजस्तान का अभूल फजल की संग्यादी के थी और जिसके द्वारा मारवाड र प्रावेगनेरी विगत और नैंडसी की ख्याद की रचना की गे थी उन्होत नैंडसी के द्वारा इसका राइडेंस रोगा दो नंबर का अगला क्यूसर बिकानेर के राठोडोरी ख्याद के लेकक थे द्यालदास इसका राइडेंस रोगा बिकानेर के राठोडोरी ख्या की रचना की गे थी जो ख्यात में सबसे नौइंतम ख्यात मानी जाती है और इस देयालदास की ख्यात के अंदर उस समय के विका नेर की इत्यास की जानकरी मलती है जिसमें विकानेर की संसाफ़क राव विका से लेकर विकानेर के सासत सरदार सिंग तक का इत्यास मिलता है और उस समय की विकानेर की सामाजिक, सांसकर्तिक, राजनेतिक, धार्मिक इस्ततिक के बारे में जान करें प्राप्त होती किसमें द्यालदास की ख्याद जिसे विकानेर के राठोडो की ख्याद के नाम से जाना ज आ सकते तो वै विकनेर के राजा रतन सिंग के दरबारी कभी थे और रतन सिंग के आदेश के द्वारा ही डियागदास की ख्याद की रचना की गई थी जिसे विकनेर के राठोडो की ख्याद के नाम से जाना जाता है जो ख्याद में सबसे नमींतम ख्याद मानी जाती है और द्याल्दास की ख्यात है राजस्तान के किस राजी का इत्यास है इसका राइडास की ख्यात के अंदर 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 लेकन में कौन सी क्याद अती लाबडाएक है इसका राइडेंस रुगा द्याल दास की क्याद जो बीकलेर के इतियास के बारे में जानकरी प्राप्ट करती है इसका राइडेंस रुगा तीन नुबर से लेकर जोदपुर के राजा जस्वन सिंग फेष्ट तक का इतियास मिलता है और मुणियारारी क्याद जिसे राठोडो की क्याद के नाम से जाना जाता है जो की जस्वन सिंग सिंग फेश्ट के काल के अंदर लिखी गए थी वांकी दास की ख्याद के अंदर जैपुर और जोधपूर की इस्तापना तेथि का उल्लेग उलता है और बांकी दास के द्वारा एक और ग्रंट की रचना की गई थी आयो अंग्रेज मुगल ड्रे उपर ग्रंट की रचना बांकी दास के द्वारा की गई थी अगला क्यूसन आयो अंग्रेज मुगल ड्रे उपर गीत किस के द्वारा रचित हैं तो इसका Rīdens रोगा बाकी दास के दौरा और बाकी दास जोधपूर के राजा मान सिंग फेश्ट के दरबारी कवी थी इसका Rīdens रोगा तीन नमबर अगला क्यूसन कवी राजा बाकी दास किस सासक दोरा सरक्षित राज कवी थी तो वे जोदपूर के राजा मान सिंग के दरवारी कवी थे इसका राइडेंस रोगा दो नमबर का अगला क्यूसन निमर में से कौन जोदपूर एवं जोदपूर की इस्ताबना तिती बताता है डियाल दास की क्यात इसमें तो बिकानेर के इतियास की जानकरी मिलती है बांकिदास की क्यात में जैपूर और जोदपूर की इस्ताबना तिती का उलेग मिलता है जो की जोदपूर के राजा मान सिंग फेश्ट के दरवारी कवी थे और इनहीं के द्वारा एक और ग्रेंट की रचनागी गी थी आयो अंग्रेज मुगल रे उपर और नैंसी की क्यात क्यात में सबसे प्राचिन ख्यात मानी जाती है और जिसे मारवार का गजेटीयर का जाता है और एक लिंग की शिला लेक है एक लिंग महमात्य कान या व्याष के द्वारा लिखा गए था अगला किसन मुझीआर्डी क्यात का विश्य है तो इसे के अंदर मारवार के राठ़ोडो के बारे में जानकर एपराक्त होती है मुझीआर्डी क्यात जिसे राठोडो की क्याद के नाम से जाना जाता है जिसे राठोडो की क्याद के नाम से जाना जाता है किसको मुंडियारी क्याद को और मारवाड में राठोड राज्जी के संस्ता वक राव सियां से लेकर जोद्पुर के राजा जस्वन सींग फेश्ट तक का इत्यास मनता है किसमे मुंडियारारी क्याद के अंदर जिसे राठोडो की क्याद के नाम से जाना जाता है और ये जस्वन सींग फेश्ट के कार के अंदर लिखी गई है कौन सी मुंडियारारी क्याद इसका राइटेंस रोगा मारवाड की राठोडों के बारे में जानकर रिप्राप्त होती हैं इसका राइटेंस रोगा चाल नम्बर का आज का पहला क्युसन किसका लेकक? वीरवान था राज रूपक के लेकक वीरवान है जोदपुर के राजा अबे सिंग के दरवारी को ने वीरवाने इसके दोरा राज रूपक पुस्तक की रचना की गी थी अगर बुचे की राज रतना करन किसके दोरा की गी थी राज रतना करन सदा सिव बठ के दोरा राज रतना करन कुस्तक की रचना की गी अगर पुचे की राज वललव पुस्तक की रचना किशना की थी तो मंडन के द्वारा राज वललव पुस्तक की रचना की थी तो ये करनी दान के दोरा सूरज परकास पुस्तर की रचना की गई है और ये जो भी मैं आपको जानकर ही बता रहा हूँ ये किसी ने किसी एक्जाम के अंदर पूची हुई है इसके लवा वंस वासकर के लेकर बूंदी की राजी के कवी सूर्य मले मिस्रन के दोरा वंस वासकर पुस्तर की रचना की थी और ये डिंगल साइतिक सेली में लिखा गया ग्रन्थ है और इस वंस वासकर को पुरण किसके दोरा किया गया था तो सूर्यमल मिस्रन के दत्तक पुत्र यनकी गोद लियावा पुत्र मुरारीदान मुरारीदान के द्वारा इस वंस वासकर को पुरण किया गएगा सूर्यमल मिस्रन की अन्य पुस्तकों की बात करे तो वीर सत्सई पुस्तर की रजना सूरिमल मिसरन के दवरा इसक अलबा राम रज्याट वंस भासकर और बलवंस विलास दातू रूपावली और संद मयूक आधी गरंत्यों की रजना सूरिमल मिसरन के दवरा की गई थी अगला किसन राज विलास की रचना किसने लिगी थी तो राज विलास किसके दौरा लिगी थी मान कवी के दौरा राज विलास पुस्तक की रचना की गई थी हेम कवी के दौरा किसकी रचना की थी तो हेम कवी के दौरा गुण भाष्ये गुण भाश्ये लिखा गया था गुण भाश्ये हेम कवी के द्वारा लिखा गया था अगर पुचेगी गुण रूपक किसके द्वारा लिखा गया ये भी परशन पुचावा है गुण रूपक गुण रूपक तो गुण रूपक कैसे हो दास केसवदास के द्वारा गुण रूपक और हेम कवी के द्वारा गुण बाश्य लिखा गया था और कवी राजा श्यामलदास के द्वारा क्या लेखा गए था वीर विनोद कवी राजा श्यामलदास के द्वारा वीर विनोद लेखा गए था और सूरिमल मिश्रन जिसे राजस्तान के अंदर जन जागरण का कारी किया था कॉल सूरिमल मिश्रन और सूरिमल मिश्रन जो अठ फाटका जंजाल नामक नातक के लहकक सुखर बरत्या चार नमर सुखर बरत्या के दौरा फाटका जंजाल और इसका अलबा बुड़ापे की सगई गरंद की रचना की गये थी इसके लावा राजस्तानी वासा का पर्थम नाटक जिसका नाम है केसर विलास, केसर विलास जो राजस्तानी वासा का पर्थम नाटक है जो की सिव चंद्र परत्या के द्वरा लिखा गया था और राजस्तानी वासा का पर्थम उपनियास जिसका नाम है कनक सुंदरी, कनक सु केसर विलास ये भी सिव चंद्र परतिया के द्वारा लिखा गया है इसका राइटेंस रुआ चार नमबर का और इसके लाबा ये एक्ष्टा जानकरी भी आप याद रगना आने वाले एक्जाम के दर सीडी सीडी पूछी जाएगी अगला क्यूशन राजस्तानी हिंदी संसित सबतकोस के संपातक है तो पदम स्री सीता राम लालस इसका राइटेंस रोगा सीता राम लालस जिनका जनम बाढ़ मेर महा था और इनकी करम भूमी जोदपूर्थी सीता राम लालस के द्वारा राजस्तानी भासा का सबसे बड़ा सबतकोस जिसमें दो लाग सबत है उसको त्यार के था इन्होंने राजस्तानी व्याकरण नामक ग्रंद की रचना की थी इनी के द्वारा सीता राम लालस के द्वारा राजस्तानी व्याकरण नामक ग्रंद की रचना की थी सीता राम लालस को इन साइक्लोपीडिया बिरटीनिका के द्वारा सीता राम लालस को राजस्तानी जुबा की मसाल की संग्या दी सीता राम लालस को 1997 कंद्र बार सरकार के द्वारा पदम स्री अवार्ड से नवाजय गया था तो इसका राइडन सुरुआ एक नमबर अगला क्यूसन सीता राम लालस का सेत्र रहें तो सीता राम लालस का सेत्र राजस्तानी भासा और कोस रचना से हैं सीताराम लालस के द्वारा राजस्तानी बासा का सबसे बड़ा सबत को स्तियार किया था लगबग दो लाख सब्दों का पंडा है और इनी के द्वारा राजस्तानी व्याक्रन नामक गरंद की रचनागी के थी और इन साइक्लोपीडिया बिर्टे निका के द्वारा सीताराम लालस का जिन का जनम बाड में रहा था लेकिन इनकी करम भूमी जोदपुर रही थी। अगला क्युशन राजस्तानी सबदकोस का निर्मान किया था। इसका राइडेंस रोगा सीतराम लालस के द्वारा राजस्तानी सबदकोस तैयार किया गया था। जिसमें लगबख दो लाख सब्दों का बंडार था। बांकिदास जोदपुर के राजा मान सिंग के दरबारी कवी जिनके द्वारा बांकिदासरी क्याद की रचना की थी। जिसमें जोदपुर जेपुर की इस्तावनातिति का उलेग मिलता है। बांकी दाश के दौरा आयो अंग्रेज मुगल के उपर उस क्रंत की भी रचना मांकी दाश के दौरा की गई ठी अगला क्यूसन पर्तियुराज विजे का लेकक कौन है तो पर्तियुराज विजे जो की जयानक बट के द्वारा लिखा गयता पर्तियुराज विजे किसके द्वारा लिखा गयता जयानक बट के द्वारा पर्तियुराज विजे लिखा गयता अगर पूचे कि कौन सी भासा में लिखा गया त जो कि पर्थिराज चोवान तर्तिय के पिता सोमेश्वर और पर्थिराज चोवान के दर्बार कभी थे और पर्तिराज विजे का लेकक कौन है तो पर्तिराज विजे के लेकक जैनक बठ है जैनक बठ के दोरा संस्क्रत बासा में पर्तिराज विजे लिखा गया था पर्तिराज विजे के अंदर पर्तिराज चोहान के उपलब्दियों के बारे में वर्णन मिलता है इसमें पर्थिराज चौहान के पिता सोमेशुर के बारे में जानकरी मिलती है सोमेशुर के बारे में भी जानकरी मिलती है इसका राइडेंस दुरुआ तीन नमबर का और कौन सी बासा में लिगा? संसकर्थ बासा में लिगा गया ये भी याद रखना और चंदरबर्धाई के द्वारा पर्थुराज राशोन के लिगा गए है और नहन चंदरशूरी के द्वारा कौनसे ग्रंद की रचना की गए थी हमीर महा काविय हमीर महा काविय की रचना नहन चंद्र सूरी के द्वारा की गई थी अगला किसन निमल लिकिन में से कौन सा शोमल स्वर के इत्यास का सुरोत है नहन सीरी क्यात नहन सीरी क्यात जो की जोदपुर के इत्यास के बारे में जानकरी मिलती है जो मुनोद नेहंड सी के द्वारा लिखे गए थी जो जोद्पुर्गे राजा जस्वन सींग फेंश्ट के दर्बारी थी जो क्यात में सबसे प्राचेन क्यात माने जाती है नेहंड सी दी क्यात तो इसका राइडेंस रोगा पर्थिराज विजे के अंदर जानकरी मिलती किसकी शोमेश्वर के इत्यास की जानकरी मिलती है जो जैनक बटके द्वारा लिखा गया था और संस्कर्थ वासा में लिखा गया इसका राइडेंस रोगा तिन नमबर अगला क्योसन राजस्तान इत्यास का निमन में से कौन सा साइटिक स्रोत संस्कर्ट में रची थे तो संस्कर्ट में कौन सा लिखा गए था पर्थिराज विजे लिखा गए था राज रूपक के लिखा कौन है तो राज रूपक वीर भान के द्वारा लिखा गए था और कोल्य माला गरंद की रचना उद्योतन सूरी के द्वारा कोल्य माला गरंद की रचना की गे थी और उद्योतन सूरी जालोर के गुजर प्रत्यारवन्स के राजा वत्स राज के दरबारी कवी थी और इस कुवल्य माला ग्रंद के अंदर बात की कुल 18 शेत्री वासा का उलेख है जिसमें से राजस्तान की एक मात्र मरू भाशा का उलेख है तो इसका राइटेंस रुवा साइटी कौन से लिखा गया पर्थिराज विजे अगला क्यूशन सही सुमलेता नहीं है वंस बासकर सूरिमल मिस्तरन के द्वारा लिखा गया था बिल्कुल सही है और वंस बासकर डिंगल काविय सेली में लिखा गया था वंस बासकर को पुरण किस के द्वारा किया गया था सूरिमल मिस्तरन के दत्तक पुत्तर यानकी गोद लियावा पुत् वन्स वासकर को पुरण किया गया था दूसरा उप्सन इसका मदब पहला कतन तो सही है पर्थिराज विजे चंद्र बर्दाई द्वारा लिखा गया था ये इसका सही एंस रोगा क्योंकि पर्थिराज विजे जैनक बठ के द्वारा संसकर्थ वासा कतर लिखा गया था तो इ इसमें बार्द की 18 शेत्री वार्षा का उलेग हैं, जिसमें से राजस्तान की एक मातर वासा मरुपार्षा का उलेग मिलता हैं हमीर महा काविया नहन चंदर सूरी तो इसका राइड है शुरुआ दो नमबर का अगला क्योशन जैनक ने कौन सी कर्ती की रचना की गिए तो जैनक भड़ के दौरा पर्थिराज विजे की रचना की गिए थी संस्कर्द बासम है इसका रायड है शुरुआ एक नमर का पर्तिराज रासो किस के द्वारा लेखा गया था चंदर बर्दाई के द्वारा पर्तिराज रासो की रचना की के थी और हमीर रासो की रचना सारंग धर के द्वारा की की थी हमीर रासो दो पुस्तक है एक हमीर रासो जो की 24 सताप्ति के आसपास लिखे गे थी जो की जिसके लेकर सारंग तर है जिसमें रंथंबोर के सासक हमीर रेख चोहान और दिल्ली के सुल्तान अलाउदिन खिलजी के बीच में यूद का वणन मिलता है एक हमीर रासो जो की 18 सताप्ति में लिखा गया था जिसके लेकर जोद राज है जिसके लेकर जोद राज है और एक हमीर हट किसके दोरा लिखा गया था हमीर हट चंदर शेकर के दोरा लिखा गया था हमीर हट किसके दोरा लिखा गया था चंदर शेकर के दोरा हमीर हट लिखा गया था अगला ग्युसन बुद्धी विलास ग्रंद के लेकक हैं तो बुद्धी विलास ग्रंद के लेकक बक्त रामशा है इसका राइडन सुरोगा दो नुमर बक्त रामशा के द्वारा बुद्धी विलास ग्रंद की रचना की कि थी और कवी नरोतम के द्वारा मान चरितर राशुक की रचना कवी नरोतम के द्वारा की गी थी बांकी दास जोत्वूर के राजा मान सिंग के दरबारी कवी जिसके द्वारा बांकी दास की ख्यात की रचना की गी थी आयो अंग्रेज मुबल रे उपर ग्रंद की रचना बांकी दास के द्वारा की गिती अगला क्यूशन परबंदन चिंतामणी का लेकर था तो परबंदन चिंतामणी के लेकर जेन आचारी है मेरुतूंग है मेरु तुंग के द्वारा प्रबंदन चिंतामनी गरंद की रचना की किती और यह कैसा गरंद हैं तो यह एक जैन साहिती हैं और यह कितने भागों में यह कितने खंड है तो आप दान सुरूगा इसे यह पांच भागों में विबक्त हैं यह पांच भागों के अंदर विबक् और ये कितने भागों में विवक्त हैं तो ये पांच भागों के अंदर विवक्त हैं इसके लगा उद्योतन सूरी के द्वारा कोल्य माला गरंद की रचना की की थी नैन चंदर सूरी के द्वारा हमीर महाकावी की रचना की की थी और दलपत विजे के द्वारा खुमान राश तो आपको चारो ओप्सनों के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए क्योंकि आने वाले एक्जाम के अंदर इन ओप्सन में से आपके क्यूशन बना कर आपसे पूचे जा सकते हैं अगला क्यूशन वेली कृष्ण रुखमणी किस बासा का ग्रंथ है? वेली कृष्ण रुखमणी की वचनी का जोकी उत्र मारवाड़ी ग्रंथ हैं इसके लेकर पर्तिराज राठोर हैं पर्तिराज राठोर जिनका जनम 1606 इस्वी में बिकानेर में हुआ था विकानेर के राजा कल्यान मल के पुतर थे और विकानेर के शासक राए सिंग के छोटे भाई थी पर्तिराज राठोर अकबर के दरवारी कवी थी इनको संस्कर्थ भासा का डिंगल साइटिक सेलिका और यूद गला के अंदर परमुख ग्याता थी इन्हें साइटिक जगत में पर्थिराज राठोर को पितल के नाम से जाना जाता है इन्हें साइटिक जगत में पितल के नाम से जाना जाता है पर्तिवराज राठोड जिने L.P. Tessitory जो उधिना सेर इटली के रहने वाले थे L.P. Tessitory के द्वारा पर्तिवराज राठोड को डिंगल का हेरोष का तो परसन पूचा जाएगा कि डिंगल का हेरोष किस के द्वारा का गयता लपी टेस्टी टोरी के द्वारा का गयता किसको का गयता पर्तिराज राठोड को का गयता और वेली कृष्ण रुकमने थी वचनिका को दुर्षव आडा के द्वारा इसे वेद कितने होते हैं च्यार होते हैं तो इसे पांचवा वेद का पुरान कितने होते हैं अठार होते हैं तो इसे उन्नीसवा पुरान की संग्या दिखी कि ये पांचवा वेद हैं और उन्नीसवा पुरान हैं किस के द्वारा संग्या दिखी थी दुर्श्वा अड़ा के द्वारा दिखी थी कौन कि भागान खर्षानन क्रुक मोरी की विभा की कता के बाड़ा में जान करी प्राप्त होती है। और कर्णल जंस्टोड के द्वरां the क्रष्णन रुख मोरी वचनी का को फटने के बाद में कहा कि इनको पटने में 10 जार गोड़ों के समान बल प्राप्त होता है. और पर्थुराज राठोड के द्वारा और कौन-कौन सी पुस्तकों की रचना की गिती इनके द्वारा दसम, भागवत्रा, दुहा और इसके अलाबा गंगा लहरी गंगा लहरी पुस्तक की रचना पर्थुराज राठोड के द्वारा की गिती जिने साहितिक जगत में इसे पित्तर के नाम से जाना जाता है, साइटिक जगत में पित्तर का जाता है, जो कि वीक नेर के रहने वाले थे areag be・kaनेर के राजकुमरते जो कि i akbar के दर्बारी कवी थी और आपकी वेली कृष्ण रुकमनेरी के लेकक थे तो इसके लेकक पर्थुराज राठोड है इसका राइडेंस रोगा एक नमबर का अगला ग्यूशन पितल द्वारा डिंगल भासा में लिखे गई ग्रंथ पितल कोल पर्थुराज राठोड जिसे साइटिक जगत में पितल के नाम से जाना जाता है इनके द्वारा एक गंगा लेरी लिके गई थी और एक वेली कृष्ण रुकमनेरी वचनी का नामक पुस्तक की रचना की गई थी और इसके लावा दसम भागवत्रा दुआ नामक ग्रंथ की रचना भी पर्थुराज राठोड के द्वारा की गई थी अगला क्यूशन वेली कृष्ण रुकमनेरी रचिता कि सासक के दर्बारी कवी थे तो ये अकबर के दर्बारी कवी थे कौन पर्थुराज राठोड जिसे साहितिक जगत में पित्थल के नाम से जाना जाता है अगला क्यूशन अचल दास खीन वचनिका से कहां का इतियास मुक्ती रूप से यात होता है अचल दास खीन वचनिका से हमें गागरोन के पारे में जानकरी पराप्त होती है यहां कि गागरोन का इत्यास की जानकरी प्राप्ट होती है और इसके लेकर कोने? तो सिवधास गाडन के दौरा अचलदास, खिंचीरी, वचनी का नामत पुस्तक की रचना की केती जिसमें गागरोन के इत्यास के बारे में जानकरी मिलती है इसका राइटेंस रोगा चार नमर का अगला क्यूसन वीर सचसे बलवंत विलास राम रजजाट के लेकक है कवी राजा श्यामलदास के द्वारा वीर विनोध उस्तकी रचना की की थी सूरिमल मिस्रन के द्वारा वीर सचसे बल्वंत विलास राम रजाट वंस वासकर दातू रूपावली सती राशो और संद मयूक नामक फुस्त की रचना सूरिमल मिसरण के द्वरा की गिती सूरिमल मिसरण जिनका जनम 1815 एश्वी के अंदर हुआ था बूंदी के हरणा गाओं में हो था बूंदी का हरणा गाओं के अंदर 1815 एश्वी में सूरिमल मिसरण का जनम हुआ था सूर्यमल मिस्रण के द्वरा लिखी गई वन्स पासकर जिसको पुरण उसके दत्यक पुत्र यनकी गोद लियवा पुत्र मुरारीदान के द्वरा वन्स पासकर पुस्तक को पुरण किया गय था वीर सत्सई पुस्तक के अंदर 1807 की क्रांती के समय आँखो देखा वर्णन सूर्यमल मिस्रण के द्वरा किया गय था और इसके अलबा सती राशो दातू रूपावली राम रजाट बलवंत विलास और संद मयूक जैसी पुस्तकों की रचनकी और आपकी जानकरे लिए बता दू की राम रजाट नामत पुस्तक सूर्यमल मिस्रण ने बारा वर्ष की उमर में पर्थम पुस्तक लिखी थी और अगर पुचे की सूरी मल मिस्रण के द्वारा लिखी गई उसते के कौन सी भासा में तो आप का अंसरोगा अधिकांस पूरी हाड़ोती भासा में लिखी गई थी इसलिए सूरी मल मिस्रण को वीर रश्वतार की संग्या दी जाती है इतनी जानकर आपको सूरी मल मिस्रण क के द्वारा प्राचिन भारतिय लीपी माला गरंद की रचना की गई थी अगला क्योशन वंस वासकर का लेखन कारिय निमलिकित में से कांग के सासको के आदेश पर किया गए था तो वे बूंदी के सासको के आदेश पर वंस वासकर नामक पुस्तक की रचना सूरिमल मिस्रन के लिखे थी और उनकी मर्तियों के बाद में उनका गोध लिवा पुत्र एनके उनके दत्तक पुत्र मुरा लिदान के द्वारा वंस वासकर पुस्तक को पुरण किया था वंस वासकर पुस्तक जो डिंगल साइटिक सेली में लिखे गए थी और भासा हाडोती थी वासा कौन सी और शाहीटिक सेली कुहन्से थी डिंगुल पच्छोंई राजस्तान की sitex Stelle है उसके अंदर लिखे किह थी और इसके लेकर कॉनदे शूरिमल मिस्तरण जिसमें बूद यहाशक यह पिए सब्सक्राम समय क्ला के शूरिमल मिस्तरण की रचनाँ में कौन्सी बोली प्रियुक्त हुई है तो इसका राइटेंस रोगा हाड़ोती बोली इसके अंदर प्रियुक्त हुई है इसका राइटेंस रोगा तीन नमबर का अगला क्यूशन महा कवी सूरिमल मिस्तरण के बारे में निवन में से कौन सा कतन गलत है पहला वंस बासकर इनका परशित महा कावी है बिल्कुल सही है इन्होंने बूंदी के इत्यास का वनन मिलता है महा कवी सूरिमल मिस्तरन के बारे में निमन में से कौन सा कतन गलत है अब गलत कतन को चांडना है पहला वंस बासकर इनका परशित मा काविय है बिल्कुल सही है इन्होंने बूंदी के इत्यास का वर्णन किया है बिल्कुल सही है इनकी कविताओं से बाधूर की भावना उदे होती है बिल्कुल सही है क्योंकि सूरिमल मिस्तरन के द्वरा 1857 की क्रांति को आंको देखा वीर ससई नामक पुस्तक कंदर किया गए था यहनकी तीसरा कतन भी सही है और वे मेवार के निवासी थी यह गलत है वे बूंदी के निवासी थी यहनकी हाडोती शेतर के निवासी थी यहनकी बूंदी के अंदर 1815 इस्वी के अंदर सूरिमल मिंसरन का जनम हुआ था और हरना गाम हरना गाम पुंदी कंदरिन का जन्म हो था और पुंदी के सासक चो हाडा चोवान सासक राम सिंग के ये दरबारी कभी थी अगला क्यूसन निवन में से कौन सा युक्म सुमलित नहीं है पहला सूरिमल मिस्रन वंसो थे पहला इकतन गलत है पद्धमनाप के द्वारा कांदर दयो परबंदर लिखा गया था बिल्कुल सही है करणी दान के द्वारा सूरुज परकास लिखा गया बिल्कुल सही है और मंडन के द्वारा राज वल्लब लिखा कहता है बिल्कुल सही है अगला क्यों सन निवन में से कौन से गरंतों की रचना सूरिमल मिस्तरन द्वारा की गई वंस पासकर की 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 गई बिल्कुल सही है तातु रुपावली की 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 गई बिल्कुल सही है पलवंत विलास की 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 गई बिल्कुल सही है सती राशो की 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 बिल्कुल सही है इसका लवा और कौन सी पुस्तकों की रचना की की थी वीर सत्सई पुस्तकी रजना की गिती इसका लवा संद मयूख संद मयूख पुस्तकी रजना की गिती इसका लवा राम रजाट नामक पुस्तकी रजना सूरिमल मिस्रन के द्वारा की गई थी इसका राइडेंस रोगा चारवी कतन सही है राजस्तानी कवियों में नव जागरन के पर्थम कवी किसे माना जाता है इसका राइडन सुरुगा एक नमबर सूरिमल मिस्रन को माना जाता है मेगराज मुगुल जिनके द्वरा सेनानी नामक पुस्त की रचना की गिती और मुनोद नेनसी जोदबुर के राजा जस्वन सिंग फेष्ट के दरवारी कवी जिनके द्वरा मारवाडरे प्रावेगनीरी विगत इसके लवा नेनसीरी क्यात की रचना की गिती पर्थिराज राठोड जो बिकनेर के रहने वाले जो अकबर के दरवारी कवी जिससे साइटी जगत में पितल के नाम से जाना जाता है और इनकी वेली कृष्ण रुखमिनेरी वचनी का और इसके लबा गंगा लेरी और इसके लबा दस्तम भागवत्रा दुहा नामक पुस्तक की रजना पर्तिराज राठोड के द्वारा की गई थी जिने एलपी टेस्टी टोरी के द्वारा डिंगल का हेरोष की संग्या दी गई थी अगला के उसन सती राषो ग्रंद के लेकक कौन थे सती राषो सूरिमल मिस्तरण के द्वारा लेका गई था सारंगधर जिसके द्वारा हमीर राषो ग्रंद की रचना की गई थी सारंग धर चब्दी सितापति के अंदर सारंग धर के द्वारा हमीर राशो गरंद की रचना की गई थी और दलबत विजे के द्वारा खुमान राशो की रचना दलबत विजे के द्वारा की गई थी अगला कि हुसन वीर सत्सई के लेकक हैं तो इसका राइट है शुरुमल मिस्रन वीर सत्सई के लेकक हैं इसका राइट है शुरुगा दो नमर चंतरबर्दाई के दौरा पर्थिराज रासों की रचना की की थी और बांकी दास जोदपुर के राजा मान सिंग के दरबारी कवी किदास्स री क्याथ आयों अंग्रेज मुगलडरे उपर नामत पुस्तकी रजना बाकिदास के द्वारा की गयी थि कनेलास सेटिया चुरूक की रहने वाले थे और कनेलास सेटिया जिनके द्वारा तर्ती धोरारी जमीन रो धनीकुन और लील तांस आधी गरंतु की रचना सुरी कनेला सेटिया के द्वरा की गई थी अगला क्योशन इलाने देनी आपनी हालरियो हुलराय पूत सिखावे पालने मरण बड़ाई माय उप्युप्त पंक्तिया किस ग्रंद से ली गई वन्स पासकर से नई वीर सत्थ सही से बिल्कुल सही है वीर सत्थ सही नामक पुस्तक से इसके लेगक सूरी मल मिस्रण है इनी पुस्तक से हमने इन पंक्तियों को ग्रंड किया था इलाने देनी आपनी हालरियो हुलराय पूत स सिक्रावे पालने मरन बडाई माए तो इसका राहिदनी सुर्गा दो नमबर हगु अगला के सब्कार्या करता है ऑस्रार का कमेंड युक्स के अदर जरूर बताना अगया क्यूंब सूरिमल मिसरन जो राजस्तान के एक लियासत के 19 सदी के दरबारी कवी थे उन्होंने एक उतक्रष्ट करती वंस पास कर लिगी जिसका मुक्चे विश्य वंस का इत्यास है इसमें हाडा चोहान जो बुंदी के हाडा चोहानों का इत्यास मिलता है इसका राइडन सुरुगा द बूंदी से इसका राइड़ेंश रोगा तीन नंबर का अगला क्यूशन शूरी मल मिश्रन द्वारा लेकित वंस बासकर को किस ने पुरण किया था तो वंस बासकर किस ने लिखा था सूरी मल मिस्रन ने लिखा था कौन सी सायती सेली में लिखा था डिंगल सायतीक सेली में लिखा था कौन सी बासा में लिखा था हाड़ोती बासा में लिखा था लेकिन इसको पुरण किस ने किया था तो सूरी मल मिस्रन के दत्तक पुत्र यानि गोद लियवा पुत्र मुरारी दान के द्वारा वंस बासकर को पुरण किया गया था इसका राइडन सुरुआ दो नमबर और करणी दान के द्वारा सूरज प्रकास क्रंथ की रचना करणी दान के द्वारा की गई थी और राज रुपक के लेकक वीर भान है अगला जुशन गियूister निमलिक में से कौन सी करती कि रचना सूरी मल मिस्रन द्रा की गयी थी वीर विनोध तो वीर विनोध के लेकक कवी राजा श्यामलदास है वीर सथ्लmente के लेकक सूरी मल अहीं इसका राइडे सुरोगा दो नवर और राज विलास इसके द्वारा लिखा गया था तो राज विलास कभी मान के द्वारा राज विलास की रचना की गी थी और चेताम नीरा चुंगटिया केसरी सिंग बारट के द्वारा लिखा गया था अगला क्यूशन निमन मैं से किस राजपत सासक द्वारा नहे तरह रचित हैं तो इसका राइटेंस रोगा बूंदी के राजा बुठ सिंग के द्वारा लिखी गई थी इसका रायडेंस रोगा चार नमबर और यह ब्रजभासा में लिखी गई थी कौनसी बासा ब्रजभासा के अंदर लिखी गई थी बूंदी के राजा बुष सींग के दवारा नहे तरंग नामत पुस्तक के रचना की गई थी अगला क्युशन आज का पहला क्यूसन भारतिय प्राचिन लीपी माला के लेकक का नाम है इसका राइट एंस रोगा डॉक्टर गोरी संकर हीराचन ओजा के द्वारा भारतिय प्राचिन लीपी माला ग्रंद की रचनकी की थी अगला क्यूसन श्रीशुपालवद का लेकक था तो श्रीशुपालवद के लेकक धिन्वार के कवी मार्ग के द्वारा श्रीशुपालवद नामक पुस्तक की रचनकी गे थी इसका राइट एंस रोगा दो नमबर का पुंदि के सूरिमल मिस्टरण जिन के द्वारा वन्स पासकर, वीर सससै, बलवंत विलास, सती राशो, दातूर उपावली, संद मयूक जैसी पुस्तकों की रचना सूरिमल मिस्टरण के द्वारा की थी अजमेर के चंदरपरदाई के द्वारा पर्थुराज रासो की रचनकी के थी जोदपूर के मुणोप नहनसी के द्वारा मारवाडरे प्रावेगनेरी विगत और नहनसीरी ख्याद की रचना जो की जोदपूर के राजा जस्वन सिंग फेष्ट के दरबारी कवी थे अगला क्यूसर निमन्वे से कौन सा मा काविय साथवी सदी के कवी माग द्वारा लिखा गया जो वर्तमान राजस्तान के भीनमाल के रहने वाले थे तो कभी माग के द्वारा जो भीनमाल के रहने वाले थे जिनके द्वारा शुष्पालवद नामक पुस्तक की रचनक की थी कि रात अर्जूनियम जो भारवी के द्वारा लिखा गया था अगला क्यों सन जमीद्रो धनीकुण यो मीजर पुस्तक के रचिता है तो इसका राइडन्स रोगा चार नमर कनेला सेडिया के द्वारा जमीद्रो धनीकुण पे मीजर नामक पुस्तक की रचनक की थी कनेला सेडिया जिनका जनम 11 सितुमबर 1929 को सुजानगट चूरू सहर में हुआ था और कनेला सेडिया के द्वारा पाथल वे पीथल नामक परशित रचनक की थी एक नाम है पाथल वे पीथल पाथल वे पीथल की रचनकी की थी जिसमें पाथल सबद माराना परताब का और पीथल सबद परशिवराज राट तोड के लिए संबोधित के था तो पाथल वे पीथल किसकी परशित रचना है तो कनेला सेडिया की परशित रचना है इनको लील टांस के लिए लील टांस इनकी पुस्तक है लील टांस और लील टांस के लिए इन्हें उन्नी सो सियुतर इश्वी को साइटी अगादमी पुरुषकार से भी समानित किया गया है इसके लावा इनकी पुस्तकों के बात करें तो मेरा यूग मेरा यूग इनकी पुस्तक है इसके लावा पर्तिभीम इनकी पुस्तक है इसके लावा जमीदरो धनीकुन मींजर और इसके लावा सबद किया देखना ये भी इनकी पुस्तक है इसके लावा दर्ती दोरारी इसके लावा दर्ती दोरारी दर्ती दोरारी पुस्तक की रजना कनेलाल सेटिया के दोरा की गी थी तो कनेलाल सेटिया जिनका जनम 11 सित्वंबर 1919 सुजानकर चूरू में था इनकी पुस्तकों में पाथल वे पीथल जमीद्रो धनीकुन दर्ती दोरारी मीजर सबद परती भी मेरा युग आधी पुस्तकों की रजना और लील टांस ये किसकी रजना है कनेलाल सेटिया किया अग मेराज मुकुल की दो नमर कनेलाल सेटिया की धरती दोरारी जमीद्रो धनीकोण परती भी मेरा युग मीजर पाथल वे पीथल और लील टांस ये कनेयलाल सेटिया की परसीद रचना है और इसके लाबा एक कू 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 ये भी कनेयलाल सेटिया की परसीद रचना है इसके लाबा मेगराज मुकुल की बात करें इनकी परसीद रचना में सेनानी सेनानी जो हाडी राणी सेल कमर पर आधारित सेनानी नामक पुस्तक की रचना मेगराज मुगल की है और इन्ही की पर्थम रचना का नाम है उमंग मेगराज मुगल की पर्थम रचना है और सत्य परकास जो सिखियें बोल भारमली ये भी पर्सन पूछा गया आरेस एक्जाम के दर बोल भारमली सत्य परकास जो सिखियें अगला किसन लील टांस के लेकर कौन है तो इसका राइडेंस रोगा दो नमबर कनेयालाज सेडिया लील टांस पुस्तक के लेकर के जिनको 1937 में लील टांस रजना के लिए साहितिय अकादमिक पुरुषकार से सम्मानित किया गया था तो इसका राइडेंस रोगा दो नमबर का अगला किस uh 1987 का सूर्यमल मिस्रन पुरुषकार कनानी लाज hania,uS helium ant usually चाल नमर साभज के लिए दिया गया था this is Chris Romandky Bunu को Amundra सबसक्राइब चाल नम्बर और लील डांस के लिए सादिये अकादमीट पुरुषकार दिया गया था ऑनी control में अगला किसन परसिद राजस्तानी कवीता पातल और पीतल के रचेता थे तो इसका राइडेंस रोगा कने लाल शेटिया इसका राइडेंस रोगा चार नमबर का कने-लाल शेटिया के दवारा पातल वे पीतल की रचना की गे थी पातल माराना परताद को संबोदीत किया की था और पीतल पर्तिराज राथोड को संबोदीत किया के था केसरी सिंग बारट के द्वारा चेतावनी राचुंगटिया नामत पुस्तक रजना की के थी चंदर परकास देवल के द्वारा इसका अंस्वर आप कमेंट बॉक्स में देना अगला किसन और यह दी क्लास अच्छी लग रही है तो आप अन्य दोस्तों को साथ सेर जरूर करना पर चेनल को सब्सक्राइब जरूर करना कनेजला सेटिया की कर्दी है तो इसका राइडे शोरूगा एक नमबर धरदी दोरा लिए और गंगा लेहरी किस की है पर्थिराज राठोड की है गंगा लेहरी नामत पुस्तक की रजना पर्थिराज राठोड की है तीन नमबर का मलिक मौमद जाईसी के द्वारा पदमावत नामत पुस्तक की रजना की गिती और ये 1540 इश्वी के आजपास इसकी रजना की गिती जिसमें मेवाड के सासक रावल रतन सिंग और दिल्ली के सुल्तान एके अलवदिन खिलजी के मद्य यूद का वर्णन मिलता ह तो इसका राइटन शुरुआ तिन नमबर का अगला क्यूशन और राज सेकर के द्वारा कौन सी पुस्तक की रजना की गिती तो राज सेकर के द्वारा हर विलास हर विलास पुस्तक की रजना राज सेकर के द्वारा की गिती और हर विलास नामक पुस्तक की रजना राज से कर किये हैं अगला क्यूशन मलिक मुहमद जायसी ने पद्मावत नामक महाकावी की रचना कब की तो ये पंद्रह सो चालिस इस्वी के आसपास की गए थी इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर का अगला क्यूशन कांदर्देव प्रबंदन के रचिता कौन है नैंसुक रामभड पदमनाब तो इसके रचिता पदमनाब हैं जिसके द्वारा कांदर्देव प्रबंदन की रचना की गे थी जालोर के चोवान सासक अखेरा सोनगरा के दरबारी कवी थे इनके द्वारा कांदर्देव प्रबं प्रबंदन लिखा कहता इसमें जालोर के सासक कानर देव और उनके बुत्तर वीरम देव और इनके साथ दिल्ली के सुल्तान एके अलाउदीन फिलजी के मद्य यूद का वंडन मिलता है किसमें कानर देव प्रबंदन में जो अखे राज सौनगरा के दरबारी कवी के द्वारा वीरम देव सौनगरारी वात नामत पुस्तक की भी रचना की गई थी तो इसका राइडन सुरुआ तीन नमर का और हेम कवी के द्वारा गुण भास्ये लिखा गया था अगला क्यूशन निमलिक्त में से कौन सा ग्रंद जालोर के सासकों की उपलब्दी के बार इसका रायडेंस रोगा च्यार नमर कांःडेंग प्रबंद जो पदमनाप के द्वारा लिखा गया इसका अंदर जालोर के सासकों के बारे में जानकरी प्राब्द होती है इसका बार इसका डील्ली cache सुल्तान एक धे अलाउदिन फिल्जी और जालोर के सासक कांःडेंग क भट के द्वारा लिखी गई थी जो संस्क्र्ट वासा में लिखी गई थी और इसमें सभाद लक्स एनकी अजमेर के चोहानों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है हमीर मा काविया नैन चंदर सूरी के द्वारा लिखा गई था और परबंदन जिंतावनी मेरुतुंग के द्वारा लिखी गई थी जो कि एक जैन साहित्य है अगला क्यूसर निमन में से कौन सी रचना कानर देव और अलाउदीन खिलजी के आप सी समंदों की जानकारी देती हैं तो इसका राइडेंस रोगा वीरम देव सोनकरारी वात जो की पदमनाप के द्वारा लिखी गई थ पंदरह सो चालीस के आसपास मलिक मुहमद जाय सिंग के द्वारा लिखे गई थी एक लिंग मावात्य जिसकी रचना कानिय व्यास के द्वारा इसकी रचना की गई थी जैसिंग सूरी लेकर थे, जैसिंग सूरी के द्वारा हमीर मद मर्दन के नामक पुस्तक की रचना की गई थी, इसका राइडेंस रोगा, एक नमबर हमीर महा कावी है, नहन चंदर सूरी के द्वारा लिखा गई था, हमीर हट चंदर सेगर के द्वारा लिखा गई था, और हम गईर, मत, मर्द, नमक, साइटिय, कर्धी के लेकक को ने इसका राइडेंस रूगा जैसिंग सूरिक के द्वरा लिखा गई था अगला किसन者 वीर विनोथ मुक्य देकिस राज्य का इतियास है उदेपूर, जैपूर, कोटा या जोदपूर इसका राइडन्स रोगा, वीर विनोथ के लेखक, कवी राजा श्यामलदास के दोरा लिखी गई पुस्तक, जिसमें उदेपूर के सासकों के बारे में जानकर रिटराप्ट होती है, इसका राइडन्स रोगा, एक नमबर वीर विनोथ नमक गरंथ किस के दोरा लिखा गया था, तो ये कवी राजा श्यामलदास के दोरा वीर विनोथ नमक पुस्तक की रचना की गई थी, जिसमें मेवाड यानकी उदेपूर का इत्यास के बारे में जानकर मिलती हैं, और ये मुक्य रूप से पांच बागों कंद कंदर लिखा गया, कितने बागों में, तो मुक्य रूप से पांच बागों कंदर लिखा गया था, कवी राजा श्यामलदास के दोरा वीर विनोथ नमक पुस्तक की रचना की थी, आपकी जानकर के लिए बता दूं की, कवी राजा श्यामलदास का जनम पांच जुलाई, प मेवार के महाराना सजन सिंग के द्वारा शामलदास को कवी राजा की उपादी दिगे थी और ये मेवार के महाराना सजन सिंग के दरबारी कभी थे आपकी जानकारे लिए बता दू कि बिरिटिज सरकार के द्वारा कवी राजा शामलदास को केसर ए हिंद की उपादी दिगे थी अगला क्यूशन नीचे दिये गई विगलोबो मैंसे और उनके लेकर के साथ सही मिलान की पहचान कीजिए पहला वंस बासकर कैसरी सिंग बारट गलत है वंस बासकर सूरिमल मिस्टरंड के द्वरा लिखा गया था कैसरी सिंग बारट के द्वरा चेतावने राचुंगटि नामक पुस्तक की रचना की के थी मलिक मौमद जायसी के द्वरा पदमावत नामक पुस्तक की रचना की के थी इन में से सही कौन सा होगा तीन नमर होगा जो सही सुमलित है कि वीर विनोत नामक पुस्तक की रचना कवी राजा श्यामलदास के द्वरा की के थी जो कि मेवार के माराना सजन सिंग के दर्बारी कवी थे जिसको कवी राजा की उपादी से नवाजा गया था इसका राइडेंस रोगा तीन नंबर का अगला किसन निमन में से कौन केसरे हिंद की उपादी से सम्मानित है तो इसका राइडन सुरोगा कवी राजा श्यामलदास इसका राइडन सुरोगा एक नमबर और कर्णल जम्स्टोड के द्वारा जिसे राजस्तान के इत्यास का जनक या राजस्तान के इत्यास का पिदा के नाम से जाना जाता है और कर्णल जम्स्टोड जिसे गोड़ा वाले बावय के नाम से जाना जाता है और कर्णल जम्स्टोड के द्वारा एनाल एंड एंटिकु निमर में से कवी राजा श्यामलदास त्वारा रचित मैतपुन पुस्त कौन सी है वीर विनोथ इसका राइडन शुरुगा एक नमबर वन्स बासकर सूरी मल मिसरन के द्वारा लिखा गया था और इसको पुरण किष्ण ने किया था सूरी मल पिसरन के पुत्र दतक पुत्र मुरारी दान के द्वारा इसके पुरण किया गया था और प्रतिवराज रासो चंद्र बरताई के द्वारा लिखा गया था आज के लिए इतना ही इदी क्लास अच्छी लगिये तो अन्नी दोस्तों के साथ सेर जरूर करना थैंक यू आज का पहला क्यूसन बातारी पुलुवारी नामक ग्रंत के रचेता कोन है विजेदान देथा विजे सिंग पति मानिके लाल वर्मा सिव चंद्र बरतिया तो इसका रायटन्स रोगा बातारी पुलवाली नामक पुस्त की रचना वीजयदान देथा के द्वारा की गए थी इसका राइट है शुरोगा एक नमबर विजेदान देता जिनका जनम उनिस सो चपवीस इस्वी में जोदपुर के वोरुंदा गाउं में हो था जोदपुर के वोरुंदा गाउं के अंदर विजेदान देता का पारश सो चपवीस इस्वी में जनम हो था जिनका मूल नाम या जिसका किस नाम से जाना जाता है इनके दौरा मारो बदलो इनके द्वारा मारो बदलो तीडो राओ इनके द्वारा अलेकु हिटलर इनके द्वारा दूविदा उस्तर की रचना की गे दी इनके द्वारा पहले पुस्तर की रचना की गे दी इनके द्वारा चरंदास चरंदास चोर नावक पुस्तर की रचना की के दी यानकि ये तीन पुस्तके एक पहली एक दूईदा और एक चरनदाज चोर इन तीनों पुस्तकों पर फिलम बन चुकी क्या इन तीनों पुस्तकों पर फिलम बन चुकी हैं और इसके लबा इनकी अनिया पुस्तक में रूंक इनकी अनिया पुस्तक है उल्जन ये भी इनकी पुस्तक है और चोद्रायन की चत्राई और वापु के तीन हत्यारे ये इनकी परशित रचना है और विजेदान देता के दोरा कॉमल कोट्टारी के साथ मिलकर 1960 इश्वी में बोरुंदा जोदपुर में रूपएन संस्ता की स्थापना की थी और रूपएन संस्ता के से संस्तापक के रूप में को ने विजेदान देता और इस किस्तापना उनिस सो साथ बोरूंदा जोद पुरकंदर के के लिए और आपकी जानकारे लिए बता दू कि विजयदान दित्था को राजस्तान सरकार के दौरा 2012 में राजस्तान रतन से संभानित किया के था पार सरकार के दौरा इन्हें 2007 में पदम सिरी अवार्ट से नवाजा जा जा चुका है और इन्हें 2002 में भीहारी पुरुषका से भी नवाजा जा गया है 2002 में इतनी बाते आप याद रतना एक बात इनकी पुस्तकों भी बात करें तो ये मुक्य रूप से चब्दा भागो कंदर विबाकता है और इसके लवा इनकी पुस्तक हमने देखी मारो बदलो, तीडो राव, अलेकू हिटलर, बापु के तीन हत्यारे, चोद्राइन की चत्राई और इसके लवा रूप, इसके लवा उल्जन और दूविदा, चरंदास, चोर और पहली इन तीनों पर फिलम बन चुकी अगला क्यूशन, बातारी भुलवारी, कितने खंटों में विवक्त हैं, तो इसका राइटेंस रोगा, ये चब्दा खंटों के अंदर, इसके चब्दा भागने, इसका राइटेंस रोगा, तीन नमबर अगला क्यूशन, बिज्जी किस साहित्यकार का उपनाम है, कनेईलाज सेटिया, दुर्शा आडा, तो इसका राइटेंस रोगा, तीन नमबर, विजेदान देता का, क्या नम है, बिज्जी के नाम से जाना ज़ादा, इसका राइटेंस रोगा, चार नमबर, और जिन का जन पोरुंदा जोदपुरकंदर 1926 इसमें हुआ था, अगला क्यूशन, विजेदान देता के बारे में सही कतन का चैन का सही कूट चुने, पहला, विजेदान देता राजस्तान के परशित लेकर थे, जिनकी कहानी चरनदास चोर नामक नाटक के रूप में रूपांद्रित की बिल्कुल, इनके दोरा चरनदासी चोर नामक नाटक लिखे गई है, बिल्कुल सही है, पहला कतन, दूसरा है कि विजेदान देता रूपांद्र संस्ता के सह संस्तापक के रूप में थे, बिल्कुल सही है, रूपांद्र संस्तापक के रूप में थे, रूपांद्र संस्त अगला किसन, हभीब तन्वीर का चरंदास चोड नामक नाटक मूल रूप से दौरा रचित एक सास्त्री है, राजस्तानी लोगकता का रुपांतरन था, तो इसका राइडेंस रोगा विजेदान दत्ता का था, इसका राइडेंस रोगा चाल नबर, अगला किसन, मानी कोल की फिलम दौईदा, किसकी कर्ती पर आदारित है, तो इसका राइडेंस रोगा विजेदान दता की पुस्तक, दौईदा पर आदारित मानी कोल की फिलम है, इसका राइडेंस रोगा एक नबर, आपकी जानकर लिए बता दूगी, विजेदान दता की तीन, एक तो एक पहली एक पहली और एक चरनदास सी चोर इन तीनों पर फिलम बन चुकी है ये भी परसुन बूचा जा सकता है कि विजेदान देता कि कौन सी पुस्तक पर या कौन सी नाटक पर फिलम नहीं बन चुकी है तो इन तीनों पर पहली पर बन चुकी है दुईदा पर बनी है और चरनदास चोर पर फिलम बन चुकी है अगला कुसर विजेदान देता की पुस्तक दुविदा पर कौन सी फिलम का निर्मान हो चुका है तो इसका राइटेंस रोगा एक तो दुविदा पर हो चुका है एक पहली पर हो चुका है और एक चरनदास चोर चरनदास चोर नामत बाप्पू के तीन हत्यारे और चोद्राइन की चत्रोई और मारो बदलो और तीडो राव ये भी इनकी पुस्तके हैं अगला क्यूशन निमली की लेकुकों में से किस की काहनी पर आदारेज फिलम पहली का निर्मान अमोल पाले कर द्वारा किया गया था तो इसका राइडेंस रोगा विजेदान देता की पहली नामक पुस्तक पर यह में पहली नामक काहनी पर फिलम बना चुके हैं इसका राइडेंस रोगा दो लुहिदा और अलेकु हिटलर जैसी कताव के रच्चता है तो इसका राइडेंस रोगा वीजेदान देता इसका राइडेंस रोगा टीन नमबर अगला क्योशन राजस्तान में 2007 का पदमस्री अवार्ड किसे परदान किया गया है तो इसका राइड है शुरुगा वीजेदान देता को 2007 में बाज सरकार के द्वारा पदमस्री अवार्ड से नवाजा गया था इसके लबा इनको 2012 में राजस्तान रतन दिया गया था और 2002 में इन्हें बिहारी पुरुषकार साइतिये का पुरुषकार होता है बिहारी पुरुषकार से भी नवाजा जा चुका है अगला क्यूशन कवी राजा श्यामलदास पुरातत्तु वेदा मुनी जिन विजे का जिले में जन्म हुआ वेजिला है तो इसका राइडेंस रोगा भीलवाडा जिले में इनका जन्म हुआ कवी राजर श्यामलदास और मुनी जिन विजे दोनों का जनम भीलवाड जिल्ले के अंदर हुआ, इसका राइडेंस रोगा दो नुमबर, अगला किसन, हमीर महा काविय के लेकख है, नेंचंद्र सूरी, तो इसका राइडेंस रोगा, नेंचंद्र सूरी के द्वारा, हमीर म लवदिन खिल्ची के बीच में यूद का वर्णन मिलता है इसका राइडेंस रोगा एक नमबर आपकी जानकर लिए बता दूं कि मेरू तूं ये एक जेन आचारी है जिसके द्वारा प्रबंधन चिंतामणी नामक पुस्तक की रचना की गई थी करणीदान इनके द्वारा हमीर हट नामक पुस्तक की रचना की गई थी अगला क्योसन रंधंबोर के चौवान सासको की जानकारी किस ग्रंध से प्राइडेंस रोगा एक नमबर हमीर महकाविय कंदर जो नेन चंदर सूरी के द्वारा लेखा गया था जो रंधंबोर के चौवान राजा हमीर देव च सुल्टान एके अलवदिन किंची के बीच में युद का वर्णार मिलता है जो तेरस सो एक इस्वी के अंदर हुआ था जो राजस्तान का पर्थम जल जोवर हुआ था इसका राइडेंस रोगा एक नमबर और राज रदना करन ये किस के द्वारा लिखा गया था सदा स्वी भ जो राजस्तानी भासा का एक ग्रंथ है और पर्थिवराज विजे जियानक भट के द्वारा लिखा गया था अगला क्योंसन रशिक रतनावली के रचेता थे तो इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर नर हरिदास रशिक रतनावली नामक पुस्तक की रचना की गया थी जो पुस्तक की रचेता थे दादु द्याल मीरा बाई सुन्दरदास रेदास तो सुन्दरदास के रचेता सुन्दरदास है जो दादु द्याल जी के सिश्य थे जिनका जनम दोसा में हुआ था पंद्रह सो संतान उश्वी के अंदर दोसा में जिनका जनम होता सुन्दरदास का जो द्याल जी की सिश्य थे और जिसक के द्वारा सुन्दर विलास नमक पुस्तक की रचना की गया थी और द्यादु द्याल के द्वारा काया वेली की रचना की गया थी अगला क्युशन दोला मारूरा दूहा के रच्चेता है तो इसका राइटेंस रोगाम कभी कलोल के द्वारा दोला मारूरा दूहा नामक उस्तख की रचना की किती मुनोद नैंड सी जोदपूर के राजा जस्वन सिंग फेष्ट के दरबारी कवी जिसके दौरा पारवाट रे प्रावेगनेरी विगत और नैंड सीरी ख्यात की रचना की गिदी पांकिदास जोदपूर के राजा मान सिंग के दरवारी कवी जिनके दौरा पांकिदास री ख्यात जिसमें जैपूर और जोदपूर की स्थापना तिति का उलेख मनता है पांकिदास के द्वारा कू कवी 32 जिसमें सरफरतम डिंगल भासा का प्रियोग वा था और बांकिदास के द्वारा आयो अंग्रेज मुगल ट्रे उपर नामत पुस्तकी भी रचना की गे थी सारंग धर के द्वारा हमीर रासो नामत पुस्तकी रचना की गे थी चवदी सदापती के अंदर और जिसमें रन्थंबोर के चौवान सासंग, हमीर तेव चौवान और दिल्ली के सुल्तान एक के अलावदिन फिल्ची के बीच में युद का वनन दिनता है अगला क्योंसन आपकी जानकर लिए बता दू कि दोला मारू रदुवा जो कवी कलोल के दोरा लिखा गया था इसमें नर्वर के राजकुमार दोला और पूंगल की राजकुमारी मारू के मद्ये प्रेम कता पर आदारित ये रचना है जिसमें दोला जब इसकी विवा हुआ था उस समय इसकी उमर तीन वर्स थी और जब मारू की डेड़ वर्स थी कितनी थी डेड़ वर्स की थी जब इनकी सगय हुई थी अगला क्योंसन दोला मारू कहानी में दोला की विवा के समय उमर थी तीन ग्यारा चब्डा या सोडा तो इसका राइट है शुरूगा जब डोला मारू का विवा हो रहा था या उनकी सगई हो रही थी उस समें डोला की उमर तीन वर्ष थी और मारू की उमर डेड वर्ष थी कितनी थी, डेड वर्स थी, तो इसका राइट हैं स्रोगा, एक नंबर का, किर्तार बावनी के लेकक हैं, गिरिधर, नल सिंग, दुर्षाडा और करणी दान, तो इसका राइट हैं स्रोगा, दुर्षाडा के द्वारा, किर्तार बावनी लिखे के थी, दुर्षाडा, जो अक के दरबारी कवी थे और ये डिंगल के स्रेष्ट कवी थी और दुर्षा आड़ा के द्वारा पर्तिवराज राठोड के द्वारा लिखी पुस्तक वेली कर्शन रुकमेड़ी वचनिका जिसको पांच्वा वेद्वे उन्नीस्वा पुरान की संग्या दी गई थी और सूरज परकास करनी दान के द्वारा लिखा गयता सूरज परकास अगला क्यों सन सुमेलित नहीं है देश तरबन संकरतान सामोर के द्वारा लिखा गयता बिल्कुल सही है सूरज परकास करनी दान के द्वारा लिखा गयता बिल्कुल सही है किर्थार वावनी कवी इस सरदास ये ग रचना की कही थी तो इसका राइडेंस रुगा तीन नमर का रगनाद रूपक मच्छा राम सेवक के द्वारा लिखा गया था बिल्कुल सही है अगला क्यूसर्ण किस रमत कलाकार ने मात्मा कांधी को सवतंदर बावनी नामक पुस्तक भेट की तुलसी राम शुवा महराज फागु महराज तेजकवी जैसलमेरी इसका राइडेंस रुगा चार नमर तेजकवी जैसलमेरी जो 1543 यूस्व में सवतंदर बावनी नामक रचना लेकी गयी थी और ये मात्मा गानी को भेट की थी। इसके लावा रमत के प्रमुक कलाकारों में तुलसी राम, फागु महाराज और शुवा महाराज हैं। रमत जो मुक्य रूप से बिकानेर की परशिदें। और होली की रमत मुक्य रूप से बिकानेर की परशिदें। और रमत पूचे के कहां की परशित हैं विकानेयर प्लस जेसर मेल दोनों की रमत परशित हैं अगला क्यूशन वेदक सार तथा पूजा पदती पुस्तकों की रचना किशन की थी अजित सिंग अबे सिंग जोराव सिंग और गज सिंग इसका राइडेंस रोगा तीन नमबर विकानेयर के साशक जोराव सिंग के दोरा वेदक सार पूजा पदती नामत पुस्तकों की रचना की थी इसका र राग कलब दुरुम के रच्चेता हैं कश्णानंद व्यास, रादा कश्ण, हमीर या कुम्बा इसका राइटेंस रुगा एक नमबर कश्णानंद व्यास के द्वारा राग कलब दुरुम की रच्चना की गिती इसके साथ इसाथ इनके द्वारा राग रतनाकर की वी रचना कश्णानंद व्यास के द्वारा की थी और ये दोनु ग्रंथ संगीत आदारित है ये संगीत आदारित ग्रंथ है और ये कश्णानंद व्यास मुक्य रूप से मेवार के निवास थी कांके मेवार की निवासिती इसका राइट एंस रोगा एक नमबर राग चंद्रिका के रज्यत हैं द्वार का भट जैसिंग डेवर्शी भट मादव सिंग इसका राइडन सुरूगा एक नमबर द्वार का भट के द्वारा राग चंद्री का नामत पुस्तक की रजना की के थी जो की एक संगीत आदारित गरंथ है जो की संगीत आदारित गरंथ है इसका राइडन सुरूगा एक नमबर अगले किस्ण रागमंजरी यें। रागमाला जैसे परसित संगीत गरंतों के रचेता कोन है तो इसका राइड एंस रूगा एक नमबर पुंडरिक बीठल के द्वारा रागमंजरी राइड माला और रस मंजरी रस मंजरी इन तीनों गरंदों की रचना पुंड्रिक बिठल के द्वारा की गई थी जो की अमेर के राजा मादव सींग के दर्बारी कोई थी इसका राइडेंस रुगा एक नमबर और आपकी जानकर के लिए बता दूं की उद्योधन सूरी के द्वारा कोल्य माला गरंद की रचना की गई थी और सारंग धर के द्वारा हमीर राशो ग्रंद के रचना की गई थी अगला किवसन राग मंजरी के रच्चेता कोन थे इसका राइडेंस रुगा पुड्रिक बिठल इसका राइडेंस रुगा च्यार्ग नमबर आनन्द विलास के रच्चेता कोन है माराजा जे सिंग माराजा जस्वन सिंग फेष्ट स्वाई जगस सिंग राव माल दे इसका राइडेंस रुगा दो नमबर जोदपुर के राजा जस्वन सिंग फेष्ट के द्वारा आनन्द विलास नामत पुस्थक के रचना की गई आपकी जानकारे लिए बता दू कि जोदपुर के राजा जस्वन सिंग फेश्ट के द्वारा लिखी गई और पुस्तकों के बारे में इनके द्वारा लिखी गई थी बाशा भूशन आनद विलाश इसके लवा अनुभोव प्रकास सिदान्त बोध इसके लवा चंद्र प्रभोध पीनी की रचनाएं और इनके लवा सिदान्त सार पिनी की पुस्तक है तो जौदपूर के राजा जस्वन सिंग फेश्ट के द्वारा लिखी काई पुस्तक के अंदर पाशा बुशन आनंद विलाश अनुभोव प्रकास सिदान्त बोध चंद्र प्रभोध और शिदान्त सार अदी गरंतों की रचनाब जौद मुनोत नेंसी जोदपुर के राजा जस्वन सिंग फेष्ट के दरवारी कवी थे जिसके दौरा मारवाडरे प्रावेगनेरी विगत और नेंसीरी ख्याद की रचना की गए थी और इसे राजस्तान का वुल्फजल की संग्या मुंसी देवी परशाद के द्वारा दी गई थी अगला ग्युशन निमन में से कौन सी रचना इस सर्दास की नहीं है हरी रस इस सर्दास की रचना है राग केलास इस सर्दास की रचना है सभा प्रव इस सर्दास की रचना है लेकिन चंद्र प्रवोध इस सर्दास की रचना नहीं है तो इसका राय देंस रोगा चार नमबर और ये चंद्र प्रवोध किस की रचना है तो ये जोद्पुर के राजा जस्वन सिंग फेश्ट की रचना है चंद्र प्रवोध इसका र अगला क्योंसर रचनाकार और रचना में सुमेलित नहीं है पहला मतिराम के द्वारा ललाम की रचना की गी ती बिल्कुल सही है नरहरीदास के द्वारा अवतार चरित्र की रचना की गी बिल्कुल सही है आपकी जानकर के लिए बतातूं कि नरहरीदास के द्वारा एक अवतार चरितर की रजना की की थी और एक इसके लवा रशिक रतनावली ये दोनों पुस्तके नरहरीदास की ये और तिसराएं की दयाबाई दयाबोध की रजना बिल्कुल ये वुकिरूप से दयाबाई जो च नामक पुस्त की रचना की गई बिल्कुल सही है और चौता उप्सन है कि सौमनात के द्वारा सुजान चरित्र की रचना की गई तो यह गलत है यह कता ना गलत है क्यूंकि सुजान चरित्र की रचना चंद्र सेकर के द्वारा की गई थी तो इसका राइडेंस रोगा चार नम अगला क्युत् Arbeit सुमेलीत नहीं है पेला हाला जाला दी कुंडलिया इसरिदान बारत के द्वारा हाला जाला दी कुंडलिया नमत पुस्तकी रजनागी के बिल्कुल सही है गुण भाषा हेमगवी के द्वारा बिल्कुल सही है मादेव पार्वतिरी वेली शिवदास गांडर ये गलत है मादेव पार्वतिरी वेली इस पुस्तक की रचना साया जी जूला साया जी जूला के द्वारा मादेव पार्वतिरी वेली नामक पुस्तक की रचना की गिती और अचल्दास खींचीरी वचनी का सीवदास गांडन के द्वारा लिखे गे थी तो इसका राइटेंस रुगा तीन नमबर का और राव जेट सीरो संद बिट्टू सूजा के द्वारा लिखा गयता बिल्गूर सही है तो इसका राइडन सुरुआ तीन नमबर मादेव पारवतिरी वेली जोकी साया जी जूला के द्वारा लिखे गे थी और सिवदास गांडर के द्वारा अचलदास कींचीरी वचनी का लिखे गे थी तो इसका राइडन सुरूगा एक नमबर नातु सिंग के द्वारा जो मेवाड के राजगराने के परशित कवी थे जिनके द्वारा करणी सतक, चूडा सतक, हाडी सतक इसका रवा करणी सतक और गांधी सतक और वीर सतक जैसी अनेक गरंदों की रचना की गे थी इसका राइडन सुरूगा एक नमबर और ये मुरारिटान वन्स पासकर को पुरण किसने किया था सूरिमल मिस्टरंड के दत्क भुत्तक मुरारितान के दवारा वंस भासकर को पुरण किया था अगला क्यूसर्ण रचना लेकर सुमेलित नहीं है पहला बोल भारमली याजवेंदर शर्मा पहला इक गलत है क्यूकि बोल भारमली राजस्तानी भासा के विख्यात साध्यकार सत्य परकास सत्य परकास जोसी के द्वारा बोल भार्मली नामक पुस्ता की रचना की गेती सत्य परकास जोसी के द्वारा और सत्य परकास जोसी को इस काविय रचना के लिए 1977 में राजस्तानी भाषा के लिए साइत्य अकादमिक पुरुषकार से भी सम्मानित किया जा चुका है किसको सत्य परकास जोसी को बोल भारमली नामक पुरुषकार के लिए इसका राइडेंस होगा एक नमबर जो की सही सुमलीत नहीं इसका लवा पागी नामक पुरुषका की रचना चंदर परकास देवल किये इसका मदब दूसरा उप्सन सही है और तिसरा कोडम दे मेगराज मुकल किये बिल्कुल सही है आपकी जानकर लिए बदा दो की मेगराज मुकल के द्वारा से नानी से नानी और कोडम दे दोनू रचना मेगराज मुकल किये और पक फेरो मनी मदुकर किये बिल्कुल सही है पक फेरो की रचना मनी मदुकर किये अगला किरसन बोल भार्मली रचना कार है तो इसका राइडेंस रोगा सत्य प्रकास जोसी के द्वार यह रचना की गे थी, और मेक राज, मुकुल के द्वारा, कोडम देव, और से नानी नामक पस्तक की रचना की गए थी, अगला क्योशन, बादली के रचना कार है तो इसका राइडेंस रोगा एक नमबर चंदर सींग इनका पूरा नाम है चंदर सींग बिरकाली बिरकाली जो हर्मान गट के रहने वाले थे और जिनके द्वारा बादली नामक पुस्ता के रचना की कि थी और इनकी दूसरी रचना है लू क्या है तूसरी रचना है लू ये भी याद रखना अगला किशन लू काविय के रचना कार है तो इसका राइडेंस रोगा चार नमबर चंदर सींग बिरकाली के द्वारा लू काविय की रचना की के थी और इन्ही के द्वारा बादली नामक पुस्तक की रचना की के थी बादली जो मुक्य रूप से हर्मार गट के रहने वाले थी अगला क्यूसर गलत युगम को चुनिये पहला बादली चंदर परकास डेवल की रचना गलत है पहला इसका राइट एंस रोगा क्यूंकि चंदर परकास डेवल की हमने पीछे देगा था पागी है इनकी रचना कौन सी है पागी है और बादली किसकी है चंदर सिंग बिरकाली की रचना है बादली और लू इसका मदब इसका राइट एंस रोगा एक नमबर राधा सत्य परकास जोसी किये बिल्कुल सही है सत्य परकास जोसी की दो रचना याद रखना एक तो बोल भारमली बोल भारमली और एक राधा उस तक सत्य परकास जोसी किये और मेगमाल सुमेर शिंग शेकावत किये बिल्कुल सही है और बाता में भुगोल, हरिश बदा नहीं कियें, बिल्कुल सही हैं, तो इसका राइड एंसर होगा, एक नमबर का, अगला क्यूसन, यह दि अर्ली चौहान डाइनेश्टिक, राजस्तान के एकिस पर्मुक इत्यासकार की रचना हैं, तो इसका राइड एंसर होगा, डॉक्टर दस्रस्रular सर्मा के देवारा, अर्ली चौहान डाइनेश्टिक पुस्तर की रचना की एक थी, आपकी जान कर लिए बता दूत कि, डॉक्टर दसरा सर्मा जो चूरू में जनम हुआ था इनका चूरू के रहने वाले थे 1903 इस्यू में चूरू के अंदर इनका जनम हुआ था और विकानेर के अंदर 1945 में बीकनेर में 1945 में सारदूल राजस्तानी रिसर्च इस्टिटूज की इस्ताबना डॉक्टर दस्रा सर्मा के द्वारा की गए थी इसका राइडेंस रोगा तीन नमर का अगला क्योशन राजस्तान के परमुक कहानिकार है लक्ष्मी कुमारी चूंडा绑त, सूर्यमल मिश्रण, सुन।रदास और मंडल इसका राइडेंस रोगा लक्ष्मी कुमारी चूंडात जिनका जनम मेवार में हुआ था मेवार के देवगर ठिकाना मेवाड के देवगर ठिकान में 1916 इस्वी में 1916 इस्वी को इनको जनम हो था लक्ष्मी कुमारी चुंडावत वेपर्थम राजनेता थी जो राजस्तानी भासा को स्वेधानिक दर्जा दिलाने के लिए अवाज उटाई थी लक्ष्मी कुमारी चुंडावत जिसको पदम सिरी अवाड से भी नवाजा जा चुका है लक्ष्मी कुमारी चुंडावत को साहितिक सहत्र में योगदान के लिए राजस्तान रदन पुरुसकार से भी समानित किया जा चुका है लक्ष्मी कुमारी चुंडावत की पुस्तकों की बात करे या इनकी रचनाओं की बात करे तो लव स्टोरी आफ राजस्तान और इसके लवा गजबन इनकी मैटपुन पुस्तक है रचनाई अगला क्युशन रानी लक्ष्मी कुमारी चुंडावत को पदम स्री उनके किस सेत्र में योगदान के लिए दिया गया था इसका राइडेंस रोगा शाहितिक सेत्र के योगदान के लिए बार सरकार के द्वारा लक्ष्मी कुमारी चुनडावत को पदम स्री अवार्ड से नवाजा गया था इसका राइडेंस रोगा एक नमबर अगला क्योशन रूशी कथाओ को राजस्तानी अनुवाद गजबन के लिए सोवियत लेंड नहरु प्रुसकार किसे दिया गया था इसका राइडेंस रोगा चाह नमबर लक्ष्मी कुमारी चुनडावत अगला क्योशन लव इस्टोरीज ओफ राजस्तान की लेकी कहें तो इसका राइडेंस रोगा लक्ष्मी कुमारी चुनडावत लक्ष्मी कुमारी चुनडावत के द्वारा लव इस्टोरीज ओफ राजस्तान नामक पुस्तक की रचना की के थी इसका राइडेंस रोगा तीन नमर आज के लिए इतना ही क्लास सची लगी है तो आनि ये दोस्तों को साथ सेर जरूर करना वैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना थाइंक यू आज का पहला क्यूसर साइटी अकादमिक प्रुसकर्थ करती पक फेरो रचना है विजेदा अंदेता की चंदर शिंग की गुलाब चंदर की या मणी मदुकर की इसका राइडेंस रोगा चैर नमबर मणी मदुकर के द्वारा पक फेरो की रचना की गए थी इसके लवा मणी मदुकर के द्वारा रश गंद्रो रश गंद्रो की रचना मनी मधुकर के द्वारा की गे थी इसकी अलवा सुधी सपनों के तीर सुधी सपनों के तीर सुधी सपनों के तीर की रचना भी मनी मधुकर के द्वारा की गे थी विजेदान देता बोरुंदा जोदपूर के रहने वाले जिनके द्वारा अलेकु हिटलर, पहली, दुईदा, चोद्राइन की चतुराई, बापु के तीन हत्यारे जैसे अनेक गरंतों की रचना विजेदान देथा के द्वारा की गे दी इनके द्वारा बातारी फुलवारी जो की चप्दा भागो कंद्र हैं, ये भी विजेदान देथा के द्वारा रचना की गे थी आगला क्यूसन, निवन मैंसे कौन सी करती या रचना मनी मदूकर की नहीं है पग फेरो मनी मदूकर की रचना है, सुधी सपनों के तीर मनी मदूकर के द्वारा लिखा गया रश्गंद्रो मनी मदूकर के द्वारा लिखा गया था, लेकिन जामारो ये मनी मदूकर की रचना नहीं है इसका राइडेंस रोगा चार नमबर इसका राइडेंस रोगा चार नमबर अगला क्युशन स्रंगार हार ग्रंद की रचना किष्णे की थी मारान कुमबा माराजा हमीर माराजा मान सिंग माराजा विग्र राज इसका राइडेंस रोगा दो नमबर माराजा हमीर देव चोवान के द्वारा स्रंगार हार नामक ग्रंद की रचना की गे थी जो रंधंबोर के सा सकते हमीर देव चोहान इन्हीं के द्वारा स्रंगार हार नामक ग्रंद की रचना की गे थी इसका राइडन सुरोगा दो नुमबर माराना कुमबा के द्वारा संगीद विमासा सूड परवंदन नामक गरंद की रचना महाराना कुमबा के द्वारा की गए थी अगला क्यों सुन परवंद कोस नामक पुस्तक का लेकक कौन है इसका राइडन स्रोगा एक नमबर राज सेकर के द्वारा परवंद कोस नामक पुस्तक की रचना की गई अगर पुछे की परवंद चिंतामणी नामक पुस्तक की रचना किसके द्वारा की गई थी फाबगान स्रोगा मेरुतूंग के द्वारा परबंद चिंता मणी नामक पुस्तक की रचना की गेती और जोगी जैन आचारी हैं कोने जैन आचारी हैं अगला क्योशन निमलेकित में से कौन साइटिय करत लेका एक सुमलित नहीं है पहला परबंद चिंता मणी मेरुतूंग के द्वारा लिकी गई बिल्कुल सही है जोगी एक जैन आचारी थे पहला कतन सही है दूसरा है की राज वरलव मंडन के द्वारा लिकी गई बिल्कुल दूसरा उप्सन भी सही है तीसरा है कि पार्शुनात चरित्र स्रीधर के द्वारा लिखी गई थी इसका मदब तीसरा उपसन भी सही है और चोता है कि परबंद कोस चंदर सेकर के द्वारा लिखी गई गलत है परबंद कोस किसके द्वारा लिखी गई थी? राज सेकर के द्वारा किस के द्वारा राज सेकर के द्वारा प्रवंद कोस नामक पुस्त की रचना की गई थी लेकिन चंदर सेकर के द्वारा हमीर हट की रचना की गई थी हमीर हट की रचना चंदर सेकर के द्वारा की गई थी और राज सेकर के द्वारा प्रवंद कोस ना कमल hack कें टो इसका राइडस रोगा चार नमर का जो की सै praticamente नहीं है मैं को इस गें अट इसनर नहीं है भीसल्देव राशो नरववती नाले के लिखे गई बिल्कुल कतन सही है इनकी पेला कतन सही है जेसी रोचसंद की रचना बिट्टू सूजा के द्वारा की गई थी। बिकनेर के इतियास के बारे में जानकर ये प्राप्त होती हैं। नर्वती नाले के द्वारा बिश्र देवराशो की रचना की गई थी। झाले के इतियास घर्वत्व सुटिरे रचना की गई जो बिकना सेवबmedेन देखरे में वोड़ा की गई ये में ऑलें होती हैं। आएे में भाँती हैं। झाल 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 सुमेलित कीजिए एक तरफ पुस्तक के हैं एक तरफ उनसे समधित लेगए हैं आपको सुमेलित करना है पहला हमीर राइन किसके द्वारा लिखा गया था तो पदमनाब के द्वारा हमीर राइन लिखा गया यनकी एक के अंदर आएगा तीन तूसरा है की रणमल संद किसके द्वारा लिखा गय तो इसका अंदर कौन सा अकतन सही वा तो इसका राइडन से रोगा एक नमबर जो की पहला उप्षन सही है अगला क्यूशन सुमेलित कीजिए एक तरफ पुस्तक हैं एक तरफ उनसे समधिद लेकक हैं गुण भाषा किसके द्वारा लिखा गया था गुण भाषा हेम कवी के द्वारा गुण भाषा नामक ग्रंत की रचना की थी गुण रूपक किसके द्वारा लिखा गया था गुण रूपक के सवदास के द्वारा लिखा गया था और राज रूपक किसके द्वारा लिखा गया था वीर भान के द्वारा राज रूपक नामत पुस्तक की रचनागी की दी और सूरिज प्रकास किसके द्वारा लिखा गया था तो जोद्बूर के राजा अभे सिंग का दरबारी कवी करनी रान के द्वारा लिखा गया था तो का नाम है पहला गोविंद के द्वारा कौन सी पुस्तक की रचना की गिती तो गोविंद के द्वारा द्वार डिपिका की रचना की गिती नाता के द्वारा वास्तु मंजरी की रचना की गिती मंडन के द्वारा देव मूर्ती ट्रक्रन की रचना की गिती और कुमपा के संगीत राज नामत पुस्तक की रचना की गए थी तो इसका राइटेंश रोगा एक नमबर का और ये संगीत राज पांच भागोगंद्र विवाजन हैं इसका राइटेंश रोगा एक नमबर का अगला क्यूशन ललीत ललाम ग्रंद के लेकर कौन है तो इसका राइटेंश र सुमेलित कीजिए एक तरफ लेकर के नामें एक तरफ पुस्त के दी हुई है गिर्दर आश्या के द्वारा कौन सी पुस्त की रचना की गिती तो संगत राशों की रचना गिर्दर आश्या के द्वारा की गिती जले के द्वारा बुद्धी राशों की रचना की गिती और नल किस ने लिगी तो इसका राइट एंस रोगा एक नमबर जी एंड सर्मा के द्वारा इसका राइट एंस रोगा एक नमबर और जी एस ओजा डॉक्टर गोरी संकर ही राचेंड आगरा किसन सुमेलित कीजे पहला स्रीधर व्यास के द्वारा रणमल्चंद की रचना कीगे दि एक केंदर आएगा एक नर्पती नाले के द्वारा बिसल देव रासों की रचना की गेती और नल सिंग के द्वारा विजेपार रासों की रचना की गेती और बादन के द्वारा वीर मायन की रचना की गेती तो इसका राइडेंस रुआ तीन नंबर का इसका राइट है शुरुआ तीन नंबर का अगला क्योशन सुमलेद कीजिए करणीदान के द्वारा सूरज प्रकास की रचना करणीदान के द्वारा कीजिए दलपत विजे के द्वारा खुमान रासो की रचना दलपत विजे के द्वारा कीजिए पदमनात के द्वारा कानर देव प्रबंधन की रचना पदमनात के द्वारा की गेती और जग जिवन भट के द्वारा अजीतो देव की रचना की गेती तो इसका राइडन्स रोगा एक नमबर का इसका राइडन्स रोगा एक नमबर का अगला क्यूसन सुमलित कीजिए राधा नामत पुस्टा की रचना सत्य परकास जोसी की थी और मरू मंगल की रचना सुमेर्शीं सेकावत के द्वारा लिखी गई और बाथा में भुगोल अरीश बदाणी की द्वारा लिखी गई थी इसका राइटेंस रोगा दो नुम्बर का अगला क्यूशन सुमेलित कीजे करणी दान के द्वारा सूरिज प्रकास लिखी के थी एक कंदर आएगा दो श्यामल दास के द्वारा वीर विनोध की रचना की के थी मुनोध नेर्णसी के द्वारा मारवाद रे प्रावेगनी दी विकत की रचना की की थी और सूरिमल मिस्रन के द्वारा वन्स वासकर की रचना की की थी तो इसका राइटेंस रोगा एक नुम्बर का अगला क्यूशन सुमेलित कीजिए हमीर राइण के रचना भांडव व्यास हैं एक के अंदर आएगा चार वीर माइण के रचना बादर के द्वारा लिखी गई हैं और रगुनाद रूपक मच्छाराम सेवक के द्वारा लिखी गई हैं और किर्तार बावनी दुर्श्रा आड़ा के द्वारा लिखी गई हैं इसका राइटेंस रोगा चार नमर के इसका राइडेंस रोगा चार नमर का अगला क्यूसन जयानक भट के द्वारा पर्थुराज विजेली की गई है एक के अंदर आएगा तीन नैन चंदर के द्वारा नैन चंदर सूरी के द्वारा हमीर महाकावी की रचना की गई है ओर चंदर शेकर के दोरा सूर्चन्चरित्र की रचनगी की गयी है और हरी बत्र शूरी के दोरा समराइज कहा की रचना की गयी है इसका राइ यद शेक्र रोगा इसका राइ असरो दो नुम्Jimеть प्रम बत चूरो अगला गलत युकंध को चुनिये पहला द्वार कानाथ बट राज चंद्रिका की रचना की बिल्कुल सही है दल्पत विजे जो की खुमान रास्तों की रचना की जो की बिल्कुल सही है और महाराना कुम्बा के द्वारा संगीत राज की रचना की के थी जो कि 5 पागोगंद्र विवाचन है बिलकुल सही है लेकिन वीजिदांद त्था के द्वारा आसा धर की रचना नहीं की किई इसका राइड़न शुरूगा 4 नमबर का अगला क्यूसन हरी मेकला के रचेता कोन है तो हरी मेकला महुट के द्वारा रचना की की इसका राइडन सुरूगा एक नमबर अगला क्युशन काविय संग्रे ढानी का आदमी रचना है तो ये किस की है इसका राइडन सुरूगा जैसिंग नीरज की इसका राइडन सुरूगा तीन नमबर अगला क्युशन सही सुमलेत नहीं है एक तरफ लेका कहें एक तरफ उनकी पुस्तक कहें माराना कुंबा के द्वारा संगीत राज की रचना की की जो की बिल्कुल सही है उस्ताद चांद खा के द्वारा श्वर शागर की रचना की जो की बिल्कुल सही है और द्वार का परशाद भट के द्वारा राग चंद्रिका की रचना की जो की बिल्कुल सही है और राधा कर्शन के द्वारा मुडली परकास की रचना नहीं की गई है इसका राइड एंस रोगा चार नंबर का अगला क्यूसन सुमेलित कीची पहला वीर विनोथ जो की कवी राजा शामलदास के द्वारा लिकी गई है गोरा बादलरी वात जो की जाट मल के द्वारा लिकी गई है और वीर सचसाई जो की सूरी मल मिस्टरन के द्वारा लिकी गई है इसका राइड एंस रुआ दो नंबर का इसका राइडेंस रुआ दो नमर सई सुमलित हैं अगला गिशन सुमलित कीजिए पहला दलपत विजे के द्वारा कौन सी पुस्तक की रचनागी खुमान राशो नलपती नाले के द्वारा विसल देव राशो जोद राज के द्वारा हमीर राशो नल्त सिंग के द्वारा विजे पाल राशो इसका राइडेंस रुआ दो नमर का अगला गिशन सुमलित कीजिए स्रंगार हार जो की रंथमबोर के सास्थ हमीर देव चोहान की रचना है स्रंगार हार एक के अंदर आएगा दो नमर इसका राइडेंस रोगा चार नमर का और राग मंजरी किस के द्वारा लिखी के थी तो राग मंजरी पुंडरिक बीठल के द्वारा लिखी के थी और संगीत विमान सा माराना कुंबा के द्वारा लिखी के थी और भाव मंजरी पंडित भाव बट के द्वारा लिखे गई थी इसका राइट है शुरुआ चार नमर का अगला क्यूशन एक तरफ पुस्तक हैं एक तरफ उनसे समधित लेके कैं हमें इन्हें सुमलित करना है पहला चांद खां के द्वारा स्वर्श रागर की रचना की थी एक के अंदर आएगा च्यार नमर पुंडरिक बिटल के द्वारा रस मंजरी की रचना की थी देवर्षी भड के द्वारा संगीत सार की रचना की ती और द्वार का नाथ के द्वारा राग चंद्रिका की रचना की गी